दोस्तों, स्वागत है आपका। आप सुन रहे हैं detective series से नायाब Murti Chori की कहानी। आज आप इसका लास्ट पार्ट सुनोगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको इसके पहले की कहानी पसंद आई होगी। आप इसकी कहानियाँ चैनल की प्लेलिस्ट detective series नाम पे देख सकते हो। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। निर्धारित समय से आधा घंटा पहले मैं भक्तपुर और आगे निर्देशित स्थल मंगल तीर्थ घाट पहुंच गया। अपनी कार मैंने वहां से बहुत परे एक पेड़ों के झुरमुट में छुपा दी थी। खंडर मंदिर वहां बराबर था, लेकिन जैसा कि बताया गया था घाट पर नहीं था। वो घाट से नदी से कोई 500 गज पर पेड़ों के एक झुरमुट की ओट में स्थापित था। मैं करीब पहुंचा तो मैंने उसे अपनी उम्मीद से कहीं ज्यादा ध्वस्त पाया, इतना कि भीतर कहीं प्रतीक्षा करने का हल नहीं था। पिछवाड़े में जगह जगह से टूटे परकोटे वाला एक बड़ा सा अहाता था, जिसमें एक इतना बूढ़ा बड़ का पेड़ था कि उसकी शाखाएं झुककर वापस जमीन में जा धसी थी। उसके खोखले जर्जर तने के गिर्द एक टूटा फूटा गोल चबूतरा था। चार बजने के इंतजार में जिस पर जाकर मैं बैठा, मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और रह रहकर बेचैनी से पहलू बदलता, इसके छोटे छोटे कश लगाता प्रतीक्षा करने लगा। चार बज गए। उस उजाड़ जगह के सन्नाटे में कोई विघ्न नहीं आया। पांच मिनट और गुजरे। मुझे गुस्सा चढ़ने लगा। कमबख्त ने कितना जोर दिया था ठीक चार बजे पहुंचने पर। पांच मिनट और गुजरे। अब मुझे लगने लगा कि मुझे बाकायदा उल्लू बनाया गया था, या वो मुझे मेरे एक्शंस को जांचने परखने के लिए ड्राई रन था। खुफिया तरीके से मुझे वॉच करके उन्होंने गारंटी की थी कि मेरा कोई चाल चलने का कोई इरादा नहीं था, कि मैं वाकई अकेला वहां पहुंचा था। हो सकता था। फिर मैंने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली, अपना आधा पिया सिगरेट परे फेंका और वहां से वापसी के इरादे से उठ खड़ा हुआ। और इंतजार करना मुझे मूर्खता जो लग रही थी। मैं खंडर से बाहर निकला। मैंने आगे घाट की तरफ कदम बढ़ाया तो मैं एकाएक थमक कर खड़ा हो गया। सामने जो नजारा मुझे दिखाई दिया उसकी कतई अपेक्षा मुझे नहीं थी। घाट और खंडर मंदिर के बीच जो उजाड़ रेतीला मैदान था उसमें एक विशाल रंग बिरंगी वैसी छतरी गड़ी हुई थी जैसे कि बीच पर या गार्डन में सूर्य की किरणों से ओट के लिए इस्तेमाल में आती थी। उस छतरी के नीचे व्हील चेयर पर मिस्टर लोबो अकेला मौजूद था। इर्द गिर्द दूर दूर तक कोई मौजूद नहीं था। अलबत्ता मुझे गारंटी थी कि वो वहां अकेला पहुंचा नहीं हो सकता था।
लंबे डग भरता मैं उसके करीब पहुंचा। उसकी मेरी तरफ पीठ थी। मेरे करीब पहुंचने पर भी उसने गर्दन नहीं घुमाई, जैसे कि दूर बहती नदी का नजारा करता वो बहुत बड़ा काम कर रहा था। मैं उसके सामने जा खड़ा हुआ। तब मैंने देखा कि व्हीलचेयर के आगे एक खुली हुई फोल्डिंग चेयर पड़ी थी। उसने सिर उठाया। उसके प्लास्टिक के 102 साल चेहरे पर मुझे कोई भाव नहीं दिखाई दिए। चार बजे मैं व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, ठीक, डोंट गेट लेट, यही बोला था ना? हेलो मिस्टर कोहली, वो बोला, नाइस मीटिंग यू अगेन. मैंने उसके पीछे निगाह दौड़ाई तो व्हीलचेयर के निशान मुझे दूर तक वहां तक दिखाई दिए जहां मेन रोड से पहले एक पेड़ों का झुरमुट था। टायरों के निशानों के साथ मुझे वहां पहुंचते और लौटते एक जोड़ी कदमों के निशान भी दिखाई दिए। मुझे समझते देर नहीं लगी कि उसकी कार, उसका जमूरा राय माझी उस पेड़ों के झुरमुट के पीछे थे और कोई बड़ी बात नहीं थी कि मैं राय माझी के हाथ में थमी टेलीस्कोपिक साइट वाली राइफल के निशाने पर था। मेरी निगाह लौटकर फिर मिस्टर लोबो पर पड़ी। उसके शरीर का कमर से पैरों तक का निचला भाग तब भी एक कंबल से ढका हुआ था, लेकिन उसका कोई हाथ कंबल के नीचे नहीं था। दोनों हाथ मुझे दिखाई दे रहे थे, अलबत्ता कंबल के नीचे उसकी गोद में गन फिर भी हो सकती थी। बैठो, वो बोला। दरबार कहीं भी लगा लेते हो। बैठो। मैंने बैठने का उपक्रम नहीं किया। मैं अपलक उसकी तरफ देखता रहा। मैं जानता हूं तुम क्या सोच रहे हो, वो बोला। क्या सोच रहा हूं? तनिक हड़बड़ाया सा मैं बोला। जो सोच रहे हो उस पर अमल करने की हिमाकत नहीं करना। अच्छा, कौन रोकेगा मुझे? वो मुस्कुराया। आप मेरे कब्जे में हैं। आप लड़की से अदला बदली के काम आ सकते हैं। ख्वाब देख रहे हो कोहली, यहां मेरा बाल भी बांका हुआ तो लड़की का सिर्फ बाल ही होगा जो बांका नहीं होगा। ऐसा इंतजाम मैं पीछे करके आया हूं। उसकी बात में दम था, फिर भी मैंने कोशिश की। मुझे, मैं बोला, आते जाते एक ही जोड़ी पैरों के निशान दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि व्हीलचेयर धकेलने के लिए, अम्ब्रेला सेट करने के लिए यहां एक ही जने की जरूरत थी। मैं सोचने लगा, तुम्हें क्या पता पेड़ों के झुरमुट में राय माझी के साथ कितने आदमी मौजूद हैं? ये तो ब्लफ है मिस्टर लोबो। कॉल करके देखो। मैं यहां आपका काम तमाम कर दूं तो राय माझी जैसे ही भाग जाएगा। आपके बाद उसने लड़की से क्या लेना देना होगा?
ये तो दाव है। उसके क्षीण स्वर में चैलेंज का पुट आया। खेल के देखो। मैं खामोश रहा। I dare you mister Kohli. मैंने असहाय भाव से गर्दन हिलाई, फिर धम से फोल्डिंग चेयर पर बैठा। नाइस। तो मैं moves, counter moves, bluffs, counter bluffs खत्म समझूं क्या? और उस बात पर आऊं जिसकी वजह से ये मीटिंग अरेंज की गई है। मैं क्रिश आपके हवाले करने को तैयार हूं, मैं पराजित स्वर में बोला। एक टाइम था जबकि ये घोषणा मुझे सुनने को मिली होती तो मुझे लगता मेरे कानों में जैसे किसी ने अमृत घोला हो, लेकिन अब इस मैग्नानिमस ऑफर की कोई कीमत नहीं, कोई जरूरत नहीं। एक टाइम था जबकि मुझे यकीन था कि डिसिल्वा ने जो क्रिश तुम्हें सौंपा था वो असली था और जो मेरे पास था वो नकली था। चीनियों को नकली क्रिश सौंपा गया था, आप खुद इस बात के जामिन हैं। डिसिल्वा वाला क्रिश अभी भी मेरे पास है। तुमने चीनियों को असली क्रिश सौंपा था। मैंने वक्त रहते तुम्हें वार्न करने की, तुम्हें रोकने की कोशिश की थी, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं सुनी। तो क्या वो असली था? हाँ। नहीं हो सकता, असली मेरे पास है, पहले डिसिल्वा के पास था। आपकी असाइनमेंट के तहत आपको सौंपने के लिए डिसिल्वा के पास था, वो असली था, इसलिए उसके मन में बेईमानी आई और उसने अपनी असाइनमेंट के साथ आपके साथ दगा किया। वो क्रिश नकली नहीं हो सकता। नकली है, बच्चे के खिलौने जितनी उसकी कीमत नहीं। आप मुझे उलझा रहे हैं मिस्टर लोबो। सुलझाने की कोशिश करता हूं। सुनो, जब सेवियो डिसिल्वा ने मुझे खबर दी थी कि उसने क्रिश का सुराग पा लिया था, लेकिन वो किसी कीमत पर बिकाऊ नहीं था, तो मैंने उसे किसी कीमत पर भी उसकी चोरी ऑर्गेनाइज करने का हुक्म किया था और किसी आइंदा इस्तेमाल के लिए खुद उसका डुप्लीकेट तैयार करवाया था। किसी एंटीक आर्टिफैक्ट को देखा होने के बिना उसका एग्जैक्ट डुप्लीकेट बना लेना कैसे मुमकिन था, ये मैं तुम्हें पहले बता चुका हूं। डुप्लीकेट मियांमार के एक कारीगर ने तैयार किया था, जिसको कि क्रिश में ना कोई दिलचस्पी थी और ना उसकी केस हिस्ट्री की। उसके बेशकीमती होने की कोई खबर थी। जब डिसिल्वा हितोरा पहुंचा।
सिंगापुर से हितौरा पहुंचने का क्या मतलब? मैंने पूछा। क्रिश के साथ पहले पटना पहुंचना था, वहां से बाय रोड बीरगंज, रक्सोल और आगे हितौरा पहुंचा था। ऐसा जो कुछ उसने किया था क्रिश की सलामती के लिए किया था, जो कि बेशकीमती तो था ही, ऊपर से चोरी का माल था। आई सी। ऐसे बेशकीमती आर्टिफैक्ट को कस्टम पर डिक्लेयर करना जरूरी होता है, जो कि वो नहीं कर सकता था। जो रूट उसने पकड़ा था उस पर उसका कोई जुगाड़ होगा जिसके तहत वो उसे डिक्लेयर किए बिना ला सकता था। दूसरे, अब ये बात जाहिर है कि उसके मन में बेईमानी आ गई थी। अपनी बेईमान नीयत को अपने लिए मुफीद किसी अमल में लाने के लिए वो रूट अडॉप्ट करना शायद उसकी कोई स्ट्रेटजी था जिसके तहत वो हितौरा में मौजूद था। मेरे ख्याल से हाँ। आगे, जब मुझे उसके हितौरा में मौजूदगी की खबर लगी तो मैंने डुप्लीकेट क्रिश के साथ, जो कि तब एक मियामार से मेरे पास पहुंच चुका था, पाब्लो सिक्वेरा को हितौरा भेजा ताकि वो जेन्युइन से उसकी अदला बदली कर पाता। नाकाम वो इस खबर के साथ वापस मेरे पास लौटा कि हितौरा में उसकी डिसिल्वा से मुलाकात हो पाने की नौबत ही नहीं आई थी। बड़े मिस्टीरियस हालात में पहले ही वहां उसकी मौत हो गई थी। डुप्लीकेट क्रिश जिसे वो साथ लेके गया था, उसने मुझे वापस सौंप दिया। बिना किसी तरह के मुआयने के, किसी तरह के शक के मैंने डुप्लीकेट अपने पास रख लिया। आगे कुछ मेरी समझ में आ रहा है, ठीक समझ में आ रहा है। चीनियों से डील सेट करने के वास्ते वो क्रिश तुम्हारे होटल के कमरे में तुम्हें सौंप देने के बाद राय माछी ने मुझे बताया कि पाब्लो सिक्वेरा ने नशे में धुत होकर उसके सामने मुंह फाड़ा था और उसे बताया था कि अपनी मौत से पहले डिसिल्वा उसे एक बार में मिला था, जहां दोनों ने ड्रिंक शेयर की थी। उनमें विश्वास और दोस्ती का माहौल पैदा हुआ था, जिसका फायदा उठा के सिक्वेरा ने मूर्तियों की अदला बदली कर ली थी। उसने अपने पास मौजूद क्रिश से डिसिल्वा के पास मौजूद क्रिश को बदल लिया था और खबर नहीं हुई थी। ऐसा हुआ था तो बड़ी खुशी की बात थी। इस बाबत झूठ बोलने की क्या जरूरत थी? वो लड़का अपनी उसी उम्र में अल्कोहलिक बनता जा रहा है। नशा लापरवाही को जन्म देता है। मेरी उसको वार्निंग थी कि जिस मिशन पर वो निकला था, जब तक वो मुकम्मल नहीं हो जाता था, वो वापस काठमांडू मेरे पास नहीं लौटे आता था। उसने शराब को हाथ नहीं लगाना था। उसकी पोल ना खुले इसलिए उसने झूठ बोला था।
उसकी पोल खुलना मामूली बात थी। आप उससे खफा हो लेते, कोई छोटी मोटी सजा दे लेते, यही तो होता। बड़ी हद डिसमिस कर लेते। इतनी सी कोताही के लिए जान से तो नहीं मार देते। लेकिन मूर्तियों की अदला बदली एक वाकया था, उसकी बाबत खामोश रहना वक्ती तौर पर, हमेशा के लिए नहीं कोहली। मुझे पूरा यकीन है कि जब वो मुझे अच्छे मूड में देखता तो उसका फायदा उठाकर असलियत बयान करता। Mister Lobo, this is not convincing, this is too far fetched. अब क्या बोलूं, जो है सो है। बहरहाल आप ये कहना चाहते हैं मिस्टर लोबो कि कल जब आपने कृष की मूर्ति मुझे सौंपी थी तो आपको नहीं मालूम था कि वो नकली नहीं असली थी। हाँ, बाद में बाजरिया राय माछी मुझे असलियत की खबर लगी तो ये सोच के मेरे छक्के छूट गए कि आगे चीनियों को सौंपने के लिए मैंने डुप्लीकेट नहीं जेन्युइन कृष तुम्हें सौंपा था। मैंने वक्त रहते तुम्हें खबरदार करने की कोशिश की तो तुमने फोन पर मुझसे बात नहीं की। जब बात की तब तक बहुत देर हो चुकी थी। चीनी कृष के साथ तुम्हारे पास से जा भी चुके थे। तब मेरा जी चाहा कि मैं राय माछी को बोलूं कि मेरे सामने उस छोकरे के, पाब्लो सिक्वेरा के, उस बंगलिंग इडियट के टुकड़े कर दे, मेरे सामने उसकी मुंडी काट के फुटबॉल खेले, लेकिन मैंने जब्त किया। तो क्या माफ कर दिया? उसे कोई सजा नहीं दी? नहीं, माफ नहीं कर दिया, सजा बराबर दी, लेकिन जुदा किस्म की। क्या? वो दोनों चीनी जो तुम्हारे पास आए थे इतनी जल्दी काठमांडू से रुखसत नहीं हो गए हो सकते थे। मैंने उसको हुक्म दिया कि वो उनको तलाश करे और कैसे भी he could beg, borrow, steal Krish उनसे वापस हासिल करे। उनसे वो करतब कर दिखाया। क्रिश जो तुमने उन्हें सौंपा था, जो असली था, उसने चीनियों से हथिया लिया। कैसे? चोरी से। और कैसे? गुड, फिर मेरा यहां क्या काम? फिर इस मीटिंग का क्या मतलब? आपका काम हो गया, आपकी मुराद तो पूरी हो गई। काम नहीं हो गया, मुराद पूरी नहीं हो गई। क्या मतलब? वो छोकरा क्रिश के साथ मेरे पास तो नहीं लौटा। क्या? असली क्रिश हासिल कर लेने के बाद उसके साथ मेरे पास लौटने की जगह गायब हो गया। कमाल है, जब हितौरा में क्रिश उसके पास था तब नियत मैली नहीं की, अब क्यों की?
तब जो हुआ था वो एक मिस एडवेंचर था, एक नादानी थी, बल्कि मूर्खता थी, जो उससे हुई थी, जिसे वो यकीनी तौर पर सुधार लेने वाला था। लेकिन अब जो हुआ, वो इसलिए हुआ कि नीयत खोटी हो गई। एकाएक किसी ने प्रॉम्प्ट किया, सिखाया, पढ़ाया, विश्वासघात का सबक सिखाया। तत्काल मेरी तवज्जो निकोल की तरफ गई। कम अक्ल, नादान लड़का ऐसी राह चल पड़ा जो उसे नहीं पकड़नी चाहिए थी। ओह, अब प्रेजेंट पोजीशन ये है कि असली क्रिश सिक्वेरा के पास है और वो तुम्हारी छोकरी की रिहाई की कीमत है। आपका मतलब है क्रिश सिक्वेरा से छीन कर मैं आपको लौटाऊं तो तब आप पायल को रिहा करेंगे। हाँ, मेरा एन यही मतलब है। सिक्वेरा कहाँ है? अगर मेरे पास इस सवाल का जवाब होता तो मुझे तुम्हारी क्या जरूरत थी? मैं खामोश रहा। सुना है पीडी हो, गुमशुदा लोगों को तलाश करना तुम्हारे कारोबार का हिस्सा है। तलाश करो उस छोकरे को। मैं उठकर खड़ा हो गया। मैं कुर्सी से दो कदम पीछे हटा और मैंने पतलून की पीठ की तरफ से वो गन निकालकर हाथ में ली, जो मैंने परसों होटल के कमरे में निकोल के बैग से निकाली थी। मैंने गन उसकी तरफ तानी। उसके कान पर जूं भी नहीं रेंगी। धीरज से मुस्कुराते हुए उसने मेरी तरफ देखा। मैं तुम्हें शूट करता हूं। वो हंसा, खोखली विनोद रहित हंसी, और जाकर राय माझी से कुबुलवाता हूं कि। तभी एक गोली शू की आवाज करती मेरे कान के पास से गुजरी। एक मेरे सिर के ऊपर से बालों को हवा देती गुजरी। दो मेरे पैरों के करीब जमीन में आकर टकराई। ये फायर वार्निंग के लिए थे, वो शांत स्वर में बोला। अब जो फायर होगा वो जान लेने के लिए होगा। राय माझी को मेरा ऐसा ही हुक्म है। I am sorry. मुझे तुम्हारी सॉरी कबूल है कोहली, लेकिन गन मेरे पर ताने रहोगे तो राय माझी को तो कंफ्यूजन होगा ना, फिर जो वो करेगा। उसने यूं नुमाइशी झुरझुरी ली जैसे मेरा आइंदा अंजाम उसे डरा रहा हो। जल्दी से मैंने गन जहां से निकाली थी वहां वापस पहुंचाई और नाहक अपने दोनों खाली हाथ हवा में लहराई। नाइस, मिस्टर लोबो बोला। मैं बहादुरी की कद्र करता हूं मिस्टर कोहली, लेकिन हर काम का कोई वक्त होता है, कोई मुकाम होता है। बहादुर बन के दिखाने का ये तो मुनासिब वक्त नहीं, मुनासिब मुकाम नहीं। सॉरी, तुम्हारी सॉरी मैं पहले ही एक्सेप्ट कर चुका हूं। पायल कब मेरे पास वापस होगी? जब असली कृष मेरे पास वापस होगा।
अगर उसके साथ कोई बदसलूकी हुई? नहीं होगी। होनी होती तो हो चुकी होती, तुम्हें खबर लग चुकी होती। आखिर तुमने लड़की से बात की थी। आगे भी नहीं होगी ना? नहीं होगी। I give you my word of honour. मुझे आप पर विश्वास है मिस्टर लोबो, आपके वर्ड ऑफ ऑनर पर विश्वास है, लेकिन राय माझी, मैं उसका जामिन हूं, वो मुझसे बाहर नहीं जा सकता, उसकी मजाल नहीं हो सकती, यकीन करो मेरा। ठीक है, क्रिश लेके आओ, लड़की को ले जाओ, बतौर पीढ़ी तलाश की जो फीस चार्ज करना हो वो भी लेके जाना, मुंह मांगा बोनस भी लेकर जाना। जब क्रिश मेरे हाथ लग जाए तो तब मुझे कहां आना होगा? कहीं नहीं, पाटल में होटल में बैठना, मैं कांटेक्ट करूंगा। आपको कैसे पता लगेगा कि कब क्रिश मेरे पास होगा? नहीं पता लगेगा, इसलिए कांटेक्ट करता रहूंगा। ओके? ओके। अब खंडर में वापस जाओ, इंतजार में जहां बैठे थे वहां वापस जाकर बैठो। दस मिनट बाद वहां से उठना और फिर जहां जी जाए जाना। मैंने सहमति में सिर हिलाया। Please go. भारी कदमों से मैं खंडर मंदिर की ओर बढ़ा। मैं बत्तीस पुतली पहुंचा। विशु अपने ऑफिस में मौजूद था। आजा साई, वो स्वागतपूर्ण स्वर में बोला, मैं तेरे को ही याद कर रहा था, बैठ। मैं उसके सामने एक विजिटर्स चेयर्स पर ढेर हुआ। घूट लगाएगा क्या? वो आशापूर्ण स्वर में बोला। अभी नहीं। तो चाय? हाँ पीऊंगा, वो सैंडविच भी खाऊंगा जो पिछले फेरे में नहीं खा सका था। उसने चाय और सैंडविच का इंतजाम किया। क्या मेरे लिए कोई खबर? मैंने पूछा। हाँ है, वो बोला। क्या? वो पुटड़ी निकोल डिसिल्वा या वो उसका हमजात ट्रेवल कंपेनियन करके पुटड़ा पाब्लो सिक्वेरा, आज की या आने वाले कल की या गुजर गए कल की कहीं के लिए भी किसी भी फ्लाइट पर बुक नहीं है। अच्छा, मालूम कर भी लिया। दोस्त का काम था, वॉर फुटिंग पर किया ना। Thank you. लेकिन साईं, वो दोनों इंडियन हैं। काठमांडू से निकलने के वास्ते उनका जहाज पर चढ़ना जरूरी नहीं। बस या कार के जरिए रक्सोल और आगे टहलते हुए भी इंडिया निकल जाएं तो कोई टोक नहीं होगी। मेरे को नहीं लगता वो ये तरीका अख्तियार करेंगे। तो फिर आज और कल की तो गारंटी है, उनका कोई पैसेज बुक नहीं। तो बोले तो आगे भी चेक करता रहूं। आगे की आगे देखेंगे, फिलहाल जो किया वो काफी है। लेकिन इतनी जल्दी ये करतब कर कैसे पाई?
कर तो मैं लेता ही साईं, लेकिन तेरे काम की अर्जेंसी का ख्याल था, इसलिए पुलिस में अपने कांटेक्ट की मदद ली। क्या तुम पुलिस के पास पहुंच गए? अरे साईं, सारे महकमे के पास नहीं, एक आदमी के पास, इंस्पेक्टर है। इंस्पेक्टर? तत्काल मुझे तारानाथ विसुराल का ख्याल आया। खाम खा जैसे सारे काठमांडू में एक ही पुलिस इंस्पेक्टर हो। कहीं मेरा नाम तो नहीं लिया? मैं बोला, मेरा जिक्र तो नहीं किया? बिल्कुल नहीं। वैसे अपना इंस्पेक्टर प्रचंड देवा यारों का यार है। जिक्र किया भी होता साईं तो कम से कम उसकी वजह से तेरा कोई नुकसान नहीं होने वाला था। क्या वो हेडक्वार्टर में ड्यूटी करता है? नहीं, त्रिपुरेश्वर मार्ग थाने में। विशु, प्लीज करके बोलता हूं, दोबारा मेरी ऐसी मदद की नौबत आई तो किसी पुलिस वाले के पास नहीं पहुंचना, भले ही वो तुम्हारा कितना ही जिगरी यार हो। मैं मर्डर सस्पेक्ट हूं और भी कई गैर कानूनी काम मैंने नेपाल में किए हैं, मजबूरन किए हैं, लेकिन किए हैं। किसी पुलिस वाले को मेरे कारनामों की बाबत भनक भी लग गई तो वो तुम्हारी यारी का भी लिहाज नहीं करेगा। वैसे भी पुलिस वाले किसी के यार नहीं होते। अपना अपना ख्याल है साईं, वरना अपना इंस्पेक्टर प्रचंड देवा तो यार ही नहीं वफादार भी है। All the same. Okay okay, अब चलता हूं। कहां जाएगा? होटल। अपने hotel Blue Diamond, Topaz Palace, Patan, जहां चेक इन का मुझे हुक्म हुआ था। अभी भी वही है? हाँ, जरूरी है, क्योंकि अभी भी वो हुक्म कायम है। दूसरे उन लोगों से कम्युनिकेशन का जिसे मैंने तर्क किया तो कम्युनिकेशन की डोर टूट जाएगी, वही एक जरिया है। झूलेलाल, एक रीजनेबल टाइम तक मुझे वहां रुकना ही होगा। बाद में रात गुजारी के लिए मैं ब्लू डायमंड लौट सकता हूं। रात गुजारी के लिए? हाँ, और चेंज वगैरह के लिए, क्योंकि मेरे कपड़े जरूरत का बाकी साजो सामान तो वही है। ठीक है। और फिर मैंने वहां से रुखसत पाई। विशु को अपने संदर्भ में पुलिस के पास जाने से मैंने मना किया था, लेकिन अपने आइंदा अभियान के संदर्भ में मैं बार बार सोच रहा था कि क्या इंस्पेक्टर विसुराल से मुझे कोई मदद हासिल हो सकती थी। इंस्पेक्टर विसुराल की बात जुदा थी, क्योंकि उस पर मैं पहले ही एक्सपोज था और कत्ल के दो मुख्तलिफ केसों में एक तरह से मैं उसकी एलाई था, उसका टेम्पररी जोड़ीदार था।
अपने होटल लौटते वक्त सारे रास्ते पता नहीं क्यों मुझे ख्याल आता रहा कि या तो इंस्पेक्टर विसुराल खुद लॉबी में बैठा मेरा इंतजार कर रहा होगा या कोई और पुलिस या मुझे हेडक्वार्टर इंस्पेक्टर विसुराल के पास लिवा ले चलने के लिए वहां मौजूद होगा। मैं होटल पहुंचा तो वहां मैंने ऐसा कुछ नहीं पाया, मुमकिन भी नहीं था। उस बाबत जो मैंने सोचा था वो मेरी खाम ख्याली थी, एक डरे हुए दिमाग की नाजायज सोच थी। इंस्पेक्टर विसुराल को, पुलिस को मेरे उस नए ठिकाने की खबर नहीं हो सकती थी। मैं खुद पर खींचने लगा कि क्यों असंभावित बातें मेरे जहन में आती थी। अब मैं सोचने लगा कि क्या खुद मुझे उससे संपर्क करना चाहिए था। मेरी अक्ल ने वो राय मुझे नहीं दी। अपना अगला कदम उठाने के लिए अपने सामने मुझे कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था। निकोल डिसिल्वा और पाब्लो सिक्वेरा किसी आउटगोइंग फ्लाइट पर बुक नहीं थे, तो उन्हें काठमांडू में ही कहीं होना चाहिए था। रात गुजारी के लिए किसी होटल में पनाह पाना उनके लिए लाजमी था। अपनी गुम गुमनामी बरकरार रखने के लिए वो बड़े और मशहूर होटलों को अवॉइड करते और किसी छोटे मामूली होटल में पनाह पाते तो भी डिनर के लिए, ड्रिंक्स के लिए भी। पाब्लो के तो खास तौर से, क्योंकि वो नियर अल्कोहलिक बताया जाता था, तो उन्हें निकलना ही पड़ता। वो बात मुझे जची। मैंने ज्यादा से ज्यादा रेस्टोरेंट्स में भटकने का फैसला किया। अपने कमरे में जाकर मैंने शावर बाथ लिया और फिर होटल से निकला। जो प्लान मैंने बनाया था उसके तहत ये कतई जरूरी नहीं था कि मैं उनसे कहीं टकरा जाता। मैं जिस रेस्टोरेंट में भी जाता वो तभी वहां से गए हो सकते थे या मेरे जाने के बाद वहां पहुंचे हो सकते थे। वो कहीं से खाना पैक कराकर होटल में ले जाके खा सकते थे। कहीं होम डिलीवरी जैसे जॉइंट को, जैसे किसी पिज्जा पार्लर को फोन कर सकते थे। उनके होल इन द वॉल जैसे होटल के करीब ही जो कुछ भी मिलता होता, किसी वेटर से, पोर्टर से, किसी से भी जो कोई भी उपलब्ध होता मंगवाकर खा सकते थे। फिर भी मैंने यूं उनकी तलाश में निकलने का अपना इरादा नहीं छोड़ा। आखिर निठल्ला भी तो मैं बैठा नहीं रह सकता था। पायल मेरी जिम्मेदारी थी। मैंने उसे क्लाइंट को सेफ डिलीवर करना था। उसकी इज्जत का सवाल था। मेरे जहन पर राय माझी नाम के जानवर का अक्स उभरता तो मुझे सौ बुरे ख्याल आते थे। मिस्टर लोबो का कितना ही दावा क्यों ना हो कि राय माझी उससे बाहर नहीं जा सकता था, उसके हुक्म उदूली नहीं कर सकता था, लेकिन क्या पता चलता था इंसानी फितरत का।
एक खर दिमाग का मिजाज कब किस करवट बैठता था, क्या पता चलता था। मैंने अपनी भटकन, अपनी तलाश, अपनी पूछताछ शुरू की। पूछताछ भी तो ज़रूरी ही थी। कुछ पूछता तो कुछ पता चलता ना। और पूछताछ का नुकसान ये होना था कि मेरा मिशन सीक्रेट नहीं रहता। कोई यूएस ट्रूली से कॉपरेट करने की जगह फ़िल्म स्टार जैसी बनी हुई टूरिस्ट हसीना से कॉपरेट करता तो वो पहले ही खबरदार हो जाती और फिर ऐसी गायब होती, पाब्लो समेत कि चिराग लेकर ढूंढे नहीं मिलती। वो एक ऐसा अंदेशा था जिसकी बाबत मैं कुछ नहीं कर सकता था, सिवाय ऊपर वाले से दुआ मांगने के कि जैसा मुझे अंदेशा था वैसा कुछ ना हो। मेरे अभियान में अभी थोड़ा ही अरसा गुजरा था, जबकि एक रेस्टोरेंट में से निकलते वक्त मेरे कदम खुद ही बार पर ठिठक गए। मैंने बारमैन से ब्लैक लेबल का एक लार्ज ड्रिंक हासिल किया और नदीदों की तरह उसे हलक से उतारा। दूसरे पैक के साथ मैं कदरन धीरज से पेश आया। ब्लैक लेबल से ही शायद मेरे दिमाग की मोम पिघली और मुझे पाब्लो की ऑस्ट्रियन याद आई। पाब्लो गवानी था और निकोल की तरह ही काठमांडू में परदेसी था। उसके बॉस मिस्टर लोबो का ही काठमांडू में आवास टेम्परेरी था। लिहाजा कार उसकी अपनी तो नहीं हो सकती थी। ज़रूर वो वैसे ही किराए की थी, जैसे मेरे पास वोल्क्सवैगन थी। सेल्फ ड्रिवन कार रेंटल का वहाँ बहुत रिवाज था, बहुत बिज़नेस था। वो फरार होने वाले थे या हो चुके थे तो कार तो रेंटल एजेंसी को यकीनन लौटा दी गई होगी। वो लेट मुझे आशाजनक लगी। मैंने बारमैन से टेलीफोन डायरेक्टरी हासिल की और उसके क्लासिफाइड सेक्शन में कार रेंटल का कॉलम तलाश किया। मेरा जोश काफ़ी हद तक ये देखकर ठंडा पड़ गया कि उसमें दर्जनों कार रेंटल एजेंसियाँ दर्ज थी, लेकिन किसी भी एड के साथ उपलब्ध कारों के नाम, मेक वगैरह दर्ज नहीं थे। मैंने घड़ी पर निगाह डाली, तब तक नौ बज चुके थे। डायरेक्टरी में एजेंसियों के बिज़नेस आवर्स नौ से नौ या सात से नौ दर्ज थे। उस लेट से जो आशा बनी थी, फ़िलहाल वो बेमौत मर गई। मैंने डायरेक्टरी से किनारा किया, अपना ड्रिंक खत्म किया, बिल अदा किया और वहाँ से बाहर निकला। रेस्टोरेंट दर रेस्टोरेंट आधी रात तक मैं थमेल और दरबार स्क्वायर के इलाके में भटकता रहा, जहाँ के सबसे ज़्यादा रेस्टोरेंट थे।
कुछ हाथ नहीं आया। मैं ब्लू डायमंड वापस लौटा। मैं रिसेप्शन पर चाबी लेने पहुंचा तो रिसेप्शन क्लर्क ने यस सर बोला, लेकिन कीबोर्ड की ओर बढ़ने से पहले लॉबी में परे कहीं एक गुप्त इशारा किया। तत्काल मैंने उसकी निगाह का अनुसरण किया तो उसे एक सोफा चेयर पर बैठे एक मैगजीन में मन लगाने की कोशिश करते एक निहायत दुबले पतले नेपाली युवक से मिलते पाया। अभी मजबूरी की हालत से और भटकन से भटका हुआ तो मैं था ही, ऊपर से नशे में था। मुझे नाहक गुस्सा चढ़ने लगा। अभी चाबी पास रखो, मैं रिसेप्शन क्लर्क से बोला। मैं घूमा और लंबे डग भरता उस युवक के सामने पहुंचा। उसने कई क्षण मैगजीन से निगाह नहीं हटाई। आखिर विचलित होकर उसने मैगजीन को नीचे किया। क्या है? मैं घुड़क कर बोला। क्या क्या है? वो हड़बड़ाया। एकाएक उसकी दाईं आंख झपकी, फिर झपकी। मैंने वैसे भी दो बार अपनी दाईं आंख झपकाई। वो और हड़बड़ाया। क्या है? वो बोला। फिर क्या है के अलावा कुछ नहीं आता क्या तेरे को? यहां क्यों खड़े हो? जाओ यहां से। क्यों, मुझसे मिलना नहीं चाहते क्या? अरे भाई, कौन हो तुम जो खाम का गले पड़ रहे हो? मैं कौन हूं? हाँ, कौन हो? अभी बताता हूं। मैंने रिसेप्शन क्लर्क को आवाज दी। उसका ध्यान मेरी तरफ आकर्षित हुआ तो मैं उच्च स्वर में बोला, पुलिस को बुलाओ, ये आदमी मेरे को होमो जान पड़ता है, इसने अभी मेरे को आंख मारी। रिसेप्शन क्लर्क के चेहरे पर हाहाकारी भाव आए। मेरे को प्रॉब्लम है आंख में, नेपाली छोकरे के मुंह से अनायास ही निकला। ये तो बहाना है जो अभी अभी तुम्हें सूझा है। क्लर्क रिसेप्शन के पीछे से निकला और लगभग दौड़ता हुआ मेरे करीब पहुंचा। नेपाली छोकरा मैगजीन परे डालता उठकर खड़ा हुआ। आप मेरे साथ चलिए, वो अधिकारपूर्ण स्वर में बोला। लो, मैं बोला, सुन लो, पहले आंख मारी, अब प्रपोज कर रहा है, कहता है मैं इसके साथ चलूं। मैं क्लर्क की तरफ घूमा। तुम मुंह क्या देख रहे हो? मैंने बोला ना पुलिस को बुलाओ। सर, ये पुलिस है, क्लर्क बोला। मैंने अपने माथे पर हाथ मारा। आपके ही इंतजार में कब से यहां बैठा है। Sudhir Kohli, the unlucky bastard. Nepali छोकरे ने मुझे पुलिस हेडक्वार्टर और आगे पुलिस इंस्पेक्टर विसुराल के हुजूर में पहुंचाया। वहां उसने नेपाली में जल्दी जल्दी कुछ कहा जो कि मेरे पल्ले नहीं पड़ा। उसने छोकरे को रुखसत किया और मुझसे मुखातिब हुआ, बैठो। Thank you.
गुरंग की आंख में प्रॉब्लम है। ये क्या उस लड़के का नाम है जो मुझे यहां लाया? हाँ। ऐसा डिफेक्टिव पीस पुलिस में कैसे भर्ती हुआ? जब भर्ती हुआ था तब प्रॉब्लम नहीं थी। आई सी। अभी भी टेम्पररी है, ठीक हो जाएगी। आई सी। जनाब इंस्पेक्टर साहब, पुलिस यूं हर घड़ी मेरे पीछे लगे रहेगी तो मैं क्यों कर कुछ कर पाऊंगा? हर घड़ी? तो और क्या, वो आपका जमूरा आंख मार गुरंग मेरे होटल में ही तो नहीं रहता होगा। तुम्हारे इंतजार में वहां बैठा एड़ियां घिस रहा था। अगर पुलिस हर वक्त तुम्हारे पीछे होती तो हमें मालूम होता तुम कब कहां थे। फिर कभी भी पकड़ मंगवाने में क्या प्रॉब्लम थी? मुझे जवाब नहीं सूझा। जवाब दो, वो डपट कर बोला। हो तो तू दो ना जवाब, मैं दबे स्वर में बोला। सोच समझकर मुंह फाड़ा करो, तुम मर्डर सस्पेक्ट हो, मेरे यार नहीं हो, रिश्तेदार नहीं हो, अंडरस्टैंड? Yes sir. तीन कत्ल की तफ्तीश मेरे हवाले है और मैं हूं कि मुकाम पर पहुंचने की जगह अभी भटक ही रहा हूं। उसने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। अब बोलो सब कुछ। पहले ही बोल नहीं चुका क्या? फिर बोलो ताकि मैं सुनिश्चित कर सकूं कि कोई बात छूट नहीं गई। नहीं छूट गई। क्या हियरिंग में कोई प्रॉब्लम है? नहीं तो? मैंने कहा मैं सुनिश्चित कर सकूं, समझे? सॉरी। तो सेवियो डिसिल्वा तुम्हारे लिए अजनबी था? प्रैक्टिकली तो अजनबी ही था। प्रैक्टिकली क्या मतलब? मैं कोई तीन साल पहले एक म्यूचुअल फ्रेंड के मिलवाए एक बार, सिर्फ एक बार उससे मिला था और दोबारा मैंने कभी उसकी सूरत नहीं देखी थी। मैं उसे कब का भूल चुका था। इस वजह से जब मैंने उसे हितौरा में देखा था तो मुझे कतई नहीं सूझा था कि मैं उससे वाकिफ था। बाद में दिमाग पर बहुत जोर देने के बाद ही मुझे तीन साल पहले उससे हुई मुलाकात याद आई थी। हम्म, पत्नी निकोल डिसिल्वा, उसके बारे में क्या कहते हो? उससे तो मैं एक बार भी नहीं मिला था। यहां नेपाल में वो मेरे लिए नितांत अजनबी थी। पहली बार तभी उससे मिले थे जब वो तुम्हारे लाश बरामद कर चुकने के बाद हितौरा में तुम्हारे होटल के कमरे में आई थी। ये मैंने कब कहा इंस्पेक्टर साहब? अरे भाई वो आई और तुम्हें बेहोश करके गई ना, यही तो बोला था ना तुमने।
आप मुझे जुबान दे रहे हैं। मैंने किसी का नाम नहीं लिया था। कमरे में तब अंधेरा था, इसलिए मैं अपने हमलावर की सूरत नहीं देख सका था। कुछ दे, देख सका था तो बस यही कि हमलावर औरत थी। रम डूडल में तुम्हारे साथ कोई औरत थी, वो कौन थी? कोई बार फ्लाई थी जो वहीं मुझे मिली थी और कंपनी की खातिर जिसे मैंने लिफ्ट दे दी थी। यकीन तो नहीं मुझे तुम्हारी बात पर, लेकिन आपको रम डोडल में मेरे विजिट की बाबत कैसे मालूम है? उसने उत्तर नहीं दिया। मुझे मालूम है कैसे मालूम है। अच्छा, फिर भी कहते हैं कि पुलिस मेरे पीछे नहीं लगी हुई। वो हंसा। वहां फिर बोला, तुम्हारी कंपेनियन भी थी जो डांस फ्लोर पर एक लंबे बालों वाले लड़के के साथ यूं झूम झूम के नाच रही थी जैसे कि नशे में हो। वो लड़का कौन था? कोई टूरिस्ट था, इंडियन, गोवानी। तुमने अपने पिछले बयान में कहा था कि ऐसे ही एक लंबे बालों वाले गोवानी लड़के ने मिस्टर लोबो के बंगले से तुम्हारा पीछा किया था। क्या ये वो ही लड़का था? हो सकता है, हो सकता है। क्या ऐसा नहीं है? इस बाबत मैं यकीन के साथ कुछ नहीं कह सकता। हम्म, तुम्हें मालूम है मिस्टर लोबो ने अपना बनेश्वर वाला बंगला खाली कर दिया हुआ है? अच्छा, क्या तुम्हें नहीं मालूम? नहीं, अब कहां गया? उसने घूर कर मुझे देखा। मैंने बेचैनी से पहलू बदला। मुझे वो सवाल नहीं पूछना चाहिए था। उससे मिस्टर लोबो में मेरी खास दिलचस्पी उजागर होती थी। क्यों जानना चाहते हो? वो बोला। वो मेरे लिए भारी दुविधा की घड़ी थी। मिस्टर लोबो कहां मूव कर गया था, इस बाबत अपनी खास दिलचस्पी मुझे उस पर उजागर करनी नहीं चाहिए थी। अब जवाब देना भी हिमाकत होती, नाकाबिले एतबार जवाब देना भी हिमाकत होती। लगता है किसी खास वजह से जानना चाहते हो। क्या है वो खास वजह? क्या मैं हकीकत बयान करूं? उसे पायल के अगवा की बाबत बताऊं? अगर पुलिस को मिस्टर लोबो का मौजूदा ठिकाना मालूम था तो मेरी अगवा की रिपोर्ट पर वो लोग बड़ी आसानी से उस ठिकाने पर रेड करके पायल को बरामद कर सकते थे। लेकिन रेड का नतीजा फौरन तो सामने आ नहीं जाता था। मैंने खुद को समझाया, नतीजा सामने आते आते आता और उतने में कुछ भी हो सकता था। नहीं, वो सलीब मेरे कंधे पर था और मैंने उसे ही ढोना था। जवाब दो भाई, वो उतावले स्वर में बोला। कोई खास वजह नहीं, मैं लापरवाही से बोला, सिवाय इसके कि मैं क्रिश की बाबत जानने को उत्सुक हूं। क्या हुआ?
तुम्हें मालूम है क्या हुआ? तुमने खुद तो बोला था। उसे तुमने उन चीनियों को सौंपा था जिनकी लाशें मोर्ग में पड़ी हैं। जिसने उनका कत्ल किया, वही क्रिश ले गया। नकली। उनको जो क्रिश सौंपा गया था, वो नकली था। मैंने बोला था आपको। लिहाजा कातिल के हाथ नकली क्रिश लगा। उन चीनियों के कत्ल की बाबत क्या तुम्हें वाकई कुछ नहीं मालूम? मैंने इंकार में सिर हिलाया। हाँ, तुम्हें भला क्यों कर मालूम होगा कोहली? मैं सक पकाया। उसके लहजे में एकाएक व्यंग्य का पुट आ गया था। परसों क्रिश और चीनियों के बारे में जो कुछ तुमने कहा था, वो तभी से मुझे खटक रहा है। तुम कहते हो तुम्हें क्रिश चीनियों को सौंपने का, सिर्फ़ सौंपने का हुक्म हुआ था। वो कोई डील नहीं था, ठीक है ना? मैंने झिझकते हुए सहमति में सिर हिलाया। लेकिन मेरी अक्ल बिना किसी डील के ऐसी सुपुर्दगी मुमकिन नहीं मानती। कैसी deal? Monetary deal. I see. तुम्हारे पास डिलीवरी के लिए असली या नकली, इस बात पर इस वक्त बहस नहीं। क्रिश था, उनके पास रकम थी। एक काला ब्रीफकेस दोनों में से एक के पास आम देखा गया था। लॉबी में रिसेप्शन क्लर्क ने देखा था, बेल बॉयज़ ने देखा था, तुम्हारे कमरे वाले फ्लोर वेटर ने देखा था, और भी लोग हैं जिन्होंने देखा था। वही काला ब्रीफकेस परसों होटल के स्विमिंग पूल में तैरता बरामद हुआ था तो उसमें सवा लाख डॉलर के नोट बंद पाए गए थे। अब कॉमन सेंस ये कहती है कि चीनियों को क्रिश रकम की एवज में मिला था। इस लिहाज से तो रकम ब्रीफकेस में बंद मेरे पास होनी चाहिए थी। तुम्हारे ही पास थी, लेकिन इंस्पेक्टर ध्रुव खटका की विजिट से पहले अपने रूम की बालकनी से तुमने उसे नीचे स्विमिंग पूल में फेंक दिया था। वजह क्या थी इंस्पेक्टर साहब? है तो सही एक वजह। वो क्या? वो तमाम के तमाम नोट नकली थे। क्या? काउंटरफीट करेंसी पोजेशन में पाई जाती तो तुम्हारा अंजाम बुरा होता। यही क्राइम ब्रांच को मिली गुमनाम टिप मकसद था कि तुम्हारा अंजाम बुरा होता, है ना? मुझसे जवाब देते नहीं बना। ब्रीफकेस में बंद डॉलर नोट्स के जाली होने की तरफ़ हमारी तवज्जो बहुत देर से गई थी। परसों यहाँ तुम्हारी हाजिरी के वक्त अगर मुझे मालूम होता कि वो नोट नकली थे तो तुम यहाँ से आसानी से रुखसत नहीं हो पाए होते। तो नोटों का नकली होना ही तुम्हारे खिलाफ बड़ा सबूत होता। वो चीनियों ने तुम्हें ही सौंपे हो सकते थे और उनसे पीछा छुड़ाने की ख्वाहिश भी तुम्हारी ही हो सकती थी।
तो आपका मतलब है कि मुझे मालूम था कि वो नोट नकली थे? हाँ। तो फिर मैंने वो कबूल क्यों किए? क्यों मैंने नकली नोटों की एवज में चीनियों को क्रेश सौंप दिया? क्योंकि तब तुम्हें मालूम नहीं था, बाद में मालूम हुआ था। बाद में, लेकिन इंस्पेक्टर खटका की आमद से पहले मालूम हुआ था। बाद में आनन फानन चुटकियों में इंस्पेक्टर खटका की आमद से जरा पहले जरा पहले या ज़्यादा पहले या और ज़्यादा पहले, ये मुझे नहीं मालूम। शुक्र है, कोई तो ऐसी बात है जो आपको नहीं मालूम। कोई घुंडी है जो मेरी समझ में नहीं आ रही, लेकिन तुम्हारी समझ में बराबर आ रही है। नहीं तो? आ रही है, बराबर आ रही है। तुम वो घुंडी सुलझाओगे वरना वरना क्या? वरना रात यहीं कटेगी। ये धमकी है क्या? वार्निंग है। ये तो जुल्म है। नहीं, ये लिहाज है। दान की बछिया के दांत नहीं गिनते, mister Kohli. Come clean, tell me the truth, the whole truth and nothing but the truth. मुझसे ट्रुथ को बुलवाने में सुबह के चार बज गए। एक एक सवाल उसने दस दस बार पूछा, एक एक जवाब उसने बीस बीस बार दोहराने को बोला। उन बातों को भी कई बार दोहराने पर मुझे मजबूर किया, जो मैंने अपने बयानों के तहत पूरी शराफत से उसे बताई थी। एक खास सवाल तो उसने कम से कम नहीं तो पचास बार पूछा। पुलिस की निगरानी से मुझे क्यों ऐतराज था और वो ऐतराज खास तौर से अब क्यों हुआ था? उसके उस थर्ड डिग्री ट्रीटमेंट के तहत मुझे तकरीबन सब कुछ बताना पड़ा। ना बताता तो जवाब तलबी का वो सिलसिला चार बजे भी नहीं थमता। सिर्फ़ ऐसी कोई बात मैंने उसे फिर भी नहीं बताई, जो कि निकोल और पाब्लो की मेरी तलाश में फच्चर डाल सकती थी। ना ही मैंने उसे ये बताया कि क्यों मैं मिस्टर लोबो का मौजूदा पता ठिकाना जानने का तमन्नाई था। इसलिए ज़ाहिर है कि मैंने उसे पायल की बाबत कुछ भी नहीं बताया। हम्म उसने लंबी हुंकार भरी। कॉफ़ी पेश करूँ क्या? नहीं, मैं बोला तो थकान की वजह से मुझे बोलना भी भारी लगा। कफन पेश कीजिए, ताबूत पेश कीजिए, कब्र पेश कीजिए, ताकि मैं दफन हो सकूँ, गर्क हो सकूँ, मुर्दों से शर्त लगा सकूँ।
मुझे तुमसे हमदर्दी है। क्यों नहीं क्यों नहीं? पहले खड्डा खोदा, फिर मुझे उसमें धक्का दिया, अब बाहर निकालने के लिए हाथ पेश कर रहे हैं। अगर हमदर्दी है तो नहीं करना था वो काम जिसने कि मुझे हमदर्दी के काबिल केस बनाया है। ये तो लफाजी है। मैं खामोश हो गया। आज की मीटिंग की आखिरी बात सुनो। अब आखिरी है तो भगवान के लिए जल्दी सुनाइए। मेरा दिल गवाही देता है कि जो तीन मर्डर हाल में हुए हैं, उनमें किसी न किसी तरीके से तुम्हारा पूरा पूरा दखल है। कैसे है? बदकिस्मती से ये मुझे अभी भी नहीं मालूम। मैं मानता हूँ कि पहले नहीं तो कम से कम आज तुमने मुझे बहुत कुछ बताया है, लेकिन साथ ही जानता हूँ कि बहुत कुछ नहीं बताया है। ये मेरे सब्र का और नेपाली मेहमान नवाजी का नतीजा है कि अभी भी मैं तुम्हें आज़ाद घूमने की छूट दे रहा हूँ, लेकिन ये छूट बहुत थोड़े वक्त के लिए है। अगली बार जब तुम यहाँ लाए जाओगे तो मैं तुमसे कोई सवाल नहीं पूछूंगा, सीधे हवालात में बंद किए जाने का हुक्म दूंगा। अगली बार? हाँ, यानी कि अभी मैं जा सकता हूँ? हाँ, जा सकते हो। जिस भगवान को मानते हो उसके धन्यवादी होते जा सकते हो। अभी तो आजादी के लिए मैं आप ही का धन्यवादी हूँ जनाब, इसलिए अभी तो मेरे लिए आप ही भगवान हैं। Get along. Thank you. मैं अपनी पुलिस विजिल की बाबत निश्चिंत हो जाऊं या वो अभी चलेगी? निश्चिंत होने का क्या काम, आदमी के बच्चे को ऑन टोज ही रहना चाहिए। बड़ा गोलमोल जवाब दिया आपने। अब जाओ, मौके का फायदा उठाओ, वरना हो सकता है मेरा ख्याल बदल जाए। प्रणाम, शुभ प्रभात। मैं होटल फैमिली होम पहुंचा। गोरखा ट्रेवल्स के कैबिन के बाहर उस वक्त दो टैक्सी खड़ी थी, जिनमें एक मैंने चैन की लंबी सांस ली उस ड्राइवर की थी जो मुझे हितौरा लेकर गया था। वो एक फोल्डिंग बेड पर पड़ा था। उसको जगाने के इरादे से मैं उसकी तरफ बढ़ा तो वो पहले ही उठकर बैठ गया। उसने तत्काल मुझे पहचाना। नमस्ते शाप, वो उठकर खड़ा होता बोला। नमस्ते, मैं बोला। भीम बहादुर बताया था ना नाम? हाँ शाप। देख लो, याद है मुझे।
अभी कल रात की तो बात है शाप, सोता नहीं है शाप, या दिन में सोता है, रात को जागता है। मैं हंसा। सोता तो रात को ही हूं भीम बहादुर, लेकिन किस्मत की बात है, तीन दिन से सोना नसीब नहीं हुआ। क्या दिन में नहीं सोया, रात भी नहीं सोया? हाँ। देवा, शक्ल से ऐसा लगता तो है शाप। उसने हमदर्दी में गर्दन हिलाई। टैक्सी मांगता है क्या शाप? हाँ मांगता तो है। जाके बैठो शाप, मेरी टैक्सी तुम्हें मालूम। उस घड़ी लकड़ी के कैबिन में कोई नहीं था। उसने दूसरी टैक्सी के ड्राइवर को, जो परे एक दूसरी फोल्डिंग बेड पर पड़ा था, झिंझोड़ कर जगाया और नेपाली में कुछ कहा। फिर वो अपनी टैक्सी पर पहुंचा। ये देखकर वो सक पकाया कि मैं पीछे बैठने की जगह आगे ड्राइविंग सीट के पहलू में पैसेंजर सीट पर बैठा हुआ था, लेकिन मुंह से कुछ नहीं बोला। वो स्टीयरिंग के पीछे आ बैठा। उसने इग्निशन ऑन किया और बोला, किधर चलूं शाप? अभी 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 जरा इग्निशन बंद करो। उसने आदेश का पालन किया। जरा मेरी बात की तरफ तवज्जो दो। बोलो शाप, काठमांडू में कितनी कार रेंटल एजेंसी होंगी? बहुत है शाप, टूरिस्ट टाउन है, ईंट उखाड़ो ऐसी एजेंसी निकलती है। क्या किराए की गाड़ी मांगता है शाप? मांगता है, लेकिन ड्राइवर नहीं मांगता। तो क्या खुद चलाएगा शाप? हाँ। इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस है क्या? हाँ है। तो फिर क्या प्रॉब्लम है? सेल्फ ड्रिवन टैक्सी कार आम मिलती है इधर किराए पर। वोल्क्सवैगन को ही बहुत पॉपुलर है। मेरे को मालूम है। कैसे कैसे मालूम है शाप? एक लीना किराए पर अभी भी पास है। ओ, मेरे को छोटी गाड़ी मांगता है, जैसे कि ऑस्टिन। क्या प्रॉब्लम है? टेलीफोन डायरेक्टरी खोलो, क्लासिफाइड कॉलम्स में कार रेंटल के अंडर निरी कार रेंटल एजेंसियां दर्ज मिलेंगी। मैंने वो ऐड देखे थे, उनमें उनके पास अवेलेबल कारों के मेक दर्ज नहीं थे। फोन लगाओ शाप, किसी को भी। इस वक्त सुबह साढ़े चार बजे कौन जवाब देगा? सब जवाब देंगे शाप। लेकिन डायरेक्टरी में तो उनके वर्किंग आवर नौ से नौ या सात से नौ लिखे थे। डायरेक्टरी पुरानी है शाप, आठ साल से इधर नई डायरेक्टरी नहीं छपी। पहले ये वर्किंग आवर्स होते होंगे, अब तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर आवर्स सर्विस है।
आई सी। मैंने कुछ क्षण सोचा और फिर बोला, ऐसी एजेंसियों के ऑफिसेज में कारें तो बाहर ही खड़ी की जाती होंगी। हाँ शाप, जब ट्वेंटी फोर आवर्स का बिजनेस तो नहीं। चलो, कहाँ शाप? जहाँ कहीं भी ऐसी एजेंसियां हों, खास तौर से जो यूरोपियन कार्स रेंट, रेंटल पर देती हो। देखते हैं कहीं ऑस्टिनों के दर्शन होते हैं या नहीं। क्या बात करते हो शाप, ऐसे भटकना मुझे पसंद है। तुम्हें किराया पसंद है ना? वो तो है शाप। तो कमाओ। तब उसने मीटर डाउन किया और फिर से इग्निशन ऑन किया। काठमांडू की विभिन्न सड़कों पर टैक्सी चलाते उसने मुझे कोई दो दर्जन कार रेंटल एजेंसियों की सैर कराई, लेकिन किसी की पार्किंग में भी मुझे कोई ऑस्टिन खड़ी नहीं दिखाई दी। एक बात बोलो शाप, उस बार आगे बढ़ने से पहले वो बोला, क्या? जब सेल्फ ड्रिवन टैक्सी तुम्हारे पास पहले से है तो मेरी टैक्सी अंगेज करके डबल भाड़ा क्यों भरते हो? मेरा लेट नाइट ड्राइव का तजुर्बा कमजोर है। अभी लेट नाइट किधर है शाप, और थोड़ी देर में पौ फटने वाली है। मैं काठमांडू में परदेसी हूं ना, मेरे को रेंटल एजेंसियां तलाश करने में दिक्कत हो सकती थी। तुम तो सब एजेंसियों से पहले से वाकिफ हो, इसलिए दिक्कत का कोई मतलब ही नहीं। हाँ शाप, ऐसे तो कोई मतलब नहीं। फिर मैं तीन रात का जागा हुआ हूं, कैसे गाड़ी खुद ड्राइव करूंगा? फिर भी करूंगा तो वॉल्क्सवैगन सड़क पर दौड़ रही होगी और मैं स्टीयरिंग पर ही सोया पड़ा होऊंगा। ऐसा तो नहीं होना चाहिए शाप, नहीं होना चाहिए। इसलिए मैं अपने फ्रेंड भीम बहादुर की टैक्सी में सवार हूं। फ्रेंड? हाँ बिल्कुल, आखिर मैं तुम्हारा रेगुलर कस्टमर हूं। शाप, अभी सेकंड टाइम ही तो बैठे हो। भाई फर्स्ट टाइम हुआ तो सेकंड टाइम हुआ ना, अभी सेकंड टाइम हुआ तो थर्ड थर्ड टाइम होगा ना, फिर फोर्थ टाइम, फिर fifth time and so on so on. शाप, वो सेल्फ ड्रिवन वॉक्सवैगन टैक्सी वापस करो ना और मेरे को एंगेज करो ना, मैं जिधर बोलोगे हाजिरी भरूंगा। ठीक है, मैं सोचूंगा इस बारे में, अब आगे बढ़ो। उसने टैक्सी फिर सड़क पर दौड़ाई और एक घंटे बाद मैंने अपने उस अभियान से किनारा कर लिया। शाप, पाटन ट्राई करो, भीम बहादुर ने राय दी, बल्कि भक्तपुर भी ट्राई करो। क्यों? वो भी काठमांडू जैसी ही फेमस टूरिस्ट प्लेस है, ढेरों होटल है शाप, जिधर टूरिस्ट उधर टैक्सी।
मुझे उसकी वो राय पसंद आई। चलो, मैं बोला। कहाँ? जहां की राय दी, पहले पाटन चलो, वो करीब है। चलता है शाप। उसने कार को यू टर्न दिया और पाटन की दिशा में दौड़ाया। पाटन में मेरी भटकन खत्म हुई। मैंने भीम बहादुर को गले लगाने से कसर नहीं छोड़ी। होटल नारायणी के बाजू में एक बड़ी कार रेंटल एजेंसी थी, जिसके ऑफिस के सामने के एक विशाल कंपाउंड में कई छोटी बड़ी देसी विदेशी गाड़ियां खड़ी थी। उन्हीं में से एक आसमानी रंग की ऑस्टिन भी थी, जिसे मैंने उस कार के तौर पर फौरन पहचाना, जिसे मैंने पाब्लो सिक्वेरा को चलाते देखा था। उस वक्त पानी की बाल्टी पटका लिए एक नाबालिग नेपाली छोकरा उसे धो रहा था। मैं भीम बहादुर की टैक्सी से निकलकर ऑस्टिन के करीब पहुंचा। टैक्सी मांगता है, वो पहले ही बोलने लगा, अभी वेट करना पड़ेगा, ऑफिस सात बजे खुलेगा। भीम बहादुर भी टैक्सी से निकलकर मेरे पीछे चला आया था। उसने छोकरे को नेपाली में डांटा तो वो फिर नहीं बोला। मैंने ऑस्टिन के पैसेंजर साइड का दरवाजा खोला और नीचे फर्श पर झांका। मामूली सी तलाश के बाद मुझे वो सिगरेट लाइटर मिल गया जो जलता मैंने पाब्लो की गोद में डाल दिया था। अब कोई शुबा बाकी नहीं रहा था कि वो वही ऑस्टिन थी जो अभी कल शाम तक पाब्लो के कब्जे में थी। मैंने लाइटर को नीचे से उठाकर डैशबोर्ड में उसकी पोजीशन पर लगाया। क्लीनर छोकरा वो सब देख रहा था। Thank you shop, वो बोला, मेरे को तो ये फर्श पर मिला नहीं था। तू अभी छोटा है, मैं बोला, बड़ा होगा तो निगाह तीखी हो जाएगी। मैं सोलह साल का हूं, वो गर्व से बोला। अट्ठारह के बाद देखना, अभी ये बता ये कार कब वापस लौटी? कल शाम को अंधेरा होने से बस थोड़ी देर पहले। यानी कि लौटती देखी थी। हाँ शाप। कौन चला रहा था? एक फिल्मों जैसा नौजवान, लंबे बाल, लंबी लंबी कलमें, दाढ़ी मूछ साफ, गोरा रंग, नेपाली नहीं था। नाम पाब्लो सिक्वेरा। नाम नहीं मालूम शाप, ऑफिस में मालूम होगा, उधर से पता करना। गोवानी, इंडियन। शायद शाप। क्या अकेला था? नहीं शाप, साथ में एक कटे बालों वाली सुंदर लेडी थी जो उम्र में उससे बड़ी लगती थी। आंखों पर काले गॉगल्स लगाई थी और और क्या? और लगता था कि रो रही थी। ऐसा क्या? हाँ शाप। उन्होंने ऑस्टिन वापस करके कोई और गाड़ी किराए पर ली थी क्या? कोई ऑस्टिन से बड़ी गाड़ी? नहीं शाप। क्या काफी सामान था उनके पास? हाँ शाप। गाड़ी यहां खड़ी कर दी तो सामान का क्या किया? खुद उठाया शाप। तीन सूटकेस थे, एक बैग था। दो सूटकेस नौजवान ने उठाए, बैग और एक सूटकेस लेडी ने उठाया। मालूम है कि उन्होंने पेमेंट कैसे की थी? मालूम है शाप, क्योंकि वो ऑफिस में नहीं गए थे। मेरे को क्लर्क को इधर बुला के लाने को बोला था। कैसे की थी? क्या क्रेडिट कार्ड से? कैश से, डॉलर से? हम्म। मैंने उसकी पीठ थपथपाई और टिप में उसे पचास का नोट थमाया। वो खुश हो गया। उसने ठोक के सलाम किया। मैं घूमा। मैंने भीम बहादुर को इशारा किया और बाहर की ओर बढ़ा। मैं कंपाउंड के फाटक पर था, जबकि वो छोकरा दौड़ता हुआ मेरे करीब पहुंचा। मैं ठिठका। मैंने प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। शाप, छोकरा तनिक हाफता सा बोला, वो लंबे बालों वाला शाप आपका दोस्त था क्या? कैसे जाना? शाप जब नाम भी जानते थे तो दोस्त ही होगा ना। ये बात तो ठीक है, क्या कहना चाहते हो? आप भी साथी होंगे, कहीं बिछुड़ गए होंगे, इसलिए अब ढूंढते हो। ठीक, क्या कहना चाहते हो? उसने पीठ पीछे से अपना एक हाथ सामने किया तो मुझे एक आठ गुना दस का पीला लिफाफा उसके हाथ में दिखाई दिया। उसने लिफाफा मेरी तरफ बढ़ाया और बोला, इसमें कुछ सामान है जो उनका कार में रह गया था। ऐसा सामान ऑफिस में जमा कराना होता है, लेकिन कीमती चीज कोई नहीं है। होती तो खुद रख लेता, खबर ही नहीं लगने देता। बरामदगी की, मैंने मन ही मन सोचा। आप उनके दोस्त हैं, इसलिए सोचा आपको सौंप दूं। ठीक सोचा, शाबाश। जरूर वो पचास रुपए की टिप का कमाल था। Thank you. नमस्ते शाप। हम वापस आकर टैक्सी में सवार हुए। अब वापस चलो शाप, भीम बहादुर बोला। अभी नहीं। उसकी भवें उठी। तुमने वो सब सुना ना जो उस छोकरे ने कहा? हाँ शाप। तीन सूटकेस और एक बैग जो वो दोनों जने उठाए हुए थे। इतना बोझ उठाकर कोई कितनी दूर जा सकता है?
ज्यादा दूर नहीं, किसी करीबी होटल तक। मैंने इनकार में सिर हिलाया। नहीं, वो बोला। नहीं, उन्होंने होटल में जाना होता तो पहले चेक इन करते, सामान वहां छोड़ते और फिर टैक्सी लौटाने आते। ठीक, तो फिर टैक्सी स्टैंड पता कर। उसने किया। टैक्सी स्टैंड करीब ही था। वहां भी भीम बहादुर के अड्डे जैसा कैबिन था और कई टैक्सियां खड़ी करने का ठिकाना था। कैबिन में विंडो पर बैठा व्यक्ति एक अधेड़ उम्र का अधगंजा मोटा नेपाली था। नेपाली नेपाली से बेहतर पूछताछ कर सकता था, इसलिए मैंने भीम बहादुर को आगे किया, जिसमें एक गुण और भी था कि फेलो टैक्सी ड्राइवर था। भीम बहादुर आगे बढ़ा और जाकर कितनी ही देर बड़ी आत्मीयता से उसके साथ बतियाता रहा। आखिर वो मेरे पास वापस लौटा। सामान उठाए यहीं पहुंचे थे वो दोनों। वो बोला, कितना करेक्ट सोचा शाप टैक्सी स्टैंड के बारे में। और क्या पता लगा? मैं उतावले स्वर में बोला। उन्होंने यहां से टैक्सी ली थी। कहां के लिए? ये नहीं बोला था। तो फिर क्या फायदा हुआ? शाप कई बार पैसेंजर एडवांस में नहीं बोलता, टैक्सी में बैठ जाता है, टैक्सी चल देती है, रोड पर आ जाती है, फिर बोलता है किधर जाने का था। लेकिन हाथ तो कुछ नहीं आया ना। आएगा ना शाप? कैसे? तौबा, मैं भी तुम्हारी सोबत में स को श बोलने लगा हूं। वो हंसा। शाप फिर बोला, जिस टैक्सी पर वो गए उसके ड्राइवर को मालूम होगा ना किधर जाने को बोला, किधर पहुंचाया। हाँ तो साढ़े सात बजे वो इधर ड्यूटी पर आता है, धनुष नाम है। मैंने कलाई घड़ी पर निगाह डाली। साढ़े सात बजने में अभी तेईस मिनट बाकी थे। चलो, मैं बोला, कहीं चल के छोटा मोटा नाश्ता करते हैं। करीब जो रेस्टोरेंट हमें उस घड़ी खुला मिला उसका नाम एवरेस्ट कैफे था और वहां कॉफी, सैंडविच, ऑमलेट और पेस्ट्रीज उपलब्ध थी। भीम बहादुर की चॉइस, जो कि उसने बहुत संकोच से बताई, पूछकर मैंने ऑर्डर दिया। अपने लिए कॉफी मैंने जानबूझकर ब्लैक और विदाउट शुगर मंगाई। जागते रहने का वो भी एक तरीका था। शॉप ब्रेकफास्ट के दौरान भीम बहादुर संजीदगी से बोला, तुम किसी खास प्रॉब्लम में तो मालूम होता है।
है तो ऐसा ही भाई, मैं उदासीन भाव से बोला, लेकिन तुम्हारे जैसे दिलदार साथी मिल जाते हैं तो प्रॉब्लम हल भी होने लगती है। शाप, तुम बहुत अच्छा आदमी है। तुम जो सेवा बोलेगा, भीम बहादुर करेगा। क्या सच में करोगे? भगवान पशुपति नाथ की कसम खा के बोलता हूँ, शाप सच में करूंगा, दिल से करूंगा। तो सुनो, आज शाम तक अगर तुम्हारा मेरा दोबारा संपर्क ना हो तो काठमांडू में इंदिरा चौक पर होटल कोंटी के पास एक क्राफ्ट एम्पोरियम है, जिसकी मालिक और संचालक शैलजा श्रेष्ठ नाम की एक नेपाली युवती है। मेरे को वो एम्पोरियम मालूम है शाप। गुड। वहां मैं एक पार्सल छोड़कर आया था जिस पर नाम मिस्टर नवीन सेठ तो लिखा है, लेकिन कोई पता नहीं लिखा। वो पार्सल तुमने वहां से कलेक्ट करना है और जब तक मुझसे मुलाकात ना हो अपने पास रखना है। वो तो मैं रखूंगा शाप, पर एम्पोरियर की मालकिन पार्सल मेरे को देगी क्या? हाँ, मैं चिट्ठी दूंगा ना। ओ, चिट्ठी देंगे? हाँ, क्या करोगे ये काम? जरूर करूंगा शाप। मैंने घड़ी पर निगाह डाली और बोला, चलो। हम वापस टैक्सी स्टैंड पर लौटे। धनुष वहां मौजूद था। भीम बहादुर ने उसके करीब जाकर उससे कुछ क्षण खुसर फुसर की, फिर उसे मेरे पास लाया। वो नौजवान लड़का था और खुश मिजाज था। मैंने निकोल और पाब्लो की बाबत उससे सवाल किया। हाँ, वो बोला, कल शाम वो मेरी टैक्सी में थे। मैं उन्हें काठमांडू लेकर गया था। पता नहीं क्या बात थी उन दोनों में कि सारे रास्ते लड़ते झगड़ते ही रहे थे। एक मिनट भी चुप नहीं बैठे थे। खामोश होते थे, फिर दोनों में से एक भड़क जाता था और फिर तकरार शुरू हो जाती थी। अच्छा, तकरार का सब्जेक्ट क्या था? साहब, इतना ध्यान मैंने उनकी बातचीत की तरफ नहीं दिया था। दूसरे वो धीमी आवाज में बोलते थे। जब झगड़ते थे तो आवाज ऊंची होती थी और मुझे मालूम पड़ता था कि तकरार फिर शुरू हो गई थी। काठमांडू में कहाँ छोड़ा था? वो हिचकिचाया। मैं उसके उत्तर की प्रतीक्षा करता रहा। उत्तर देने की जगह वो भीम बहादुर की तरफ घूमा और तेजी से नेपाली में कुछ कहने लगा। वो खामोश हुआ तो भीम बहादुर ने मेरी तरफ देखा। ये कहता है शाप, वो बोला, पैसेंजर्स के बारे में ऐसी बातें किसी अजनबी को बताना ठीक नहीं, लेकिन मैं फेलो टैक्सी ड्राइवर, इसलिए मेरे को बता सकता है। तो क्या उसने बताया?
हाँ शाप, मैं लेके चलता हूं तुमको वहां। ठीक है, चलो। मैंने धनुष को thank you बोला और भीम बहादुर के साथ वहां से रुखसत हुआ। हम काठमांडू लौटे। भीम बहादुर मुझे टेकू के इलाके में स्थित वैली व्यू नाम के एक ऐसे होटल में लेके आया, जिस पर होटल के नाम का बोर्ड नहीं लगा होता तो मालूम ही नहीं पड़ता कि उस पांच मंजिला इमारत में होटल चलता था। इतनी मामूली होटल में मैं निकोल की कल्पना नहीं कर रहा था। इसी वजह से पिछली रात मेरी तलाश कामयाब नहीं हुई थी। मैं और भीम बहादुर आगे पीछे चलते भीतर दाखिल हुए और रिसेप्शन पर पहुंचे, जहां की एक पचास एक साल का नेपाली खड़ा कभी नाक कुरेद रहा था तो कभी कान खुजा रहा था। मैं उसके सामने जाकर खड़ा हुआ। नाक से जो कुछ बरामद हुआ था उसने उसको उंगली पर से झटका और जबरन मुस्कुराता बोला, welcome sir. Thank you, मैं अधिकारपूर्ण स्वर में बोला। अब मैं जो कहूं उसे गौर से सुनो। Yes sir. मुझे एक औरत और एक मर्द की तलाश है, दोनों इंडियन, दोनों गोवानी। औरत तीस एक साल की गोरी चिट्टी, कटे बालों वाली। मर्द कोई पच्चीस एक साल का लंबे बालों, लंबी कलमों वाला, क्लीन शेव छोकरा। क्यों तलाश है सर? उनकी फैमिली में मौत हो गई है। मैं फैमिली फ्रेंड हूं, खबर करना चाहता हूं। हम्म। औरत का नाम निकोल डिसिल्वा, छोकरे का नाम पाब्लो सिक्वेरा। डिफरेंट सरनेम्स। तो क्या हुआ? ये वैसा होटल नहीं है। कैसा होटल नहीं है? इस नाम के कोई साहब, मेम साहब लोग यहां नहीं ठहरे हुए। तो उन्होंने कोई और नाम बताए होंगे। ऐसे नहीं चलेगा। क्या नहीं चलेगा? सर, मैं बोला ना, ये वैसा होटल नहीं है। मैंने भी तो पूछा ना, कैसा होटल नहीं है? ये ये रिस्पेक्टेबल प्लेस है सर। ठीक है ठीक है। मैंने परे लॉबी में एक सोफे पर बैठी बहुत ही ज्यादा लिपि पुती दो नौजवान लड़कियों की ओर निगाह दौड़ाई। उनके नुमाइशी मेकअप से उनकी नुमाइशी ड्रेस भी पूरी पूरी मैच कर रही थी। मैंने जेब से बटुआ निकाला और उसे खोलकर नोटों की झलक उसे दिखाई। वो लड़कियां, मैं उसकी तरफ झुकता राजदराना लहजे में बोला, क्या चार्ज करती हैं? दो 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 हजार, स्वयमेव उसके मुंह से निकला। नो प्रॉब्लम, मैं नोट निकालने लगा। दो सौ मेरे, वो दबे स्वर में बोला। ठीक है। मैंने बटुआ जेब में रखा और उसे गिरेबान से थाम लिया। स सर, वो चटपटाया।
शाप क्या करता है? मेरे पीछे से भीम बहादुर बौखलाए लहजे में बोला। साले कमीने, मैं उसका गिरेबान झिंझोड़ता, दांत पीसता बोला। कहता है कि ये वैसा होटल नहीं है। छोड़ो साहब, छोड़ो। जान से मार दूंगा। छोड़ो प्लीज। शाप भीम बहादुर व्याकुल भाव से बोला, फौजदारी हो जाएगी। ठीक है, छोड़ता हूं, मैं बोला, लेकिन जो पूछा जाए उसका जवाब देना है, वरना पुलिस आके तुम्हारी खबर लेगी। सर कौन? डिटेक्टिव, इंटरपोल। इंटरपोल मालूम है ना? उसने भयभीत भाव से सहमति में सिर हिलाया। यहां रेड पड़ गई तो जैसी दो लॉबी में बैठी हैं, वैसी कई होटल से भी बरामद हो जाएंगी। उसने जोर से थूक निकली। बाइयों को ही नहीं, सालों मुजरिमों को भी पनाह देते हो। नो सर, नेवर सर। आखिरी बार झिंझोड़ कर मैंने उसका गिरेबान छोड़ा। मुजरिमों को बिल्कुल पनाह नहीं देते सर, वो गिड़गिड़ाता सा बोला। लेकिन कोई प्रेमी जोड़ा यहां आ जाए, वो भी परदेसी, तो उसकी हेल्प तो करनी पड़ती है ना। वो दोनों, उसे घूरता मैं बोला, जिनका मैंने जिक्र किया, कल शाम को यहां पहुंचे थे। रात को, वो जल्दी से बोला। सूरज डूब चुकने के काफी देर बाद। तभी सही, लेकिन पहुंचे थे ना? हाँ। और उन दोनों ने यहां चेक इन किया था? नहीं, लड़का पहले से यहां था। क्या मतलब हुआ इसका? वो वो मैडम जिसे कल रात को लड़का यहां लाया था, लड़के के ही रूम में। बढ़िया। सर, मैंने बोला ना, प्रेमी जोड़ों की हेल्प करनी पड़ती है। ठीक है, कमरा नंबर बोलो। कमरा नंबर बोलूं? अरे कौन से कमरे में है यहां वो दोनों? वो यहां कहां है? मेरे से पूछ रहे हो? होटल तुम चलाते हो कि मैं? तुम्हें नहीं पता कहां है? सर, मेरा मतलब है वो यहां नहीं है। क्या? वो तो आज सुबह सवेरे ही चेकआउट कर गए। मैंने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। पता नहीं सुधीर कोहली की फेमस लक कहां घास चरने गई हुई थी। कमरा नंबर फिर भी बोलो, मैं बोला। अट्ठारह, तीसरी मंजिल पर। मैंने पीछे कीबोर्ड पर निगाह डाली। अट्ठारह नंबर पर चाबी टंगी थी। वो चाबी मेरे को दो, मैं बोला।
कक क्यों? चेक इन कर रहा हूं, क्या कोई ऐतराज? उसने चाबी उसके स्थान से हटाकर काउंटर पर रखी। मैंने चाबी उठाई और बोला, उल्टे पांव लौटता हूं, तब खाना पूरी करता हूं। वो कुछ नहीं बोला। यहीं ठहरना, मैं भीम बहादुर से दबे स्वर में बोला, और इस पर निगाह रखना, कोई बेजा हरकत करे तो मुझे खबर करना। उसने बड़े सस्पेंस भरे अंदाज में सहमति में सिर हिलाया। मैं रिसेप्शन पर से हटा। शुक्र था कि वहां लिफ्ट थी जिसके जरिए मैं तीसरी मंजिल पर पहुंचा। मैंने चाबी लगाकर अट्ठारह नंबर का दरवाजा खोला और भीतर दाखिल हुआ। कमरा खाली था। तेजी से मैं बाथरूम समेत सब जगह फिरा। मैंने हर जगह टटोली, कहीं से कुछ हाथ नहीं आया। कमरे को लॉक करके मैं वापस लॉबी में और रिसेप्शन पर पहुंचा। वो यहाँ टैक्सी पर पहुंचे थे। मैं सख्ती से नेपाली क्लर्क से बोला, यहां से गए कैसे थे? कार पर, वो बोला। रात को लड़का अकेला कहीं गया था और वापस एक कार के साथ लौटा था। कैसी कार? मेहरून कलर की इंडिगो। क्या private car? Taxi, self driven. कैसे जाना? जब ड्राइवर नहीं था, जब वो खुद चलाकर लाया था तो। अरे ये कैसे जाना कि वो टैक्सी थी? वो वो नंबर से जाना। नंबर भी देखा था। जब कार पार्किंग में खड़ी थी तो देखा था ना, नोट किया था ना। क्यों? जो मेहमान कार पर आते हैं उन्होंने रजिस्ट्रेशन कार्ड पर कार का नंबर दर्ज करना होता है। मिस्टर मोरावला ने ऐसा नहीं किया था, जरूर भूल गए थे, इसलिए ये काम मैंने कर दिया था। मोरावाला? उस लड़के ने यहां अपना यही नाम बताया था, यही नाम रजिस्ट्रेशन कार्ड में भरा था। उस लड़के ने जिसका मैंने अभी हुलिया बयान किया था? हाँ सर, असल में जिसका नाम पाब्लो सिक्वेरा है। अगर आप कहते हैं तो हाँ। मैडम से किससे वाकिफ हो? सोनिया। हम्म, कार का नंबर एक कागज पर लिखकर मुझे दो। तत्काल उसने आदेश का पालन किया। K T four three four seven. तुमने उन्हें प्रेमी जोड़ा कहा। मैं बोला, क्या वो लगते थे प्रेमी जोड़ा? उसने हिचकिचाते हुए इंकार में सिर हिलाया। वजह? मैडम उम्र में उससे काफी बड़ी थी। आजकल तो चलता है। उसकी सूरत पर प्रेमिका वाले कोई भाव नहीं थे।
फिर भी बोला, कोई प्रेमी जोड़ा यहाँ आए तो उसकी हेल्प करनी पड़ती है। मेहमान जो बोले उस पर एतबार करना पड़ता है। मेहमान की हर बात पर शक करके होटल नहीं चलाया जा सकता सर। ठीक है, मैंने चाबी काउंटर पर फेंकी। मुझे कमरा पसंद नहीं आया और मैं वहां से रुखसत हुआ। हम बाहर आकर टैक्सी में बैठे। मेरे को ब्लू डायमंड पहुंचा, फिर तेरी छुट्टी। उसने कार को रोड पर डाला। शाप रास्ते में वो बोला, सच में पुलिस वाला है क्या, इंटरपोल का? नहीं, मेरा भी यही ख्याल था शाप। और क्या ख्याल था? कोई अपराधी तो नहीं है शाप? अपराधी, स्मगलर, नारकोटिक्स ट्रेडर, हिटमैन? नहीं, अपराधी नहीं हूं मैं। इंडिया से ऐसा लोग बहुत आता है इधर, उधर वांटेड होता है, इधर शेफ होता है। मैं वैसा नहीं हूं, यकीन कर मेरा। उधर अपराध करता है, इधर अपने अपराध का मजा लूटता है। अब बस कर, मैंने बोला ना, मैं वैसा नहीं हूं। वो खामोश हो गया, लेकिन मेरी तरफ से संदिग्ध वो बराबर था, क्योंकि अब वो पहले की तरह मुझसे चहक के बात नहीं कर रहा था। होटल पहुंचकर मैंने उसे भरपूर किराया अदा किया, जो उसने बड़े अनमने भाव से कबूल किया। प्रत्यक्ष था कि होटल हिल व्यू टेकू के मेरे व्यवहार ने मेरे प्रति उसकी श्रद्धा घटा दी थी। अपने होटल के कमरे में पहुंचकर जो पहला काम मैंने किया वो ये था कि उस पीले लिफाफे की सुध ली जो पाटन में कार रेंटल एजेंसी के क्लीनर ने ये कहते मुझे सौंपा था कि उसमें ऑस्ट्रियन के पैसेंजर्स का कुछ सामान था जो कि पीछे कार में छूट गया था। कोई ऐसी चीज उसमें से बरामद नहीं हुई जो मेरे लिए किसी तरह का कोई क्लू बन पाती। सब फेंकने लायक ही कबाड़ था, जैसे कि एक सिगरेट का पैकेट जिसमें दो सिगरेट बाकी थे, एक पेपर मैच जिसमें तीन तीलियां बाकी थी, टिश्यू पेपर, कई दांत हुई एक कंघी, एक नेपाल टूरिज्म का पैम्फलेट, एक काठमांडू के होटलों और रेस्टोरेंट्स के लिस्ट और एक कई तय में मुड़ा हुआ नेपाल का नक्शा। सब बेकार। फिर भी मैंने एक एक चीज का कई कई बार मुआयना किया, वक्त ही बर्बाद किया। फोन की घंटी बजी, मैंने कॉल रिसीव की। लाइन पर भीम बहादुर था। शाप उसकी चिंतित आवाज मुझे सुनाई थी। पक्का है ना कि कोई अपराध नहीं है? अब क्या हुआ? जवाब दो शाप। हाँ, अपराधी नहीं हूं मैं, मैंने कोई अपराध नहीं किया। अब बोलो क्या बात है? बल्कि पहले ये बोलो कि कहां से बोल रहे हो? घर से शाप। घर पहुंच गए?
तुमको फोन करना था ना, टैक्सी स्टैंड के फोन से करना ठीक नहीं लगा था, इसलिए घर आके फोन किया। इधर सब सेफ है ना? अब बोलो क्या बात है? शाप स्टैंड पर पुलिस आई थी। पुलिस? और मेरे को पूछती थी कि मैं तुमको मेरी टैक्सी पर हितोरा लेके गया था क्या? शाप मैं तुमको एज पैसेंजर हितौरा लेके गया, कोई गैर कानूनी काम किया क्या? नहीं। फिर भी पुलिस धमकाता था, बंद करने की धमकी देता था। ऐसा क्यों शाप? मालूम नहीं, लेकिन यकीन जानो मेरी वजह से तुम्हें ऐसा कोई काम नहीं किया जो कि गलत हो, मुजरिमाना हो। मेरे को शांति मिली शाप। मैं मामूली आदमी, पुलिस के चक्कर में फंसा तो बर्बाद। इसीलिए अब उस पार्सल की बाबत सोचता था जो तुम मेरे को इंदिरा चौक वाले क्राफ्ट एम्पोरियम से कलेक्ट करने को बोला। उस बाबत अगर तुम्हारे मन में कोई भ्रम है तो। शाप, पार्सल में क्या कुछ गैरकानूनी? नहीं। उसमें कोई गैरकानूनी चीज? नहीं। लेकिन फिर भी अगर तुम्हारे मन में कोई वहम है उस पार्सल की बाबत तो मैं तुम्हें यही राय दूंगा कि नहीं नहीं, मैं आपका काम करूंगा शाप, लेकिन खुद जाने की जगह अब अपने छोटे भाई पूर्ण बहादुर को भेजूंगा। तुम शैलजा श्रेष्ठ को ऐसा बोल के रखना शाप। ठीक है, तुमने पुलिस को मेरे हितोरा के ट्रिप के बारे में क्या बोला? यही बोला शाप कि पैसेंजर को ले गया, जो कि मेरा काम। पैसेंजर को उधर जहां वो बोला उतारा और मेरा काम फिनिश्ड। आगे मुझे नहीं मालूम पैसेंजर किधर गया। उन्होंने जिद नहीं की कि मैं लौटा भी तुम्हारे साथ था। बहुत की शाप, पर जो सच है वो सच है, मैंने सच बोला। ठीक किया। और और मेरे को पुलिस को आज सुबह साढ़े चार बजे वाली ट्रिप के बारे में भी बताना पड़ा। उस बारे में क्या बताया? सब कुछ बताया शाप, बताना पड़ा। क्या? सब कुछ सिवाय एक बात के। वो कौन सी बात? मैंने टेकू वाले होटल का जिक्र नहीं किया। क्यों? पता नहीं, ऐसे ही एंड टाइम पर मेरे मन में कुछ आया कि उस बाबत मेरी जुबान से कुछ ना निकले। उस होटल के रिसेप्शन क्लर्क से मैं बहुत बुरी तरह से पेश आया था। अगर उसने कोई कंप्लेंट की तो।
उसकी मजाल नहीं हो सकती शाप। जिस होटल में कॉल गर्ल वाला कारोबार चलता हो, वो खुद अपने पर फोकस बनाना अफोर्ड नहीं कर सकता। काफी सयानी बात कही और अच्छा किया कि मुझे बताया। कभी पुलिस से मेरी जवाब तलबी की नौबत आई तो मैं भी उस होटल की अपनी विजिट की खामोशी रहूंगा। ठीक शाप, एम्पोरियन में बोलना कि आपका पार्सल लेने पूर्ण बहादुर पहुंचेगा। अभी बोलता हूं। नमस्ते शाप। मैंने शैलजा श्रेष्ठ को कॉल लगाई। थोड़ी देर घंटी बजती रहने के बाद उत्तर मिला। सुधीर कोहली बोलता हूं, मैं बोला। पता मिल गया? उसने पूछा। नहीं, नहीं मिला। एक कागज पर लिखा था। कागज पता नहीं कहां गुम हो गया। बहुत तलाश किया लेकिन नहीं मिला। तो फिर? दोपहर तक और तलाश करता हूं, फिर भी नहीं मिला तो पूर्ण बहादुर नाम का एक नेपाली लड़का तुम्हारे पास आएगा, पार्सल उसे लौटा देना। और दो हजार रुपए भी? नहीं, वो पास रखना, मैं उधर से गुजरूंगा तो ले लूंगा। ठीक है। मैंने फोन रखा और बेड पर ढेर हुआ। तकिए से सिर लगाते ही मैं नींद के हवाले हो गया। चौबीस घंटे बाद मैं सो के उठा। घड़ी पर निगाह डाली तो पाया कि मुश्किल से तीन घंटे सोया था। हालात की ऐसी ही चौतरफा टेंशन मेरे पर बरपा थी। पायल के किसी अंजाम का ख्याल आता था तो मैं नींद में भी बेचैन हो उठता था। बुरे बुरे सपने आते थे और चैन की नींद सपना बन जाती थी। मैं टॉयलेट में गया, नित्य कर्म से निर्वित हुआ और कपड़े तब्दील किए। फिर मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और उसके कश लगाता एक कुर्सी पर ढेर हुआ। निकोल और पाब्लो हाथ आते आते रह गए थे, इसका मुझे अफसोस था। उन्होंने फिर एक रेंटल कार हासिल कर ली थी। ये बात मुझे अजीब लग रही थी, लेकिन कोई वजह तो होनी चाहिए थी। ऑस्टिन ही पास रखते तो क्या प्रॉब्लम थी। पायल के होटल के बेल बॉय ने मुझे बताया था कि वो ऑस्टिन में मैडम का सामान बड़ी मुश्किल से लाद सका था। इस लिहाज से छोटी कार को बड़ी कार में तब्दील करना बनता था। लेकिन कार उन्हें दरकार क्यों थी? फ्लाइट पकड़ने के लिए एयरपोर्ट पर सेल्फ ड्रिवन टैक्सी पर तो कोई नहीं जाता था। लॉन्ग ड्राइव, उस ख्याल ने मुझे सचेत किया। नेपाल जैसे देश में जहां मेटल रोड्स बहुत कम थी, ऑस्टिन में लॉन्ग ड्राइव सजा बन सकती थी।
लॉन्ग ड्राइव पर मुझे नेपाल के उस नक्शे का फिर ख्याल आया, जो कि ऑस्टिन से बरामद बाकी फिजूल की चीजों के साथ पीले लिफाफे में था। पीला लिफाफा बेड के हवाले होने से पहले मैंने रद्दी की टोकरी में डाल दिया था। मैंने सिगरेट को एशट्रे में झोंका और टोकरी में से लिफाफा वापस निकाला। बाकी सामान को नजरअंदाज करके मैंने नेपाल का नक्शा खोला और उसे अपने सामने मेज पर फैलाया। नेपाल से निकलने का बेहतरीन तरीका तो त्रिभुवन राज मार्ग ही था, लेकिन उस पर आवाजाही और विजिल बहुत ज्यादा होती थी। दूसरे वो हितौरा से गुजरता था, जहां फिर जाने से, जहां से गुजरने से भी निकोल को, पाब्लो को भी ऐतराज हो सकता था। और अच्छा रास्ता चिटवान, बटवाल, भैरवा से होकर था, जो बॉर्डर से इंडिया में उतरता था तो आगे गोरखपुर जाता था, लेकिन हितौरा उस रास्ते में भी आता था। हितौरा ना जाने की जिद हो तो थानकोट से आगे पोखरा को जाती रोड पकड़ना पड़ता था और ये निहायत लंबा रूट बनता था। एक रूट और था जो इंडिया जयनगर और आगे मधुबनी पहुंचता था, जो कि कदरन छोटा भी था। बॉर्डर से वेस्ट बंगाल में भी कई आउटलेट थे, लेकिन वो सब निहायत लंबे रूट थे। अब पता कैसे लगे कि उन्होंने कौन सा रूट चुना था। मैंने आंखें फाड़ फाड़ कर, बल्कि आंखें फोड़ फोड़ कर नक्शे के एक एक इंच का कई कई बार मुआयना किया। आखिर मेरी मेहनत रंग लाई। धूली खेल पर पेंसिल से एक छोटे से क्रॉस का निशान लगा हुआ था, जिसे कि रबड़ से मिटाने की कोशिश की गई थी। वैसा ही एक निशान आगे पनौटी पर था, जिसे कि नहीं मिटाया गया था। उसका साफ मतलब था कि वो किश्तों में अपने सफर को अंजाम देना चाहते थे और हॉल्ट के लिए उन्होंने पनौटी को चुना था। धूली खेल की चॉइस शायद उन्हें इसलिए नहीं जची थी क्योंकि वो मशहूर, बड़ा रौनक वाला टूरिस्ट स्पॉट था। पनौटी छोटी जगह थी जो मौजूदा हालात में उन्हें ज्यादा रास आती। मैंने मन ही मन एक निश्चय किया, नक्शे को लपेटकर अपनी जेब में रखा और उठ खड़ा हुआ। तभी फोन की घंटी बजी। मैंने फोन के करीब पहुंचकर कॉल रिसीव की। लाइन पर मेरा क्लाइंट था। गुड आफ्टरनून सर, अपने धड़कते दिल पर काबू पाने की कोशिश करता मैं बोला। गुड आफ्टरनून, परमजीत लाल बसरा की आवाज आई। कैसे हो कोहली? फाइन सर, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूं। अभी वही है क्या? हाँ, लेकिन आज ही शाम को काठमांडू पहुंच रहा हूं। मेरा दिल जोर से धड़का।
अराइवल टाइम सात बजे, एयरपोर्ट पर मिलना। सर, ये तो मुमकिन नहीं होगा। क्यों? इधर एकाएक पॉलिटिकल डिस्टर्बेंस पैदा हो गई है। माओवादियों ने प्रधानमंत्री झालानाथ कार्की की बर्खास्तगी के लिए ऐसा भीषण अभियान छेड़ा है कि रॉयट कंडीशन बन गई है। शाम तक काठमांडू में कर्फ्यू लग जाने का अंदेशा है। अरे, आप भी बस एयरपोर्ट पर ही लैंड कर पाएंगे, शहर में दाखिल नहीं हो पाएंगे। ओह, दैट्स टू बैड। इसी वजह से मैं भी आपको रिसीव करने एयरपोर्ट नहीं पहुंच पाऊंगा। लेकिन इधर कुआलालंपुर में तो मेरा ट्रैवल एजेंट ऐसा कुछ नहीं बोला। आपने पूछा नहीं होगा सर। फिर भी बोलेगा सर, शाम तक बोलेगा, अब देखिएगा। हम्म सर, फिलहाल आपको ये ट्रिप पोस्टपोन करना होगा। अच्छा, इधर हालात के नॉर्मल होते ही मैं आपको खबर करूंगा। ओके, उधर पायल को कोई खतरा तो नहीं? कमबख्त को अपनी नालायक औलाद की फिक्र थी, अपने लायक पीढ़ी की फिक्र नहीं थी, जिसने कि कुल जहान में से उसकी बेटी को खोज निकालने का असंभव काम करके दिखाया था। नहीं पूछ रहा था कि यूएस ट्रूली को तो कोई खतरा नहीं था। नहीं सर, फॉरेन टूरिस्ट इधर बिल्कुल सेफ है। जब सेफ नहीं होंगे तो सरकार ही उन्हें काठमांडू से निकल लेने की सलाह देगी और खुद एयरपोर्ट पर सुरक्षित पहुंचाने का इंतजाम करेगी। आई सी। लेकिन ऐसी नौबत नहीं आने वाली सर। एक दो दिन का उबाल है, ठंडा पड़ जाएगा। इधर ऐसे धरने प्रदर्शन होते ही रहते हैं। हम्म, पायल कैसी है? ठीक है सर। बात कराओ। वो तो वो तो शॉपिंग के लिए गई है। क्या? जब शहर में रॉयट कंडीशन है, कर्फ्यू लगने वाला है, तो शॉपिंग के लिए क्यों जाने दिया उसे? मैंने अपने होंठ काटे। सर, फिर मैंने बात संभाली। होटल की शॉपिंग आर्केड में गई है। ओ ठीक है, शाम को मैं फिर फोन करूंगा। Welcome sir. तुम भी उधर के हालात की खबर मुझे करते रहना। ऑफ कोर्स सर। फिलहाल मैं काठमांडू का अपना ट्रिप पोस्टपोन कर रहा हूं। आइंदा प्रोग्राम के एडवांस में खबर करूंगा। That will be fine sir. और लाइन कट गई। चैन की सांस लेते मैंने रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा। मैं अपने रूम से निकला, नीचे जाकर अपनी कार में सवार हुआ और नए सफर पर रवाना हुआ। मेरा जहन अपने आप ही हालात का हालिया तबसरा करने लगा। शतरंज की बाजी की तरह सारे विकल्पों पर विचार करने लगा।
मिस्टर लोबो को पाब्लो सिक्वेरा मानता था, क्योंकि उसकी निगाह में असली क्रिश उसके पास था, जो कि उसने चीनियों का खून करके हासिल किया था। वो पायल मुझे तभी लौटाता जबकि क्रिश या पाब्लो समेत क्रिश मैं उसके हवाले करता। इंस्पेक्टर तारानाथ विसुराल, सेवियो डिसिल्वा और मिकी चान और टेडी लॉन्ग नाम के दोनों चीनियों के हत्यारे या हत्यारों को गिरफ्तार करना चाहता था और हत्यारे की तलाश का जरिया मुझे बनाना चाहता था। मिस्टर लोबो और इंस्पेक्टर विसुराल दोनों ही सख्त मिजाज आदमी थे और दोनों में से कोई अपनी मांग, अपनी जिद छोड़ने वाला नहीं था। मेरी समस्या ये थी कि जो क्रिश पाब्लो के पास था, बावजूद मिस्टर लोबो की इस बाबत फैंसी एक्सप्लेनेशन के वो नकली हो सकता था। जिस आइटम की खातिर सेवियों की जान गई थी, उसके अधिकार में वो नकली होती। ये बात मुझे हजम नहीं हो रही थी और कार में इतनी चतुराई से छुपाए क्रिश को पाब्लो बदलने में कामयाब हो गया होता। ये और भी मुश्किल से हजम होने वाली बात थी। लिहाजा मेरा एतबार इसी बात पर था कि जो क्रिश मेरे कब्जे में था वही असली था और जो चीनियों को सौंपा गया था वो नकली था। लेकिन हालात ऐसे थे कि मिस्टर लोबो को मेरे एतबार पर एतबार नहीं आने वाला था। दूसरे, अब उसे क्रिश नहीं पाब्लो भी मांगता था, जिसने उसके साथ दगा किया था। वो सिर्फ असली क्रिश हासिल करके राजी होने वाला होता तो मेरी पेशकश होती कि वो मेरे वाले क्रिश को एग्जामिन करे या करवाए, और अगर वो जेन्युइन हो तो पायल को छोड़ दे। लेकिन मौजूदा हालात में मैं ऐसा करता तो क्रिश भी मेरे हाथ से निकल जाता, वो पायल को भी नहीं छोड़ता और उसका ये हुक्म अपनी जगह कायम रहता कि मैं पाब्लो को पकड़ के लाकर उसके हवाले करूं। विकट स्थिति थी। अभी ये बात भी खाली गैस वर्क ही था कि हितोरा में सेवियों का खून उसको धोखे से जहर खिलाकर पाब्लो ने किया था। मिस्टर लोबो ने पाब्लो को एक मिशन पर हितौरा भेजा था, जिसको अंजाम देकर वो वापस लौटा था। इसलिए सहज ही सोच लिया गया था कि सेवियों को पाब्लो ने खत्म किया था। इस बात की पुख्तगी के लिए कोई सबूत मिस्टर लोबो ने पेश नहीं किया था। ये तक नहीं कहा था कि पाब्लो ने खुद आकर बोला था कि हितौरा में उसने सेवियों को खत्म किया था। हकीकतन ये काम राय माझी का भी हो सकता था, जिसे उसने कामयाबी की दोहरी गारंटी के लिए हितौरा भेजा हो सकता था।
मेरी उस मुकम्मल सोच का लबू लुआब ये था कि अगर मैं मिस्टर लोबो का मुकाबला करना चाहता था, अगर मैं पायल की सेफ वापसी चाहता था, तो बमय क्रिश पाब्लो मेरे कब्जे में हर हाल में होना चाहिए था। धूली खेल और आगे पनौटी जाती सड़क पर मैंने तभी अपनी कार को डाला, जबकि काठमांडू में मुझे गारंटी हो गई कि कोई मेरे पीछे नहीं लगा हुआ था। निर्विघ्न मैं आगे बढ़ता रहा। मैंने भक्तपुर पार किया, नगर पीछे रह गया तो एक अप्रत्याशित समस्या सामने आई। मेरे पीछे एक जीप प्रकट हुई। मैंने उस पर निगाह डाली तो मुझे दिखाई दिया कि उसमें बावर्दी पुलिस वाले सवार थे। मैं सक पकाया, लेकिन अपने आप को तसल्ली दी कि सिर्फ आगे गुजर रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं था। जीप जब मेरी वोक्सवैगन के बिल्कुल समानांतर हो गई तो एक पुलिसिया मुझे बाजू में रोककर रुकने का इशारा करने लगा। डरते झिझकते सड़क से नीचे उतारकर मैंने कार रोकी। जीप बड़े फिल्मी अंदाज से मेरे सामने आकर तिरछी खड़ी हुई। मेरे को सबसे बड़ी चिंता गन की थी, जो कि मेरी पीठ पीछे मेरी पतलून की बेल्ट में खुसी हुई थी। मुझे मालूम नहीं था कि मुझे क्यों रोका गया था, लेकिन अगर कोई गंभीर मसला होता तो यकीनन मेरी और कार की तलाशी होती। तब गन की कोई सफाई दे पाना अपने आप में गंभीर मसला होता। लेकिन गंभीर मसला कौन सा? मैंने क्या किया था? मुझे कोई जवाब नहीं सूझा। एक सब इंस्पेक्टर जीप से उतरकर मेरे करीब पहुंचा। वो नौजवान था और बार बार अपनी बेल्ट के होलेस्टर में लगी अपनी गन को छू रहा था। मैंने बड़े निर्दोष भाव से मुस्कुराया। उसने अपलक मेरी तरफ देखा। क्या कोई गलती हुई श्रीमान? मैं बोला। यहां स्पीड लिमिट फोर्टी है, वो सख्ती से बोला। आप साठ पर जा रहे थे। ओ माय गॉड, मेरे को तो खबर ही नहीं लगी। I am sorry sir, मैं आइंदा ध्यान रखूंगा, फिर ऐसी कोताही नहीं होगी सर। ड्राइविंग लाइसेंस दिखाइए। मैंने दिखाया। उसने बारीकी से उसका मुआयना किया। मुझे बार बार देखकर उस पर छपी मेरी तस्वीर का मेरी शक्ल से मिलान किया। मिस्टर सुधीर कोहली, फिर वो बोला। Yes sir, that's my name. Passport दिखाइए। मैं इंडियन हूं, ड्राइविंग लाइसेंस पर दर्ज है। आपको पता है इंडियन को नेपाल आने के लिए पासपोर्ट की जरूरत नहीं होती।
पासपोर्ट है या नहीं है? है, लेकिन इस वक्त मेरे पास नहीं है। कहाँ है? मेरे होटल के कमरे में। कौन सा होटल? कहाँ? Blue diamond, Thamel, Kathmandu. क्या आप काठमांडू से आ रहे हैं? हाँ। ये टैक्सी है, सेल्फ ड्रिवन? हाँ, नंबर प्लेट से जाहिर है। कहाँ जा रहे हैं? धूली खेल। क्यों? पर्यटक हूं, पर्यटन पर निकला हूं, साइट सीइंग पर निकला हूं। आगे कहाँ जाएंगे? कहीं नहीं, वहां से वापस लौटूंगा। स्पीड लिमिट का ख्याल करके गाड़ी चलाइए। मेरा ड्राइविंग लाइसेंस मुझे लौटाता वो बोला, आप टूरिस्ट हैं इसलिए आपका लिहाज किया जा रहा है, वरना बड़ा जुर्माना होता, कार भी सीज कर ली जाती। ओ नो, अब जाइए। Thank you, I will be very careful regarding speed now. चैन की सांस लेते मैंने कार आगे बढ़ाई। रह रह कर मैं रियर व्यू मिरर में देखता रहा, लेकिन उन लोगों ने मेरे पीछे आने की कोशिश नहीं की। मैंने गन को और स्पेयर मैगजीन को निकालकर कार के ग्लव कंपार्टमेंट में रख दिया। वहां उसकी मौजूदगी की किसी को खबर लगती तो मैं दावा कर सकता था कि वो किराए की कार थी। मुझे नहीं पता था उसके ग्लव कंपार्टमेंट में क्या थे। वो एक्सक्यूज कमजोर थी, लेकिन ना होने से अच्छी थी। मैं धूली खेल पहुंचा। वहां तब आसमान पर बादल छाए हुए थे और गीली सड़कें बताती थी कि बारिश होकर हटी थी और किसी भी घड़ी फिर होने लग सकती थी। मैंने वहां के हर टूरिस्ट स्पॉट का, हर रेस्टोरेंट का, हर होटल का चक्कर लगाया। कोई महरून इंडिया मुझे दिखाई नहीं दी। दिखाई देने की मुझे कोई खास उम्मीद भी नहीं थी, क्योंकि नक्शे पर उनका जो हॉल्ट मार्क था वो अभी आगे था। फिर मैंने अपना सफर शुरू किया। आखिर मैं पनौटी पहुंचा। वहां हाईवे पर ही एक बार था जिसकी पार्किंग में मैरून इंडिगो खड़ी थी। वही नंबर जो मुझे होटल वैली व्यू टेकू काठमांडू के रिसेप्शन क्लर्क से हासिल हुआ था। मुझे सफर की सारी थकान उतरती महसूस हुई। मैंने कार को इंडिगो से परे पार्क किया और बार के भीतर दाखिल हुआ। दरवाजे पर से मैंने हॉल में निगाह दौड़ाई। हॉल उस घड़ी खाली था, सिवाय परली तरफ एक कोने में बैठी कटे बालों वाली एक तन्हा औरत के। मैं उसके करीब पहुंचा। वो अपने ख्यालों में इतनी मगन थी कि पता नहीं उसे मेरी आहट नहीं मिली या वो समझती थी कि उसे मालूम था कौन आया था।
Hello my dear darling Nicole D'Silva. उसके सामने एक कुर्सी पर बैठता मैं मधुर स्वर में बोला, कैसी हो बेवा के नए रोल में? उसने चौंक कर सिर उठाया। मुझे सामने बैठा पाकर उसके चेहरे का रंग उड़ गया। जवाब नहीं दिया माई हनी पॉट। मैं देता हूं ना, मेरे पीछे से आवाज आई। साथ ही जो चीज मेरी गर्दन के पृष्ठ भाग में खुबी, उसकी बाबत मुझे किसी के बताने की जरूरत नहीं थी कि गन की नाल थी। तुम, धीरज से मैं बोला, वही होना जो मैं सोच रहा हूं। मुझे क्या पता तुम क्या सोच रहे हो? मैडम का नया बंदर। अगर कोई हरकत की, मुझे पाब्लो सिक्वेरा का क्रूर स्वर सुनाई दिया तो भेजा उड़ा दूंगा। फिर तेरा क्या होगा रे पाब्लो? मेरा जो होगा वो देखने के लिए तुम तो जिंदा नहीं होगे। मैं अपनी अक्ल को कोस रहा था कि वहां पहुंचने से पहले मैं गन को ग्लव कंपार्टमेंट से निकालकर अपने काबू में करना भूल गया था। वैसे उस सिचुएशन में मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो मेरे किसी काम आती। हौसला रख यार, मैं खुशामद भरे लहजे में बोला, मैं सिर्फ बात करने के लिए यहां हूं। बात करने में कोई हर्ज होता है? यहां कैसे पहुंच गई? सामने आके बैठ तो बताऊं ना। कोई जरूरत नहीं निकोल, उठो। लेकिन बात सुनने में क्या हर्ज है? निकोल दबे स्वर में बोली। उसने तुरंत जवाब नहीं दिया। देख लिया, फिर नर्वस भाव से बोला, कहती थी कि इस रोड का किसी को ख्याल तक नहीं आएगा। ठीक कहती थी, निकोल बोली, लेकिन क्या करूं, ये आदमी कुछ जरूरत से ज्यादा ही पहुंचा हुआ निकला। उसका असाधारण आकार का हैंडबैग मेज पर पड़ा था। उसने उसे उठाकर गोद में रखा, खोलकर भीतर हाथ डाला और बैग को वापस मेज पर अपने सामने रख दिया। इधर आके बैठो, वो पाब्लो से बोली, अपनी गन को जेब में रखो वरना वेटर देख लेगा। वो ऑर्डर के साथ आता ही होगा। मैंने इसे कवर किया हुआ है। मेरी गर्दन पर से गन की नाल हटी। इधर आके बैठो। इस बार निकोल के स्वर में स्पष्ट आदेश का पुट था। उसने आदेश का पालन किया। मैंने देखा उसका दायां हाथ कोट की दाईं जेब में था। जाहिर था कि उस जेब में गन थी जिसकी मूठ पर उसका हाथ था। कितने दिलेर हो तुम दोनों, मैं बोला। परदेश में लॉलीपॉप की तरह गन हाथ में रखते हो। नहीं जानते हो कि सिर्फ पोजेशन ही गिरफ्तारी की वजह बन सकता है।
शट अप, पाब्लो डपट कर बोला। Yes boss. यहां कैसे पहुंच गए? निकोल बोली। एक नजूमी को कंसल्ट किया था, उसी ने मोटी फीस लेकर बताया कि तुम लोग यहां हो सकते थे, तो मैं दौड़ा चला आया। जब गीदड़ की मौत आती है, पाब्लो बोला, तो शहर की ओर भागता है। भाई, मैं शहर से भागा हूं, शहर से परे भागा हूं। मुहावरा तो ठीक से इस्तेमाल करो। इस आदमी को जिंदा छोड़ना ठीक नहीं, पाब्लो निकोल से बोला। चलाओ गोली। वो वेटर, निकोल हिचकिचाती सी बोली। उसे भी शूट कर देना, समझना गेहूं के साथ घुन पिसा, गवाह कौन छोड़ता है? वेरी स्मार्ट, मैं बोला, very smart indeed. Come on Nicole, shoot him. फिर क्रिश का क्या करोगे? किसी म्यूजियम को दान कर दोगे क्या? क्या बोला? निकोल तनिक खक बकाई सी बोली। तुम्हें मालूम है उसका कैश कस्टमर एक ही है, मिस्टर लोबो, उससे कैसे डील करोगी? उसने आशापूर्ण भाव से पाब्लो की तरफ देखा। ये करेगा जो मिस्टर लोबो की परछाई खुद पर पड़ना अफोर्ड नहीं कर सकता, मैंने कहा। कक क्या कहना चाहते हो? तुम लोगों की ये खिदमत मैं और सिर्फ मैं कर सकता हूं। नो, पाब्लो ने तत्काल विरोध किया। मिस्टर लोबो को यह मालूम तक नहीं है कि क्रिश तुम्हारे पास है। उसे क्या मालूम है? निकोल के मुंह से निकला। वो समझता है क्रिश मेरे पास है। तुम्हारी जानकारी के लिए उसने मुझे पांच करोड़ रुपए की पेशकश की है। पांच करोड़? वो भी इंडिया में। बारह घंटे में अगर मैं क्रिश उसके हवाले कर दूं तो इंडिया में मैं जहां कहूंगा पांच करोड़ रुपया डिलीवर हो जाएगा। निकोल के चेहरे पर ऐसे भाव आए जैसे पांच करोड़ रुपए की कल्पना मात्र से उसे रति सुख की अनुभूति हो रही हो। अब क्या कहती हो? मैंने पूछा। कुछ कहने की जरूरत नहीं, पाब्लो गुस्से में बोला। ये बकवास कर रहा है, इसकी किसी बात पर यकीन करने की जरूरत नहीं। तुम गोली चलाओ, बाकी मैं भुगत लूंगा। तुम चुप बैठो, निकोल सख्ती से बोली, मुझे सोचने दो। तुम टाल रही हो। चुप बैठो, दोबारा ना कहना पड़े। फटकार का उस पर अनोखा असर हुआ। यस my dear, वो मिमियाता सा बोला।
पाब्लो निकोल को गोली चलाने के लिए प्रोत्साहित कर रहा था, जबकि खुद भी ये काम बखूबी कर सकता था। ये बात मुझे हैरान भी कर रही थी और कदरन निश्चित भी कर रही थी। एक्सपीरियंस किलर बातों में वक्त जाया नहीं करता, वो पहले एक्ट करता है, क्योंकि बातें तो कभी भी हो सकती हैं। वो इडियट्स एक्ट करने की जगह मेरी बात सुनने को तैयार थे। अपनी सेफ्टी के मामले में ये बात मुझे काफी उम्मीद अफजा लग रही थी। तुम खामखा भाव खा रहे हो, मैं पाब्लो से संबोधित हुआ। खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने तीन। शट अप, पाब्लो गुर्राया। I mean दीवाने दो, दीवानी एक। I said shut up. अच्छा भाई, शट अप हो जाता हूं। जो bloody son of bitch Nicole के साथ सो चुका हो, वो मेरा फ्रेंड कैसे हो सकता है? ये कौन बोला? मेरे मुंह से निकला। साला कौन बोला का बच्चा। मैंने निकोल की ओर देखा। He is in love with me, Nicole बोली। टोटल फिदा है, इसलिए हसद में इसे ऐसी बातें सूझती हैं। मैंने सिर्फ इतना बोला था कि मैं क्रिश की तलाश में हितौरा में तुम्हारे होटल के कमरे में गई थी, जहां कि तुमने मुझे पकड़ लिया था। इसीलिए रम डूडल में तुम्हें मेरे साथ देख के तुम्हें बिच कह रहा था। निकोल ने हैरानी से पाब्लो की तरफ देखा। पाब्लो हड़बड़ाया। उसने बेचैनी से पहलू बदला। तुम्हें हड़का रहा है, फिर प्रत्यक्षतः लापरवाही से बोला, तुम्हें मेरे खिलाफ करने की कोशिश कर रहा है। अच्छा, हाँ, वहां ये तुम्हारे साथ था। मैं तुम दोनों के करीब भी नहीं फटका था। फिर इसे क्या मालूम मैं तुम्हारे बारे में क्या कह रहा था। दीवारों के भी कान होते हैं, मैं बोला। नॉनसेंस, वो बोला। फेलो डांसर्स के भी कान होते हैं। शट अप। मैं वापस निकोल की तरफ आकर्षित हुआ। तुम कह रही थी? हाँ, निकोल बोली, मैंने इसे बताया था कि होटल के अपने कमरे में तुमने मुझे पकड़ लिया था। इसके निगाह में पकड़ लिया का वो मतलब होता है जो इसने अभी जाहिर किया। दो में दो जोड़कर जवाब बाईस निकालने में ये माहिर है। लेकिन my dear, Pablo बोला। तत्काल वो खामोश हुआ। एक वेटर एक ट्रे उठाए वहां पहुंच रहा था। करीब आकर उसने ट्रे का सामान टेबल पर ट्रांसफर करना शुरू किया तो निकोल को टेबल पर से अपना बैग हटाना पड़ा। तुम क्या लोगे? निकोल बोली। मैंने मेज पर पड़े सामान पर निगाह डाली। कोई चीज मेरी पहचान में नहीं आई। सब नेपाली डिशेस थी। कॉफी, मैं बोला। वेटर सहमति में सिर हिलाता चला गया।
मेहमान नवाजी नहीं समझना, पाब्लो विष भरे स्वर में बोला। समझना मरने वाले की आखिरी ख्वाहिश पूरी की। धमकाना बंद करो यार, मैं बोला, और कोई मतलब की बात करो। तुमसे ऐसी कोई बात नहीं हो सकती। तो इसका मतलब मार के ही मानोगे? हाँ। वो वेटर जो अभी यहां से गया, उसकी सूरत से साफ लगता था कि वो भाप गया था कि यहां कुछ गड़बड़ थी। ये ठीक कह रहा है, निकोल बोली। अगर इसका कुछ करना है तो इसे यहां से कहीं बाहर लेकर चलना होगा। ये हमारे साथ नहीं, बिल्कुल नहीं। अरे हमेशा के लिए थोड़े ना। तो पता चलेगा, बाहर जाओ और कार को मेन रोड पर लेकर आओ। वो हिचकिचाया। ओह कम ऑन, निकोल के स्वर में फिर फटकार का पुट आया। Snap out of it. Pablo तीव्र अनिच्छा का प्रदर्शन करता अपने स्थान से उठा और भारी कदमों से चलता बाहर की ओर बढ़ा। मैंने निकोल की तरफ देखा। उसका हाथ अब हैंडबैग के भीतर होने की जगह उसकी ओट में था। मेरी सुनो, मैं उसकी ओर तनिक झुकता राजदाराना लहजे में बोला। क्या सुनूं? वो निर्विकार भाव से बोली। Two is company, three is crowd, you know. तो इससे पीछा छुड़ाओ ताकि टू is company वाली मसल चरितार्थ हो सके। और मैं क्या कह रहा हूं? ऐसे तो मैं तुम्हारे से पीछा छुड़ाने पर भी होगा। मेरी उसकी एक बात नहीं है। एग्जैक्टली, तभी तो बोला कि ऐसा तो तुम्हारे से पीछा छुड़ाने से भी होगा। अजीब मिजाज दिखा रही हो। अजीब नहीं, बिल्कुल सही, मुनासिब। भूल गए होटल में मेरे साथ कैसे पेश आए थे? कैसे पेश आया था? जैसे मुझे छूत की बीमारी थी जो छू जाने से तुम्हें भी हो सकती थी। अब बीती बातों का पीछा छोड़ो। तुम भी छोड़ो और बोलो, असल में चाहते क्या हो? मैं सस्पेंस में था कि तुम ये सवाल कब करोगी। जवाब दो, क्रिश को लेकर तुम्हारे व्यवहार से मुझे हैरानी है, उलझन है। तुमने चीनियों को उनकी रकम लौटा दी, क्यों भला? मैं खामोश रहा। क्रिश तुम्हारे पास था, रकम तुम्हें उसके बदले में मिल रही थी, कम थी तो मांग सकते थे। उस वक्त हालात ऐसे नहीं थे।
ठीक है, मैंने कबूल की तुम्हारी बात, तो फिर जो हाथ आ रहा था उसे क्यों छोड़ा? क्योंकि कुछ और थामना चाहता था। क्या? तुम्हें? बकवास, जब थाम सकते थे तब नहीं थामा, तो अब मैं कैसे तुम्हारी बात पर यकीन कर लूं? उस वक्त मैं जज्बाती हो गया था। क्या मतलब? तुम ताजी ताजी विधवा हुई थी। वो तो मैं अभी भी हूं। अभी विधवा हुए कौन से मुझे साल छह महीने हो गए हैं। तो समझ लो अब मुझे अक्ल आ गई है। नहीं समझ सकती, तुम फरेबी आदमी हो, फरेबी और फंदेबाज, फरेबी बातें करते हो। जैसा भी हूं तुम्हारे उस जमूरे से अच्छा हूं। ये वहम है तुम्हारा। पाब्लो दिल से मुझे चाहता है, मैं उसका एतबार कर सकती हूं, उस पर निर्भर कर सकती हूं। सोच लो तुम खता खाओगी। इस बात की कोई गारंटी है कि तुमसे खता नहीं खाऊंगी? मर्द सब एक जैसे होते हैं, फरेबी, दगाबाज, एक ही चीज के दीवाने। कोई निष्ठा, कोई कमिटमेंट होती है तो औरत में होती है। ये फालतू की बातें हैं जो इस वक्त करने लायक नहीं है। ये क्विक एक्शन का वक्त है, वो वापस आता ही होगा। उसके आने से पहले कुछ करो। क्या करूं? गन मुझे दो। क्या कहने? कहना मानो, सपने देखना बंद करो। और तुम भी। क्या मतलब? जो क्रिश बाजरिया पाब्लो तुम्हारे कब्जे में है वो नकली है। होना चाहिए था जो उसके मिस्टर लोबो ने सोची थी उसके मुताबिक होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। तुम्हें क्या पता? मुझे सब पता है। सेवियों के कब्जे में असली क्रिश था जो कि वो सिंगापुर से चोरी करके लाया था। मिस्टर लोबो के हुक्म पर पाब्लो ने हितोरा में अदला बदली करके नकली क्रिश सेवियों के मत्थे मट दिया था और असली खुद हथिया लिया था। उसने असली क्रिश मिस्टर लोबो को ये कहते सौंप दिया था कि वो नकली था, क्योंकि वो हितोरा में अदला बदली में नाकाम रहा था, जबकि असल में ऐसा नहीं था। तुम्हें यह सब कैसे मालूम है? खुद पाब्लो ने बताया। उसने झूठ क्यों बोला? क्योंकि वो समझता था क्रिश को तुम्हारे से वापस हथिया लेना आसान था। मिस्टर लोबो से ऐसा करना अपनी मौत को दावत देना था।
तुम यहाँ परदेसी हो, उसका खास कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे। मिस्टर लोबो उसे पाताल से भी खोज निकालवा सकता था और उसे उसके साथ की धोखाधड़ी की सजा दिला सकता था। तुम क्या हो? कुछ भी नहीं। मिस्टर लोबो को क्रॉस करना बड़े हौसले का काम था, खुदकुशी करने जैसा काम था। आई सी। मिस्टर लोबो ने क्रिश तुम्हें आगे चीनियों को देने के लिए सौंपा। आगे जो होना था पाब्लो की उम्मीद से जल्दी हो गया, इसलिए क्रिश हथियाने के लिए तुम्हारे पर हाथ डालने का उसे मौका ही नहीं मिला। इसलिए उसने चीनियों का कत्ल करके क्रिश हत्या लिया। हाँ। असली क्रिश? हाँ, जाहिर है। तो बात खत्म क्यों नहीं हो गई? चीनियों के हत्यारे की बाबत अभी भी किसी को नहीं मालूम। उस केस में पुलिस भी अभी अंधेरे में ही भटक रही है। इस लिहाज से तो बात खत्म हो जानी चाहिए थी। पाब्लो की बेवकूफी से नहीं हुई। इडियट जब भी टेंशन में होता है, अपने में हौसला पैदा करने के लिए घूंट लगा लेता है, फिर नशे में गैर जरूरी, गैर जिम्मेदाराना हरकतें करता है। अच्छा, क्या किया उसने? राय माझी को अपना रास्ता बना लिया। ओ नो, बल्कि क्रिश हत्याने के मिशन में उसे अपने साथ लेकर जाने की कोशिश की। ओ, तो क्या वो गया? गया, लेकिन पाब्लो के साथ नहीं, कहीं और ही गया। कहां? मिस्टर लोबो के पास। मिस्टर लोबो पर पाब्लो का राजफाश कर दिया। हाँ, और यूं पाब्लो ने खुद अपने डेथ वारंट पर साइन किए। वक्त रहते उसे भनक लग गई कि मिस्टर लोबो का कहर उस पर टूटने वाला था, तो तब पनाह मांगता मेरे पास पहुंचा। दो कत्ल करने के बाद। हाँ। क्रिश असली हथियार लेने के बाद। हाँ। तुम्हारे हस्बैंड की मौत का सामान भी उसने किया था क्या? वो खामोश रही। पाब्लो वो शख्स है जो गन में चांदी गोलियां भरने चलाने जैसा फैंसी नुमाइशी काम करता है, क्योंकि वो खुद फैंसी नुमाइशी शख्स है। उसने फिर जवाब नहीं दिया। सेवियो को, तुम्हारे हस्बैंड को ये बात मालूम थी। शक की सुई पाब्लो की तरफ मोड़ने के लिए ही उसकी जेब में चांदी की एक गोली मौजूद थी, जो कि पुलिस ने हितौरा में मेरे कमरे में पड़ी उसकी लाश की तलाशी में बरामद की थी। तलाशी वैसे तुमने भी ली थी, लेकिन तुमने ये काम हड़बड़ी में, जल्दबाजी में किया था, इसलिए गोली तुम्हारे हाथ नहीं लगी थी। सेवियो की जेब में मौजूद वो सिल्वर बुलेट मैसेज था, ऐलान था कि कातिल पाब्लो सिक्वेरा था।
निकोल ने बोलने के लिए मुंह खोला, वापस बंद किया। बार के प्रवेश द्वार पर से हॉर्न की आवाज आई। मैंने घूमकर दरवाजे की तरफ देखा तो मुझे महरून इंडिगो की झलक मिली। निकोल ने मेरे पर से निगाह हटाकर उधर झांकने की कोशिश नहीं की। कुछ क्षण हमारे बीच खामोशी रही। तुम्हारे इस, मैंने मेज पर पड़ी प्लेटों की तरफ इशारा किया, ऑर्डर का क्या होगा? वेस्ट जाएगा, क्योंकि उसने इल्जाम लगाती निगाह से मेरी तरफ देखा। मक्खी पड़ गई। अच्छा, मुझे मक्खी कह रही हो? क्या तुम हो मक्खी? नहीं। तो क्यों पूछते हो? क्योंकि। तभी बार का शीशे का दरवाजा खुला और पाब्लो ने भीतर कदम रखा। उसने वहीं से कोई इशारा किया। पाब्लो बहुत खतरनाक आदमी है, निकोल यूं बोली जैसे स्वतः भाषण कर रही हो। शराब की लत को काबू में रखे तो कहर ढा सकता है। नोबडी इज परफेक्ट, मैंने कहा। उठो। मैं उठकर अपने पैरों पर खड़ा हुआ। दरवाजे की तरफ चलो, पाब्लो के पास, आगे कार में। मैं दरवाजे पर पाब्लो के करीब पहुंचा। सावधानी की प्रतिमूर्ति बनी, बैग में हाथ डाले निकोल एन मेरे पीछे थी। बिल छोड़कर जा रहे हो, मैं बोला। वेटर तुम्हारी शक्लें कभी नहीं भूलेगा। बिल भागे जा रहे कस्टमर को कौन भूलता है? निकोल ने पाब्लो की तरफ देखा। पाब्लो भुन भुनाता हुआ भीतर गया, टेबल तक पहुंचा और कुछ नोट टेबल पर पड़ी एशट्रे के नीचे रख कर लौटा। निकोल के इशारे पर मैं उसके साथ बाहर कंपाउंड में कार के पास पहुंचा। तब तक पाब्लो लौट आया। उसने निकोल के लिए कार का पिछला दरवाजा खोल और मुझे आगे पैसेंजर सीट पर बैठने का इशारा किया। हम तीनों कार में सवार हो गए। पीछे बैठी निकोल ने गन से मुझे कवर कर लिया तो कार वहां से रवाना हुई। कुछ क्षण बाद कार मेन रोड पर पहुंची और आगे दौड़ने लगी। हम कहाँ जा रहे हैं? मैंने पूछा। खामोश बैठो, पाब्लो घुड़क कर बोला। फिर भी पता तो चले कि। पीछे बैठी निकोल ने गन की नाल से मेरी खोपड़ी पर दस्तक दी। मैं खामोश हो गया। मेरे लिए हालात चिंताजनक थे। मैं बाजू में बैठा शख्स हत्यारा था और मेरे पीछे बैठी औरत धन दीवानी थी। दोनों अलग अलग ही मुसीबत थे। उनका कॉम्बिनेशन मेरे लिए निहायत खतरनाक साबित हो सकता था। मेन रोड मेटल नहीं थी, जगह जगह खड्डे थे, इसलिए वहां चालीस की परमिटेड रफ्तार पकड़ना भी मुहाल था।
उस बात को कैश करने की मैं मन ही मन जुगत करने लगा। जल्दी ही एक मौका पेश हुआ। कार ने मोड़ काटा तो उसका मेरी ओर का एक पहिया एक खड्डे में जाकर पड़ा। मोड़ काटने के लिए पाब्लो ने कार की रफ्तार पहले ही कम कर दी थी। अब झटका लगा तो रिफ्लेक्स एक्शन के तौर पर उसका ब्रेक पर पांव पड़ा। मैंने हैंडल घुमाकर दरवाजे को धक्का दिया और बाहर जुस्त लगा दी। पीछे पाब्लो जोर से चिल्लाया, निकोल ने फायर किया। कलाबाजियां खाता मैं सड़क से नीचे तमाम रास्ते उगे झाड़ झंखाड़ों में जाकर गिरा। गाड़ी आगे जाकर रुकी और फिर बैक होने लगी। सिर नीचा किए शाम के झुटपुटे में मैं सरपट आगे भागा। आगे एक खाई थी। नीम अंधेरे की वजह से और झाड़ियों से घिरी होने की वजह से जो मुझे दिखाई नहीं दी। मैं धड़ाम से उसमें जाके गिरा। मेरा सिर कहीं टकराया और मेरी चेतना लुप्त हो गई। मुझे होश आया तो मैंने चौतरफा सन्नाटा पाया, अंधेरा पाया। होश आने के बावजूद मैं कितनी ही देर वैसे ही निश्चेष पड़ा रहा और कोई आहट लेने की कोशिश करता रहा। सर्वत्र सन्नाटा था। हिम्मत करके मैं उठ के अपने पैरों पर खड़ा हुआ और लंगड़ाता लड़खड़ाता मेन रोड पर पहुंचा। मेरी कार पीछे पनौटी में खड़ी थी और मैं पता नहीं उस घड़ी वहां से कितनी दूर था और अपनी उस हालत में पैदल चलकर वहां तक पहुंच सकता था या नहीं। लगता था पीछे खाई में गिरने ने ही मुझे बचाया था। उसी वजह से वो लोग अगर उन्होंने कोशिश की थी तो मुझे तलाश नहीं कर सके थे, तलाश करके शूट नहीं कर सके थे, इसलिए अपनी राह लगे थे। लेकिन कहां के लिए क्या पता। उनके रूट की बाबत वहां तक का मेरा अंदाजा ठीक निकला था। वो उसी रोड पर आगे बढ़ते तो दुमजा, सिंधुली, लाल भीती वगैरह का रास्ता अख्तियार कर सकते थे। लेकिन अपनी मौजूदा हालत में अब मुझे नहीं लगता था कि मैं उनके पीछे पड़ा रह सकता था। मेरी हालत खस्ता थी और मुझे एक लंबे आराम की फौरी जरूरत थी। दूसरे, मेरा अगला कदम जो भी होता, पहले मेरा पनौटी पहुंचना निहायत जरूरी था और मेरा जिस्मानी हालत ये थी कि हर कदम पर लगता था कि अभी गिरा, अभी गिरा। सड़क पर से वाहन गुजर रहे थे, जिनमें से कई को मैंने लिफ्ट का इशारा किया, लेकिन कोई नहीं रुका। पानी की एक मोटी बूंद टप से मेरी नाक पर आकर पड़ी। मैंने आकाश में बादल की तरफ सिर उठाया। आकाश में बादल तो पहले से थे, अब वो यूं घुमड़ रहे थे जैसे टूट के बरसने की तैयारी कर रहे हों।
कोड़ में खाज, एक मुसीबत टली नहीं थी कि दूसरी धमकने लगी थी। सुधीर कोहली की फेमस लक को सच में ही किसी कल मुहे की नजर लग गई थी। लेकिन नहीं, शायद अभी कोई कसर बाकी थी। आखिर जब मैं चलना बंद करके सड़क पर ही बैठे जाने वाला था, बल्कि लेट जाने वाला था, तो एक कार मेरे पहलू में आकर रुकी। मैंने कार के बोनट का सहारा लिया और आंधी में झूमते पेड़ की तरह हिलने लगा। सिर उठाकर मूंदती जा रही आंखों को जबरन खोलकर मैंने कार में झांका तो पाया उसमें तीन नौजवान लड़कियां सवार थी, जो कि इंडियन जान पड़ती थी। टुन है, एक जो रंगत में सांवली थी और पैसेंजर सीट पर बैठी थी, वो बोली। नो मैडम, मैंने तत्काल प्रतिवाद किया। कई दिनों से सोया नहीं हूं, इसलिए फटीक का मारा हूं। कब्र से उठकर आए हो क्या? ड्राइविंग सीट पर बैठी भूरे बालों वाली बोली। यही समझ लो, चक्कर आ गया था, खाई में गिर गया था। रो रहे हो क्या? पीछे बैठी गोल्फ कैप वाली बोली। नो मैडम, लेकिन जी यही चाह रहा है कि जार जार रोऊं। बेचारा, आप लोग इंडियन जान पड़ती हैं। हाँ है, तीनों एक साथ बोली। मैं भी इंडियन हूं, फेलो कंट्रीमैन की मदद करो। क्या मदद करें? आगे शहर तक पनौटी तक लिफ्ट दे दो, एहसान होगा। तत्काल कार का मेरी ओर का पिछला दरवाजा खुला। कृतज्ञ भाव से मैं कार में सवार हुआ। चलें, भूरे बालों वाली बोली। Yes please, thank you. Car आगे बढ़ी। वैसे आप लोग कहाँ जा रहे हैं? मैंने पूछा। काठमांडू, मेरे पहलू में बैठी गोल्फ कैप वाली ने जवाब दिया। एक फ्रेंड को दुमजा ड्रॉप करने गए थे, वहां से लौट रहे हैं। दुमजा में क्या है? क्या है का क्या मतलब? क्या कोई फेमस टूरिस्ट प्लेस है? नहीं, शांत पहाड़ी जगह है बस। जनकपुर अंचल और बागमती अंचल के बॉर्डर पर है। छोटा सा कस्बा है जिसमें कोई जिक्र के काबिल चीज है तो हेलीपैड है। हेलीपैड है? मैं संभल कर बैठा। क्या दुमजा में हेलीपैड है? हाँ भाई, इसमें हैरान होने वाली क्या बात है? कोई नहीं, मैंने तत्काल विषय बदला। नेपाल में कैसे हैं आप लोग? यहीं रहती हैं, सोल्टी में एम्प्लॉयड है। आई सी। तुम इधर कैसे? सांवली ने पीछे घूमकर मुझसे पूछा।
बैड लक ने फुटबॉल समझ के किक मारी, ऐसे। तीनों हँसी। पनौटी में रहते हो क्या? फिर ड्राइव करती बोली। रहता तो दिल्ली में हूँ, अपने कारोबार के सिलसिले में काठमांडू पहुँचा था। वहाँ से पनौटी, आगे कब्र में बैड लक की किक ने पहुंचाया। कारोबार क्या है? गोल्फ कैब वाली बोली। I am a PD. PD बोले तो मुंबई से हो क्या? कैसे जाना? उधर ही व्हाट डू यू मीन को बोले तो बोलते हैं। Nice deduction. Oh my God, कहीं पीडी का मतलब प्राइवेट डिटेक्टिव तो नहीं? हाँ वही है। How romantic, पहली बार ज़िंदा प्राइवेट डिटेक्टिव देखा है मैंने। आधा ज़िंदा, अधमरा। I meant alive in person. वैसे ही बतियाते हम पनौटी पहुँचे। तब मुझे मालूम पड़ा कि पाब्लो की कार से छलांग लगाते वक्त मैं पनौटी से कितनी दूर था। अपनी उस वक्त हालत में, जो कि अब काफ़ी सुधर गई थी, पैदल चलकर मैं पनौटी हरगिज नहीं पहुँच सकता था। मेरे निर्देश पर कार चलाते उन्होंने मुझे मेरी रेंटल वोक्सवैगन तक पहुंचाया। थैंक यू, कार से उतरता मैं बोला, thank you ladies. You sure you are okay? Sanwali ने पूछा। Sure he is okay, golf cap वाली बोली। अब हाय हाय कहाँ कर रहा है? शक्ल भी रोनी नहीं लग रही, भूरे बालों वाली बोली, रौनकी लग रही है। तकदीर ने चाहा, मैं बोला, तो काठमांडू में फिर मुलाकात होगी। सोल्टी के कैसीनो में आना, सांवली बोली, हम तीनों वहाँ होस्टेस हैं, ज़रूर होगी, बाय। बाकी दो ने भी बाय बोला। उनकी कार वहाँ से दौड़ चली। मैंने अपने कपड़े झाड़े, अपनी कार के एक शीशे में देखकर अपने बालों में कंघी फिराई और बार में दाखिल हुआ। मैं उसी मेज पर जाकर बैठा जहाँ मैं पहले फेरे में निकोल और पाब्लो के साथ बैठा था। वही वेटर मेरे करीब पहुँचा जिसने हमें पहले सर्व किया था। हमें एकाएक उठ के चल देना पड़ा था, मैं बोला, इसीलिए तुम्हें बुलाकर बिल नहीं मंगा सके थे। पेमेंट तो मिल गया था साहब, वेटर अदब से बोला। कम तो नहीं था ना? ज्यादा था साहब, थैंक यू, लेकिन ऑर्डर को तो आप लोगों ने छुआ ही नहीं था। बोला ना, एकाएक जाना पड़ा था। अभी ऑर्डर बोलो साहब। विस्की कौन कौन सी मिलती है? सब है साहब।
तीन लार्ज लेके आओ विद सोडा एंड आइस। तीन लार्ज? वो दूसरे साहब और मेम साहब वापस आ रहे हैं क्या साहब? नहीं, तीनों मेरे लिए एक साथ। हाँ, प्लीज हरी अप। वो मेरे तीन ड्रिंक्स के साथ वापस लौटा। एक को मैंने उसके गिलास मेज पर रखते ही खाली कर दिया। दूसरे को हलक में उतारने में पांच मिनट लगाए, तीसरे को दस मिनट। मेरी जान में जान आई। उस दौरान एक ही बात हथौड़ी की तरह मेरे जहन में बजती रही। दुमजा में हेलीपैड था। अब मुझे यकीनी तौर पर लगने लगा था कि उन दोनों का कहीं बॉर्डर तक ड्राइव करने का कोई इरादा नहीं था। उस रूट पर उनकी मंजिल दुमजा थी। आफत के मारे योर्स ट्रूली ने जहां पहुंचने का नाकाम नापाक इरादा उस घड़ी किया। बिल अदा करके जब मैं वहां से बाहर निकला तो लड़खड़ा कर लंगड़ा डगमगा नहीं रहा था, दृढ़ कदमों से चल रहा था और वो दृढ़ता तीन लार्ज ब्लैक लेबल की देन थी। कार में सवार होकर पहले मैंने उन लोगों के पीछे छोड़े क्रॉस मार्क नक्शे का मुआयना किया और अपना आगामी रूट समझा, निर्धारित किया। फिर मैंने नक्शे को लपेटकर ग्लव कंपार्टमेंट में डाला, एक सिगरेट सुलगाया और कार को स्टार्ट करके वहां से निकल पड़ा। हाईवे पर पहुंचकर मैंने काठमांडू से विपरीत दिशा में कार दौड़ाई। मेरी वो हरकत अंधेरे में तीर चलाने जैसी थी। मुझे इस बात ने उत्तेजित और आशान्वित किया था कि दुमजा में हेलीपैड था। सिर्फ इतने से इस बात की कोई गारंटी नहीं होती थी कि उनका लक्ष्य दुमजा था, जहां से वो हेलीकॉप्टर एंगेज करके कहीं उड़ जाना चाहते थे। लेकिन मैं भी आखिर क्या करता, जब आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता दिखाई ही नहीं दे रहा था तो उस रास्ते पर कदम डालना मेरी मजबूरी थी। उस घड़ी मैं वो भी नहीं करता तो क्या करता। इस बार गन मैंने ग्लव कंपार्टमेंट में नहीं पड़ी रहने दी। जब होश में था उसे मैं तब वहां भूल गया था। अब नशे में तो भूल जाने की और भी ज्यादा संभावना थी। मैंने गन को वहां से निकालकर अपनी पतलून की बेल्ट में खोसा और ऊपर से कोट के बटन बंद कर दिए। कोई एक घंटा मैंने निरंतर कार चलाई। फिर मुझे आगे सड़क किनारे एक पेट्रोल पंप दिखाई दिया। मैंने अपनी कार पंप पर ले जाकर रोकी। परे बैठा ऊंघता सा नेपाली उठकर खड़ा हुआ और पंप पर पहुंचा। फुल कर दे। उसने आदेश का पालन किया। मीटर पर आई रकम मैंने अपने बटुए से बरामद की, लेकिन उसे युवक को सौंपने से पहले मैं बोला, कोई महरून इंडिगो इधर से गुजरती दिखी थी क्या? गुजरती देखी हो या पेट्रोल डलवाने के लिए रुकी हो?
हवा भरवाने के लिए रुकी थी साहब, मैंने खुद हवा भरी थी। क्या कम थी हवा? पिछले बाएं पहिए में टायर बुरे हाल को पहुंचा हुआ था, शायद उस वजह से हवा जल्दी जल्दी निकलती थी। हम्म, दुमजा अभी यहां से कितनी दूर है? इस रोड पर अभी एक घंटा और लगेगा साहब। इस रोड पर क्या मतलब? एक शॉर्टकट भी है ना? अच्छा, शॉर्टकट भी है? हाँ, उससे 25-30 मिनट में पहुंच जाओगे। आई सी। लेकिन वो रोड इतनी खराब है कि कोई एक्सपर्ट ड्राइवर ही उसे पार कर सकता है। मैं हूं ना एक्सपर्ट ड्राइवर, समझाओ मुझे वो शॉर्टकट। उसने वो काम किया। मैंने उसे पेमेंट सौंपी, thank you बोला और कार आगे बढ़ाई। मैंने शॉर्टकट पर थोड़ी ही देर कार चलाई थी कि मुझे उस पर चलने के अपने फैसले पर पछतावा होने लगा। खराब सड़क को पेट्रोल पंप वाले युवक ने बहुत कम करके बयान किया था। सड़क तो वो थी ही नहीं, वो तो ऐसा रास्ता जान पड़ता था जो कि सड़क के लिए तरस रहा था। जैसे तैसे मैंने उस सड़क को पार किया तो आगे मुझे पक्की सड़क दिखाई दी, जिस पर लगे एक साइन बोर्ड के मुताबिक दुमजा वहां से सात किलोमीटर दूर था। तभी मुझे उस पर से गुजरती महरून इंडिगो दिखाई दी। मैं उत्तेजित हो उठा। मैंने कार की रफ्तार बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन वो उस सड़क पर मुमकिन नहीं था। फिर भी जल्द से जल्द पक्की सड़क पर पहुंचने की अपनी कोशिश मैंने बरकरार रखी। आखिर मैं पक्की सड़क पर पहुंचा और आगे उधर कार दौड़ाई जिधर मुझे सिर्फ धूल का एक गुबार उड़ता दिखाई दे रहा था। मैं गुबार के पीछे लगा रहा, जबकि अब ये बात संदिग्ध थी कि गुबार की ओट में महरून इंडिगो थी। थी तो वो महरून इंडिगो जिस पर निकोल और पाब्लो सवार थे। एक उम्मीद के सहारे मैं कार दौड़ाता रहा और गुबार के करीब करीब तर होता गया। उस सड़क पर इतने मोड़ थे कि हर कुछ क्षणों के बाद गुबार मेरी निगाहों से ओझल हो जाता था, लेकिन मोड़ काटते ही गनीमत थी कि फिर दिखाई देने लगता था। सड़क पर और भी ट्रैफिक था, जिसकी वजह से रात की उस घड़ी निश्चित रूप से ये कहना मुहाल था कि मैं अभी भी महरून इंडिगो के ही पीछे था। फिर सड़क का धूल भरा हिस्सा समाप्त हो गया और आगे धूल का गुबार घटता घटता गायब हो गया।
सड़क में एक खम आया, जिस पर से मैं गुजर गया तो आगे मुझे मैरून इंडिगो दिखाई दी। इसलिए दिखाई दी कि दौड़ती होने की जगह वो सड़क के किनारे खड़ी थी। पूरी ताकत से मैंने ब्रेक के पैडल को दबाया। पहियों के सड़क पर रिपटने की आवाज़ हुई, लेकिन कार ने रुकने का नाम नहीं लिया। इससे पहले कि कार आगे खड़ी, कार से टकरा जाती, मैंने स्टीयरिंग को घुमाया और मेरी कार सरल से खड़ी कार की बगल से गुजरी। मैंने रियर व्यू मिरर पर निगाह डाली तो वो दोनों मुझे सड़क पर खड़े दिखाई दिए। मेरे देखते ही देखते वो लपक कर कार की ओट में हो गए। ज़ाहिर था कि मैं उनकी पहचान में आ चुका था। तभी मेरी कार की पिछली स्क्रीन मकड़ी का जाला बन गई, जिसके बीच एक छेद प्रकट हुआ। पीछे से गोली चली थी, जो मेरी बैक स्क्रीन से आकर टकराई थी और उसके परखच्चे उड़ गए थे। मेरा पांव अभी भी ब्रेक के पैडल पर था, इसलिए कार आखिरकार रुक गई थी। गोली फिर चल सकती थी, चली, इसलिए मैं स्टीयरिंग के नीचे उकड़ू हो गया। तब तक गोलियाँ फासले से चल रही थी। अब जबकि कार खड़ी हो गई थी, वो मेरे करीब आकर मुझे शूट कर सकते थे। लिहाजा कार से किनारा करने में ही मेरा कल्याण था। मैंने हाथ बढ़ाकर पैसेंजर सीट की ओर का दरवाज़ा खोला। उकड़ू हाल में ही सरक कर उसके करीब पहुँचा और बाहर सड़क पर डाइव लगाई। एक कंधे के भार में सड़क पर जा गिरा। तभी गोली फिर चली। संभलते संभलते मेरा मुँह सड़क की धूल में रगड़ा गया। कांकता कराता मैं अपनी कार की ओट में सीधा हुआ। मैंने बेल्ट में खुसी अपनी गन निकालकर अपने हाथ में ली और सावधानी से बोनट की ओट से सिर उठाकर पीछे निगाह दौड़ाई। मैरून इंडिगो के अलावा सड़क पर मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया। सन्नाटे से लगता था जैसे वो कार को वहीं खड़ी छोड़कर कहीं खिसक गए थे। कहाँ खिसक गए हो सकते थे? मुझे कोई जगह नहीं सूझी। उनकी जानकारी में मैं हथियारबंद नहीं था, इसलिए पाब्लो बेहिचक मेरे सिर पर आकर मुझे शूट कर सकता था। बोनट पर कोहनियाँ टिकाई, दोनों हाथों में थाम कर मैंने मुस्तैदी से गन को सामने तान कर रखा। नाहक गोली चलाने से मैंने परहेज रखा, क्योंकि यूँ उनको मालूम हो जाता कि मैं हथियार बंद था। मेरी गति तब तक धीरज रखने में ही थी, जब तक कि वो मुझे सड़क पर अपनी तरफ़ बढ़ते दिखाई नहीं देते।
फिर एक फायर हुआ जो मुझे कहीं टकराता नहीं जान पड़ा, लेकिन मुझे ये भी पता नहीं चला कि फायर कहां से हुआ था। सांस रोके मैं प्रतीक्षा करता रहा। कई क्षण वैसे ही खामोशी से, सस्पेंस से गुजरे। उनकी तरफ से फायरिंग हो रही थी। इसका मतलब साफ था कि मेरे शुरुआती अनुमान के अनुसार वो कहीं खिसके नहीं थे। जैसे मैं अपनी कार की ओट में छुपा हुआ था, वैसे ही वो भी अपनी इंडिगो की ओट में छुपे हुए थे। आखिरकार उन्हीं के सब्र का पैमाना छलका। कोहली, निकोल की आवाज आई। मैंने जवाब नहीं दिया। सुधीर, फिर उसकी पहले से ऊंची आवाज आई। और कौन होगा? मैं उसके स्वर से मैच करते स्वर में बोला, और क्या तुम लोग काले चोर पर गोलियां दाग रहे हो? काला चोर ही समझा था। समझा था कोई हमें लूटने के इरादे से घेरने की कोशिश कर रहा था। सुनकर तसल्ली हुई कि उधर तुम हो, अब यहां आ जाओ। क्या कहने? तो आ रहे हो ना? पहले बताओ, गोली कौन चला रहा है, तुम या तुम्हारा जमूरा? जवाब नहीं मिला। ठीक है, ना दो जवाब, मैं वैसे ही मालूम कर लूंगा। वैसे कैसे मालूम कर लोगे? जो पहली गोली तुम लोगों ने चलाई थी वो मेरी कार की बैक स्क्रीन से टकराई थी। वो कार के भीतर कहीं गिरी होगी, मैं तलाश कर लूंगा। उससे क्या होगा? वो गोली अगर नॉर्मल लेड बुलेट हुई तो मतलब होगा तुमने चलाई, चांदी की हुई तो मतलब होगा पाब्लो ने, तुम्हारे जमूरे ने चलाई। काफी सयाने हो, यहां आ जाओ, मिलके सयानी बातें करेंगे। मैं सोचूंगा इस बारे में, सोचकर चिट्ठी लिखूंगा। जवाब में जवाब नहीं आया। गोलियों की बौछार आई। एक के बाद एक कई फायर हुए। एक गोली मेरी कार के एक टायर से टकराई और उसके बैठने की, हवा निकलने की आवाज मुझे साफ सुनाई थी। अब कुछ करना जरूरी था। उनकी मनमानी जारी रहती तो चारों पहियों का वही हाल हो सकता था और मैं वहीं फंसा रह सकता था। मैंने बोनट पर से सिर उठाया। मैंने देखा इंडिगो के दोनों अगले दरवाजे खुले थे और उकड़ू वो दोनों उसमें सवार हो रहे थे। मैंने अपनी गन का घोड़ा खींचना शुरू किया। दरवाजों की ओट की वजह से मैं जानता था कि मैं उन्हें शूट नहीं कर सकता था। शूट करना भी नहीं चाहता था, क्योंकि यूं क्रिश की बरामदी में पंगा पड़ सकता था। मैंने भी उनके टायरों को निशाना बनाया था।
तब मुझे एक नई मायूसी का सामना करना पड़ा। वो नन्ही सी गन थी, उसका रेंज इतना नहीं था कि उससे चली गोली टायरों तक पहुंच भी जाती तो उन्हें क्षतिग्रस्त भी कर पाती। तभी इंडिगो तोप से छूटे गोले की तरह वहां से भागी। वो मेरी कार के पहलू से गुजरी तो मैंने बड़ी उम्मीद से उसके टायरों को निशाना बनाया, लेकिन कोई प्रत्यक्ष नतीजा सामने नहीं आया। कार बदस्तूर सड़क पर दौड़ती रही। मेरी चलाई कोई गोली उनका कोई नुकसान नहीं कर सकी। सड़क पर आगे फिर एक मोड़ था जिसको काटने के बाद इंडिगो मेरी निगाहों से ओझल हो गई। असहाय भाव से गर्दन हिलाता मैं अपने एक बैठे पहिए वाली वोक्सवैगन के पास खड़ा रहा। उसी मुकाम पर मुझे एक घंटा फंसा रहना पड़ा, वो भी पहिए की वजह से। आम हालात में जिसे चेंज करना पांच मिनट का काम था। शॉर्टकट की जो एडवांटेज मुझे हासिल हुई थी वो अब सजा में तब्दील हो गई थी। चेंज करने के लिए जब मैंने स्टेपनी निकाली थी तो पाया था कि कार में पाना नहीं था, जिसके बिना मैं बैठे हुए पहिए के नट नहीं खोल सकता था। आते जाते वाहनों से मदद मांगने के अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं था, लेकिन कोई रुकता ही नहीं था। कोई भला मानस रुकने लगता था तो मेरी कार की टूटी बैक स्क्रीन देखकर रफ्तार बढ़ा देता था। वो टूटी स्क्रीन मेरे लिए आइंदा भी मुसीबत बन सकती थी। मुझे पुलिस द्वारा रोका जा सकता था और मुझे स्क्रीन में मौजूद गोली के छेद की सफाई देनी पड़ सकती थी। आखिर एक कार वाला मेरी फरियाद पर रुका तो पहिया चेंज करने का पांच मिनट का काम पांच मिनट में ही हुआ। मैं अपने बाकी के सफर पर आगे बढ़ा। मैं दुमजा पहुंचा। वो छोटा सा कस्बा था जिसकी तमाम सड़कों का चक्कर काटने में मुझे कोई ज्यादा टाइम नहीं लगा। महरून इंडिगो मुझे कहीं दिखाई नहीं दी। क्या वो लोग दुमजा में नहीं रुके थे? वहां से आगे गुजर गए थे? वैसा सरासर मुमकिन था, लेकिन अगर मेरा दिल गवाही दे रहा था कि दुमजा में हेलीपैड होना कोई इत्तेफाक नहीं था, उसका जरूर उनके स्कीम में कोई रोल था। मैंने हेलीपैड का पता दरियाफ्त किया और फिर वहां के लिए रवाना हुआ। तभी बारिश होने लगी, पहले मामूली, फिर मूसलाधार। उस माहौल में अनजान सड़क पर अंधेरे में कार चलाना मुसीबत को खुद न्योता देने जैसा था, लेकिन मैं मजबूर था। काठमांडू से इतना दूर पहुंच चुकने के बाद, इतनी मुसीबतें और दुश्वारियां झेल चुकने के बाद अब मैं अपने उस अभियान से किनारा नहीं कर सकता था। आंखें फाड़ फाड़ कर विंड स्क्रीन से पार सड़क को देखते मैं कार चलाता रहा।
आखिर मैं अपनी मंजिल पर पहुंचा। हेलीपैड का निज़ाम मैंने मिनिएचर एयरपोर्ट जैसा पाया। वहां प्राइवेट हेलीकॉप्टर खड़े थे जिसको कि चार्टर पर एंगेज किया जा सकता था। फ्रंट में एक दो मंजिला इमारत थी जिसके सामने बहुत बड़े यार्ड में पार्किंग थी। वहां कई कारें, मोटरसाइकिलें खड़ी थी, लेकिन मैरून इंडिगो मुझे वहां कहीं नहीं दिखाई दी। वहीं मैंने अपनी कार पार्क की। बारिश तब तक बूंदाबांदी में तब्दील हो चुकी थी। इमारत के ग्राउंड फ्लोर पर एक बड़ा जगमग हॉल था जिसमें बुकिंग काउंटर थे और रिसेप्शन लाउंज था। मैं भीतर दाखिल हुआ। एक काउंटर पर टाई लगे एक स्मार्ट युवक मौजूद था। लंबे डग बढ़ता मैं उसके करीब पहुंचा। जो किया तुमने किया, जज्बात में थर थर कांपता मैं बोला। क्या? टाई वाला युवक हड़बड़ाया। सब तुम लोगों की मिली भगत का नतीजा है। कक क्या? मेरा घर उजाड़ के तुम लोगों को क्या मिला? अरे क्या कह रहे हैं श्रीमान? तुम लोगों की मिली भगत, मिली भगत नहीं तो मदद के बिना कुछ हो ही नहीं सकता था। अरे क्या नहीं हो सकता था? कुछ कहिए भी तो सही। जैसे कि तुम्हें मालूम नहीं, मेरी बीवी मेरा घर उजाड़ के चल दी। तुमने उसके नापाक इरादों में उसकी मदद की, इसलिए मैं यहां तुम्हारे सामने खड़ा हूं। अगर मैं हकीकत भांप नहीं चुका तो यहां नहीं होता। अब मैं इतना ऊंचा बोल रहा था कि वहां उस जैसे जो और लोग मौजूद थे उनके कान भी मेरी तरफ थे। क्या नहीं किया मैंने उस औरत के लिए? ड्रामाई अंदाज में मैं चिल्लाया। खुद लुट के उसके बदन की डाली को सजाया। मेरे जिगर के खून से उसके लबों पर लाली दी। मेरी चाहतों ने उस औरत को देवी बनाकर पूजा। मेरे अरमानों ने ऊंचे सिंहासन पर बिठाकर उसकी आरती उतारी। मुझे और कोई फिल्मी गाना याद नहीं आया जिसे मैं अपने उस घड़ी के ड्रामे में इस्तेमाल कर पाता। ड्रेस देखी उसकी, सैंडलें देखी उसकी, ऑल डिजाइनर स्टफ, कानों में टॉपस हीरे के, नाक में लौंग हीरे की, गले में नेकलेस, प्लेटिनम की तार में हीरो का ब्रोच, बाएं हाथ की उंगली में अंगूठी हीरे की, सब सब मेरी वजह से। लेकिन ना शुक्रापन तो देखो, मुझे छोड़ के यार के साथ चल दी, खड़े पैर यार के साथ चल दी, और तुम लोगों ने उन दोनों की मदद की। लेकिन मैं क्या छोड़ दूंगा? पाताल तक पीछा नहीं छोड़ूंगा। लेकिन श्रीमान आप जरा, नहीं, उनका ना तुम्हारा, नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा। लेकिन तभी काउंटर के पिछवाड़े का एक दरवाजा खुला और एयरफोर्स की वर्दी जैसी पैंट, जैकेट और टाई पहने एक व्यक्ति ने बाहर कदम रखा। दृढ़ता से कदम उठाता वो मेरे करीब पहुंचा और कठोर स्वर में बोला, व्हाट्स दिस नॉनसेंस? क्यों चिल्ला रहे हैं आप? मैंने आहत भाव से उसकी तरफ देखा। मरे को सब मारते हैं, फिर मैं बोला, सताए को सब सताते हैं, कोई हमदर्द नहीं उसका इस दुनिया में। बात क्या है? इससे पूछो। मैंने इल्जाम लगाती उंगली टाई वाले की तरफ उठाई। मेरी बीवी अपने यार के साथ भाग गई और ये, मैंने खंजर की तरह उंगली उसकी तरफ भोंकी। वो पायलट है जो हेलीकॉप्टर पर उन्हें कहीं पहुंचा कर आया। नॉनसेंस, जैकेट वाला बोला, ये पायलट नहीं, काउंटर क्लर्क है। क्या? जी हाँ, क्लर्क है ये। तो फिर जो किया तुमने किया, तुम तो पायलट हो ना। प्रॉब्लम क्या है आपकी? लो, जिसकी वजह से प्रॉब्लम है वही पूछता है प्रॉब्लम क्या है। ठीक से बोलिए वरना। वरना क्या? वरना मुझे पुलिस को कॉल करना होगा। और लो, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। आखिरी बार पूछ रहा हूं, क्या प्रॉब्लम है आपकी? कई बार बोल चुका हूं। ठीक है, फिर बोलता हूं। मेरी बीवी एक चिकने गोवानी छोकरे के साथ भाग गई है। अभी आधा घंटा पहले, बड़ी हद पौना घंटा पहले, यहां से कोई हेलीकॉप्टर पर उन्हें कहीं पहुंचा के आया। मैं मांग करता हूं कि मुझे बताया जाए उन्हें कहां पहुंचाया गया है। आपकी मांग गलत है, नाजायज है, बल्कि वाहियात है। पिछले पांच घंटे से यहां से कोई हेलीकॉप्टर नहीं उड़ा। क्या कोई बीवी आपकी या किसी और की हेलीकॉप्टर पर सवार होकर यहां से नहीं गई? मैंने मुंह बाएं उसकी तरफ देखा। आर यू श्योर? मैंने पूछा। श्योर, I am sure. जैसा आज का मौसम है उसमें नाइट टाइम में हेलीकॉप्टर फ्लाइट्स परमिटेड नहीं है। मेरे मुंह से लंबी ओह निकली। विवाहित स्त्री का ऐसे किसी के साथ जाना अपराध है। आप अपनी पत्नी का और उसके बॉयफ्रेंड का हुलिया बयान कीजिए। मैं आपको यकीन दिलाता हूं उन्हें यहां से हेलीकॉप्टर चार्टर नहीं करने दिया जाएगा। Yes, that will be fine. अब तो राजी है ना? जी हाँ, thank you, thank you very much sir. वो घूमा और लंबे डग भरता वापस उस दरवाजे के पीछे गायब हो गया जिसमें से निकला था।
पीछे मैंने क्लर्क को नामों समेत दोनों के हुलिये लिखवाए और सिर से पांव तक thank you बना वहां से रुखसत हुआ। अब यह निश्चित हो गया था कि फ्लाइट का वो रूट उन दोनों को उपलब्ध नहीं होने वाला था। मैं वापस कस्बे में लौटा। वहां जो किसी काबिल होटल था उसका नाम हिमालयन क्वीन था। मैंने अपनी कार को उसके पिछवाड़े में खड़ा किया और उसके बार कम रेस्टोरेंट में पहुंचा। वहां मैंने विस्की के दो पैक पिए और फिश फिंगर्स खाई। मैं अपने तीसरे और आखिरी पैक का आनंद उठा रहा था, जबकि एकाएक मुझे एक बात सूझी। गोलियां मैंने भी चलाई थी, बावजूद इसके कि मेरी गन का रेंज कम था। उनकी कार को कोई छोटा मोटा पहुंचा हो सकता था जिसको दुरुस्त करना जरूरी होता। मैंने वेटर को बुलाया। आसपास क्या कोई कार रिपेयर शॉप है? मैंने पूछा। पिछली सड़क पर उसके सिरे पर वो अदब से बोला। और कोई? उसने इंकार में सिर हिलाया। हम्म, वो पिछली सड़क वाला क्या इस वक्त खुला होगा? उसका सिर सहमति में हिला। मैंने बिल चुकता किया और वहां से बाहर निकला। पिछली सड़क के सिरे पर जो ऑटो वर्कशॉप थी उसके भीतर मेहरून इंडिगो खड़ी थी। मैं भीतर पहुंचा। भीतर एक बेंच पर एक अधेड़ा अवस्था का नेपाली बैठा सिगरेट पी रहा था। मैं इंडिगो के करीब पहुंचा और चारों तरफ से उसका मुआयना करने लगा। उसने सिगरेट फेंका और बेंच से उठकर मेरे करीब पहुंचा। ये कार, मैं बोला, मालिकान कहाँ है इसके? माली, वो बोला, कान? मालिक, ऑनर, जो इस कार को यहां लाए, एक औरत और एक मर्द। अब आई बात समझ में? हाँ। तो जवाब दो। कार छोड़ के गए, रिपेयर हो जाएगी तो लेने आएंगे। कब? दो दिन बाद। रिपेयर का इतना लंबा काम है क्या? हाँ। क्या क्या काम है? बॉडी में छेद है, वेल्ड करके बंद करने हैं, फिर घिसकर स्प्रे पेंट करना है। छेद कैसे हो गए? यहां तक कि सड़क खराब है, गाड़ी जरा रफ्तार पकड़े तो सड़क से उखड़े पत्थर उड़ने लगते हैं और इतनी फोर्स बॉडी से टकराते हैं कि छेद हो जाता है। कमाल है। आप कौन हैं? उनका साथी। वो लोग मेरे रिश्तेदार हैं। मैं रास्ते में बिछुड़ गया था, दुमजा लेट पहुंचा। अब कहां मिलेंगे वो? कहां मिलेंगे? अरे भाई, मुसाफिर हैं, किसी होटल में ही होंगे, जिसकी बाबत तुम्हें तो जरूर बताया होगा। नाम बोलो। नाम बोलूं? हाँ भाई, होटल का जिसमें वो ठहरे हुए हैं।
मुझे नहीं मालूम। क्या उन्होंने नहीं बताया? नहीं। तुमने पूछा होता। क्या ज़रूरत थी? क्या ज़रूरत थी? अगर वो ना लौटे तो? उसने उस बात पर विचार किया। ये कार टैक्सी है, फिर बोला, self driven taxi, car rental service का नाम पता, टेलीफोन नंबर सब इसमें मौजूद है। मैं उनको फोन करूंगा, वही अपनी टैक्सी क्लेम करने आएंगे तो मेरा बिल भरेंगे। ओ, लेकिन वो नौबत नहीं आएगी। क्या बोला? वही लोग लौट के आएंगे। तुम तो बहुत यकीन से कह रहे हो। जी हाँ, उनका सामान जो पड़ा है टैक्सी में। ओ, तब मैंने पीछे जाके डिक्की का ढक्कन उठाया। भीतर दो सूटकेस पड़े थे, लेकिन मुझे निश्चित रूप से मालूम था कि कुल सामान तीन सूटकेस और एक बैग था। पीछे छूटा जो सामान मुझे अपने सामने दिखाई दे रहा था, उसमें कोई कीमती आइटम, ना कैश ना क्रिश मौजूद नहीं हो सकती थी। दोनों में से इतना मूर्ख कोई नहीं था कि क्रिश, खास तौर से क्रिश पीछे छोड़ जाते। सामान और भी था, मैं बोला। हाँ, वो बोला, एक सूटकेस और एक बैग वो ले गए। ओह, तो तुम्हें नहीं मालूम वो दुमजा में कहां ठहरे हुए थे? उसने इंकार में सिर हिलाया। ओके, thank you. मैं वहां से बाहर निकला। मुझे नहीं लगता था कि वो लोग वहां लौट के आने वाले थे। पीछे छूटे सूटकेसों में या तो कोई सामान था ही नहीं, था तो गैर जरूरी था जिसको फेंकना वो अफोर्ड कर सकते थे। इस लिहाज से उनका दुमजा में मौजूद होना भी जरूरी नहीं था। था तो मैं घर घर गली गली धक्के खाते उन्हें तलाश करता फिर सकता था और बेवकूफ बन सकता था, या वही धक्के मैं काठमांडू लौट के खा सकता था और तब तक खाता रह सकता था जब तक कि मुझे पायल की खबर नहीं लग जाती और मिस्टर लोबो और राय माझी को शूट करने का मौका नहीं मिल जाता। तब मैंने अपनी बाबत यही फैसला किया कि अनिद्रा और बेआरामी से पैदा हुई फटीक से मेरा दिमाग खराब हो गया था। मैं वापस हिमालयन क्वीन पहुंचा। रिसेप्शन पर एक नौजवान युवती मौजूद थी जिसको मैंने अपना परिचय inspector Kohli from Delhi police India के तौर पर दिया और कहा कि नेपाल पुलिस और दिल्ली पुलिस एक जॉइंट वेंचर पर काम कर रहे थे, जिसके अंतर्गत काठमांडू में मेरा काउंटर पार्ट इंस्पेक्टर तारानाथ विसुराल था, जिससे फोन पर तुरंत वॉर फुटिंग पर मेरी बात कराई जाए।
कॉल के चार्जेस कौन देगा? वो अनिश्चित भाव से बोली। मैं दूंगा, मैं बोला। फिर क्या बात है, आप उधर जाके बैठिए, कॉल लगते ही मैं आपको खबर करूंगी। Thank you. Call पंद्रह मिनट में लगी, क्योंकि रिसेप्शनिस्ट युवती ने बताया इंस्पेक्टर विसुराल को तलाश कराया जाना पड़ा था। मैंने रिसीवर कान से लगाया। मेरे मुंह खोल पाने से भी पहले मेरे कान में इंस्पेक्टर विसुराल की आवाज पड़ी, जहां हो वहीं रहना, हिलना नहीं, बहुत जल्दी वहां तुम्हें कोई पिक करने पहुंचेगा। कैसे जाना लाइन पर मैं था? भगवान पशुपतिनाथ ने जनवाया। अंदर से आवाज आई, कमाल है, दुमजा कैसे पहुंच गए? क्यों पहुंच गए? क्यों क्या मतलब? आपने खुद अपनी जुबानी मुझे इजाजत दी थी कि मेरे इंडिया खिसक जाने पर पाबंदी थी, नेपाल में कहीं भी जा सकता था। तब तक जब तक कि मेरा तुम्हें जेल में डालने का मन ना बन जाए। ठीक है, तब तक ही सही। अब मन बन गया है, तुम्हारी नाजायज हरकतें बढ़ती जा रही हैं, अब तुम्हारी गिरफ्तारी को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। क्यों, अब क्या हुआ? सेंट्रो मिल गई है। कौन सी सेंट्रो? तुम्हें मालूम है कौन सी सेंट्रो? नीली सेंट्रो, हत प्राण सेवियो डिसिल्वा की परचेज सेंट्रो, जिसे तुमने हितौरा पुलिस स्टेशन से चुराकर गैरंग के करीब की खंडर इमारत में छुपाया था। ओह, उम्मीद तो नहीं होगी ना कि हमें उस जगह की खबर लग जाएगी? आपको खबर कैसे लगी? इत्तेफाक से कोई उधर भटक गया जिसने कार को वहां खड़ी देखा, उसने पुलिस को खबर कर दी। मैं नेपाल के नागरिकों की जागरूकता की और नेपाल पुलिस की चुस्ती फुर्ती और मुस्तैदी की दाद देता हूं। देना, जितनी मर्जी देना, जेल में बैठ के आराम से देना। इंस्पेक्टर साहब, इतना कुछ कहना सूझा, ये पूछना नहीं सूझा कि मैंने कॉल क्यों की। आपका खादिम जेल में बंद होने के लिए मरा जा रहा था, इसलिए तो नहीं की होगी। कुछ क्षण खामोशी रही। हेलो, मैं बोला, लाइन पर हो ना? अच्छा बताओ क्यों की? वो बोला, इस इलाके में जहां की इस घड़ी मैं हूं, मुझे एक आदमी की तलाश है और उस तलाश में आप चाहें तो मेरी मदद कर सकते हैं। कौन आदमी? जो हर गुंडी खोल सकता है, हर पेच ढीला कर सकता है, आपके हर जवाब के तलबगार सवाल का जवाब दे सकता है।
स्टोरी है, मैं स्टोरी सुनूंगा, लेकिन तुम जेल की सलाखों के पीछे मौजूद होगे। अगर आप मेरी मदद नहीं करना चाहते तो एहसान करो। क्या? मुझे कुछ घंटों की मोहलत और दे दो। कुछ घंटों में मैं या तो असली मुजरिम को आपके सामने हाजिर कर दूंगा या जेल की सलाखों के पीछे बंद होने के लिए हाजिर हो जाऊंगा। मैं सोचूंगा इस बारे में। एक घंटे बाद फिर फोन करना। ना किया तो तो क्या? बर्बाद कर दूंगा। याद करोगे कभी नेपाली पुलिस से वास्ता पड़ा था। मैंने फोन बंद कर दिया। बार में जाकर मैंने ब्लैक लेबल का एक लार्ज बैग हलक से नीचे उतारा और सिगरेट सुलगाता बाहर को बढ़ा। लॉबी से गुजरता मैं बाहर मेन रोड की ओर बढ़ रहा था, जबकि मुझे बाहर एक चौंका देने वाला नजारा दिखाई दिया। पार्किंग में एक मोटरसाइकिल पर एक हेलमेटधारी युवक सवार था। उसके करीब वैसे ही हेलमेट पहने एक युवती खड़ी थी। युवक ने मोटरसाइकिल को स्टार्ट किया तो युवती ने उसे एक सूटकेस थमाया, जिसे युवक ने टंकी पर हैंडल की दोनों मूठों के बीच रख लिया। युवती जब पीछे बैठी तो मैंने वो एक बैग संभाली थी। किसी कार की हेडलाइट्स चमकी और मोटरसाइकिल पर पड़ी। निकोल, पाब्लो, साफ जाहिर हो रहा था कि वो दोनों वहां पहुंचे थे और मोटरसाइकिल से उतरे ही थे कि उन्हें पार्किंग में खड़ी मेरी कार दिखाई दे गई थी और उन्होंने वहां से कूच कर जाने में ही अपना कल्याण समझा था। मोटरसाइकिल पार्किंग से बाहर निकली और सड़क पर दौड़ चली। मैंने सिगरेट फेंका, लॉबी से निकला और बगुले की तरह अपनी कार की ओर लपका। फुर्ती से मैं कार में सवार हुआ और उसे पार्किंग से निकालकर मैंने मोटरसाइकिल के पीछे सड़क पर दौड़ाया। अंधेरे में सड़क पर आगे कहीं मोटरसाइकिल होने की खबर मुझे उसके शक्तिशाली इंजन के आवाज से लग रही थी, या फिर हेलमेटों पर लगा फ्लोरोसेंट टेप मेरी हेडलाइट्स की रोशनी में चमक रहा था, इससे उसकी खबर लग रही थी। पाब्लो बिलाशक दक्ष ड्राइवर था। वो ऐसी रफ्तार से मोटरसाइकिल दौड़ा रहा था कि मुझे अंदेशा था कि मैं उससे पिछड़ सकता था। पता नहीं उन लोगों को खबर थी या नहीं कि वही कार उनके पीछे लगी हुई थी जिसको पार्किंग में खड़ा देखकर उन्होंने वहां से पलायन किया था। बेखबर तो वो नहीं हो सकते थे। ड्राइवर हो भी सकता था तो पैसेंजर नहीं हो सकता था। लेकिन हाई बीम पर जलती कार की हेडलाइट्स की वजह से मुझे यकीन था कि न कार उनकी पहचान में आ सकती थी और न ड्राइवर।
एक बार मोटरसाइकिल के आगे कोई व्यवधान आया, जिसकी वजह से ड्राइवर ने जोर से ब्रेक लगाई। नतीजतन मोटरसाइकिल और कार के बीच का फासला बहुत घट गया। तब मुझे घूम के पीछे देखती निकोल के नेत्र फैलते साफ दिखाई दिए। उसने पाब्लो की पीठ पर झुककर उसके कान में कुछ कहा तो मोटरसाइकिल फिर तोप से छूटे गोले की तरह सड़क पर भाग चली। इस बार मोटरसाइकिल आत्मघाती स्पीड से सड़क पर भागी और फिर उसके और मेरे बीच का फासला बढ़ने लगा। रफ्तार में मोटरसाइकिल से मुकाबला करने के लिए मैंने एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ाया तो कार मुझे कंट्रोल से बाहर निकलती महसूस हुई। मैंने गन निकालकर हाथ में ले ली। अब मैं मौका लगते ही किसी न किसी को शूट करने के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ था। तभी कार का पहिया कहीं खड्डे में पड़ा। स्टीयरिंग पर से मेरे हाथ उखड़े। गन निकलकर छत से जाकर टकराई और कार के फर्श पर कहीं जाकर गिरी। बड़ी मुश्किल से मैंने स्टीयरिंग को वापस अपने काबू में किया। सड़क तब तक आबादी से बाहर निकल आई थी और आगे आगे उसकी हालत खस्ता थी, जिस पर कि मोटरसाइकिल तो फिर भी रफ्तार से चल सकती थी, लेकिन कार नहीं चल सकती थी। फिर आगे मोटरसाइकिल मुझे मेन रोड छोड़कर एक कच्ची सड़क पर उतरती दिखाई दी। मैं उस सड़क पर पहुंचा तो हिचकिचाते हुए मैंने कार को उस पर डाला। उस कच्ची सड़क पर कार का कोई पहिया कहीं भी फंस सकता था और मैं भी वहीं फंसा रह सकता था। मोटरसाइकिल फंसती भी तो दो जनों के लिए उसे धकेल कर निकालना आसान था। सड़क कच्ची होने की वजह से मेरे सामने मोटरसाइकिल का उड़ाया धूल ऊंचा गुबार उड़ रहा था, जिसके पार झांक पाना बहुत ही मुश्किल था। एकाएक वो गुब्बार मुझे घटता महसूस हुआ। वजह मेरी समझ में नहीं आई। मैं गुब्बार से पार निकल गया तो वजह पेश हुई। गुब्बार मोटरसाइकिल के दौड़ते पहियों के बन रहा था। मोटरसाइकिल ने दौड़ना बंद कर दिया हुआ था, इसलिए गुब्बार का वजूद भी घटता घटता खत्म हो गया था। अब कार की हेडलाइट्स की रोशनी में मुझे बीच सड़क पर कार की ओर मुंह किए मजबूती से दोनों हाथों से गन थाम कर कार की तरफ ताने निकोल खड़ी दिखाई दी। उसके पीछे मोटरसाइकिल एक तरफ लुढ़की पड़ी थी। उसका पिछला पहिया तब भी हवा में घूम रहा था और उसके पहलू में छिन भिन सा पाब्लो पड़ा हुआ था। मेरी अक्ल ने मुझे सुझाया कि इससे पहले कि वो गोली चला पाती, मुझे कार उस पर चढ़ा देनी चाहिए थी, लेकिन औरत के साथ यूं पेश आने की मेरे दिल ने गवाही नहीं दी। मेरी गन कार में पता नहीं कहां गिरी थी। उस पर मेरी पहुंच बन जाती तो मुकाबला बराबरी का होता।
मैंने कार रोकी और इग्निशन ऑफ किया। बाहर निकल आओ, वो उच्च स्वर में बोली। हाथ सिर से ऊपर, कोई हेल हुज्जत की तो गोली चला दूंगी। पाब्लो आउट ऑफ क्वेश्चन था। मैं समझता था उसे अकेली को मैं हैंडल कर सकता था। मैं दोनों हाथ कंधों से ऊपर उठाए कार से बाहर निकला। गन थामे उसकी बाहें तन गई। मैं एक एक कदम मजबूती से रखता उसकी तरफ बढ़ा। उसके जबड़े भिंच गए। उसने जल्दी से गर्दन घुमाकर एक निगाह पाब्लो पर डाली और वापस मेरी तरफ देखा। वहीं रुक जाओ, वो सख्ती से बोली, और आगे नहीं बढ़ना। मैं थमक कर खड़ा हो गया। तुम्हारी गन कहाँ है? कार में कहीं गिरी पड़ी है, मैंने जवाब दिया। मेरे से परे परे चलती वो कार की परली तरफ पहुंची। उसने उधर का एक दरवाजा खोला और सावधानी से भीतर निगाह दौड़ाई। निगाह यकीनन उसकी तीखी थी। उसे गन दिखाई दे गई, जो कि उसने काबू में कर ली। उसने कार की हाई बीम को ऑफ कर दिया, लेकिन पार्किंग लाइट्स जलती रहने दी। फिर वो वापस लौटी। अब उसके दोनों हाथों में गन थी। एकाएक उसने मेरी गन को, जो कि वास्तव में उसी की थी, दूर अंधेरी झाड़ियों में उछाल दिया। ये क्या किया? मेरे मुंह से स्वयंमेव ही निकल गया। जो किया ठीक किया, वो सख्ती से बोली। अब बोलो, क्या मर्जी है तुम्हारी? कैसी मर्जी? मेरी राह चलने की मर्जी। पहले भी बोला, मेरा साथ दो, मेरे रहबर मरो, दोनों माला माल हो जाएंगे। लेकिन तुम हो कि सुनते ही नहीं हो। बोलो, क्या कहते हो? मैं खामोश रहा। मेरा साथ दो, मेरे साथ चलो। एक आदमी हमें सिंधुली में मिलेगा जो कि क्रिश के डील में हमारी मदद करेगा और हमें इंडिया में इंडियन करेंसी में पेमेंट की गारंटी करेगा। अच्छा, और जमूरे का क्या होगा? जो मर्जी हो, मुझे क्या। ऐसा क्या? हाँ, वो जब तक मेरे काम का था था, अब किस काम का? ऐसा क्या? हाँ, कोई जानलेवा एक्सीडेंट नहीं हुआ था, बस मोटरसाइकिल स्लिप कर गई थी। कोई बड़ी बात हुई होती, ये मर गया होता, तो क्या मैं अपने पैरों पर खड़ी होती? ठीक, मर गया होता तो तुम ही कहती, तुम्हारे पर मरता था, आखिर यही होना था। मजाक मत करो, ये मजाक का वक्त नहीं है।
तुम्हारे हस्बैंड को जहर इसने दिया था ना? हाँ। और चीनियों को इसी ने मारा था। क्या तुम्हारी खातिर? जाहिर तो यही करता था, लेकिन असलियत कुछ और थी। क्या? होमिसिडल मैनियक है, खून करके आनंदित होता है, शौक के लिए खून करता है, इसलिए अपने ट्रेडमार्क के तौर पर खास तौर से बनवाई गई चांदी की गोलियां इस्तेमाल करता है। मैं तुम्हारा साथ दूं तो इसका पत्ता कट, इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं होगा। एग्जैक्टली। तुम मेरी खातिर इसे दरकिनार करने को तैयार हो क्या? हाँ, ये बड़ा सुरमा बनता है, लेकिन अंदर से पिलपिल ही है, जैसे कि सेवियो था। मैं मजबूत मर्द पसंद करती हूँ। अच्छा, जो कि मैं हूँ। उम्मीद तो है कि हो। बस उम्मीद है, यकीन है। इस वक्त अपने यकीन पर भरोसा करने के अलावा कोई चारा नहीं। ठहर जा। निकोल ने चिहुंक कर पीछे देखा। मेरी निगाह भी उधर उठी। पता नहीं कब पाब्लो को होश आ गया था। वो मुझे उकड़ू दिखाई दिया। उसके हाथ में सूटकेस था और वो उठ के सीधा होने की कोशिश कर रहा था। ब्लडी बिच, वो चीखा। Lousy to bit fucking bitch. साली कल तक मेरी तारीफ में कसीदे पढ़ती थी, अब कहती है मेरा पत्ता कट। मुझे अंदर से पिलपिल बताती है। तब पिलपिल नहीं लगता था जब बेड में मेरे साथ। शट अप, निकोल चिल्लाई। साली झूठी मक्कार, डबल गेम खेलती है। ये साला चालाक हरामी ज्यादा भाग गया तो बोलती है मेरा पत्ता कट। तो शुरू से ही इससे फिट है, जब से इससे मिली है तभी से इस पर लट्टू है। पाब्लो, ठीक है, भाड़ में जाओ तुम दोनों, मरो, जान छिड़को एक दूसरे पर। अब वो सीधा खड़ा था और सूटकेस को उसने अपनी छाती के साथ दबोचा हुआ था। अब इससे उसने सूटकेस को और जोर से भींचा। तेरा कोई मतलब नहीं साली छिनाल। वो कदम कदम पीछे हटने लगा। पाब्लो रुक जाओ। गुड बाय मदाम माताहारी। वो एकाएक घूमा और हवा से बातें करता दौड़ता अंधकार में कहीं विलीन हो गया। रोको उसे, निकोल मुझ पर बरसी। कौन? मैंने नकली हड़बड़ाहट जाहिर की। क्या मैं?
Don't act smart damn you, उसके पीछे जाओ। काहे को? मेरा क्या ले गया वो? ओह डैम। फिर वो घूमी और खुद उसके पीछे भागी। रुक जाओ, मैं चिल्लाया, मूर्ख नहीं बनो, उसके पीछे भागने का कोई फायदा नहीं। जहां जाता है जाने दो उसे। जो क्रिश उसके पास है वो नकली है और उसे इस बात की खबर है। वो तुम्हारा दीवाना है, भागकर कहाँ जाएगा, घूम फिरकर फिर तुम्हारे पास ही आएगा। लेकिन वो नहीं रुकी। मजबूरन मैं उसके पीछे भागा। आगे मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन उन दोनों के जमीन पर धम धम पड़ते कदमों की आहट मुझे साफ सुनाई दे रही थी। फिर एक फायर की आवाज हुई, भाग नहीं, रुक जा। फिर निकोल की चिल्लाती आवाज आई, रुक जा इडियट, क्रिश मेरे को दे। फिर एकाएक ऐसी आवाजें आने लगी जैसे आगे कहीं दो जनों में हाथापाई हो रही हो। साली, पाब्लो की आवाज आई, जो तू चाहती है वो तुझे कभी नहीं मिलेगा। अब तो उसके सपने ही देखेगी ता जिंदगी। गोली फिर चली। फिर वो दोनों मुझे अपने ऐन सामने दिखाई दिए। मैं ठिठका। पाब्लो जमीन पर गिर पड़ा और निकोल उसके सिर पर खड़ी थी। मेरे देखते उसने पाब्लो के निश्चेत शरीर में दो गोलियां और दाग दी। मैंने करीब जाकर जोर से उसे धक्का दिया। वो धड़ाम से जमीन पर गिरी। मैं ऐसा नहीं करना चाहता था, लेकिन फिर भी मैंने अपने पांव की एक भरपूर ठोकर उसकी पसलियों में जमाई। उसके मुंह से यूं सिसकारी निकली जैसे गैस में से हवा निकली हो। फिर वो बिल्कुल निश्चेष्ट हो गई। मैं वो बिल्कुल निश्चेष्ट हो गई। जिसके शरीर में इतनी गोलियां दाखिल हुई हो उसका मुआयना बेकार था, लेकिन फिर भी मैंने किया। ये देखकर मुझे सख्त हैरानी हुई कि वो जिंदा था। उसकी सांस धौंकने की तरह चल रही थी, लेकिन चल रही थी और आंखों की पुतलियां मुतवातर कटोरियों में फिर रही थी। माय डाइंग डिक्लेरेशन, वो बड़ी मुश्किल से बोल पाया, मरने से पहले मेरा इकबालिया बयान। ऐसा बयान पुलिस के या मैजिस्ट्रेट के सामने दिया जाए तो किसी काम का होता है, मैं बोला। गवाह भी सुने तो काम का होता है। सुनो, बतौर गवाह सुनो। ओके, मैं मर रहा हूं, मरने से पहले मेरा कुछ कहना जरूरी है। भूमिका नहीं बांधो, टाइम जाया नहीं करो, जो कहना है कहो। मैं पापी हूं, जन्म से ऐसा हूं, मैंने बहुत पाप किए हैं, जैसे मर्डर। नो, नेवर। मरने से पहले आदमी हमेशा सच बोलता है। जब जो कह रहे हो उसको इकबालिया बयान कह रहे हो तो।
फिर figure of speech dying dying declaration को बोला, ठीक है, सच तो बोलना चाहते हो ना? आ, हाँ। क्या तुम्हारे पास जो क्रिश है वो असली है? मैं बताता हूँ, सब सब बताता हूँ। प्राण निकलने से पहले वो कितनी ही देर बोला, जा मेरे भाई, मैं उठता हुआ बोला, तेरा खुदा तेरा इंसाफ करेगा। मैं कार वापस ड्राइव कर रहा था। पैसेंजर सीट पर निकोल मौजूद थी। जब उसे होश आया था तो उसने खुद को वहां पैसेंजर सीट पर बैठे पाया था, लेकिन आजाद नहीं, सफर के हमराही की तरह नहीं, बंदी की तरह सीट बेल्ट के अंदर थी। वो हिल डुल सकती थी, हाथ हिला सकती थी, लेकिन खुद को आजाद नहीं कर सकती थी। उसकी टांगें टखनों के पास उसके स्कार्फ से जकड़ी हुई थी। सूटकेस अगली पिछली दोनों सीटों के बीच में कार के फर्श पर मौजूद था। होश में आने के बाद वो भड़क चुकी थी, कड़क थी। अपनी उस हालत में जो कहर बरपा सकती थी बरपा चुकी थी और अब शांत थी और आहत दिखाने की कोशिश कर रही थी। एक लंबा अरसा खामोशी में कटा, फिर वो सिसकने लगी। मैंने गर्दन घुमाकर देखा तो पाया उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। तत्काल मैंने सामने देखा और ड्राइविंग की तरफ तवज्जो दी। क्यों तुम मेरे साथ ऐसे पेश आ रहे हो? वो कातर स्वर में बोली। कैसे पेश आ रहा हूं? बिना सड़क पर से निगाह हटाए मैं बोला। क्या तुम्हें नहीं मालूम? नहीं मालूम। इतना तो बता दो हम कहां जा रहे हैं? काठमांडू। वापस वहीं। तो और कहां? वहां क्या करोगे? मैंने उत्तर नहीं दिया। वहां मैंने इच्छा या अनिच्छा से इंस्पेक्टर तारानाथ विसुराल के हवाले होना था। उसके साथ मेरा जो भी हश्र होता वो उसकी मर्जी और मिजाज पर निर्भर होता। लेकिन उसके रूबरू होने से पहले पायल को रिहा करने के लिए मैंने मिस्टर लोबो से दो चार होना था। कैसे होना था ये तो मेरा ईश्वर ही जानता था। कार खामोशी से दौड़ती रही। हम दुमजा पहुंचने वाले थे जबकि वो एकाएक बोली, मेरे को टॉयलेट जाने का है। मैं खामोश रहा। अरे सुन रहे हो ना? वो झल्लाई। क्या? I have to take a pee.
गो अहेड। यहीं कार में? हाँ। पागल हुए हो? मैं खामोश रहा। कहीं गाड़ी रोको। मैंने कार को एक चौड़े तने पेड़ के करीब रोका और हेडलाइट्स और इग्निशन को ऑफ किया। मैं कार से निकला और पैसेंजर साइड में पहुंचा। मैंने उसे बंधन मुक्त किया। एक हाथ में पाब्लो वाली गन थामे और दूसरे हाथ में उसकी बांह पकड़कर उसे कार से बाहर निकाला और पेड़ की तरफ चलाया। हम पेड़ के पीछे पहुंचे तो मैं बोला, गो अहेड। क्या? जो करना है करो। क्या? अरे तुम तो टलो। ये नहीं हो सकता। कम से कम पेट तो फेरो। मुझे तुम्हारा कोई भरोसा नहीं, तुम पेट फेरो। लेकिन कोई बेजा हरकत की, कोई होशियारी दिखाने की कोशिश की तो गोली। तुम आदमी हो कि क्या हो? क्या हूं? चॉइस दी ना तुमने, मैंने ली। तौबा, ऐसी बेलिहाजी, तुम्हें मेरा कोई लिहाज नहीं। क्यों होना चाहिए? उससे जवाब देते नहीं बना। लिहाज से लिहाज होता है। हितौरा में जो हुआ वो भूल गए क्या? हाँ, लेकिन जो नहीं हो सका वो याद है। मर्द होना जुल्म ढा सकते हो। ये शास्त्रार्थ का टाइम नहीं है मैडम। हमारी मंजिल खोटी हो रही है, हमने बहुत दूर जाना है, इसलिए बहस ना करो, अक्ल करो। उसने मेरी तरफ से पीठ फेरी। पांच मिनट बाद हम फिर पूर्ववत कार में सवार थे और आगे बढ़ रहे थे। हम दुमजा पहुंचे। मैंने कार को हिमालय क्वीन की सुनसान पार्किंग में ले जाकर रोका। मैंने उसके बंधन नए सिरे से चेक किए और उसके मुंह में रुमाल ठूसा। दस मिनट में लौटता हूं, मैं बोला। मुंह से घों घों की आवाज निकालकर उसने अपना विरोध जताया। मैंने पीछे से सूटकेस उठाया और कंपाउंड में आगे बढ़ा। सड़क पर पहुंचकर मैंने उस गैराज का रुख किया जिसमें मैरून इंडिगो खड़ी देखी थी। पिछली बार वाला अधेड़ नेपाली तब भी वहां मौजूद था। पिछली बार वो मुझे बेंच पर बैठा सिगरेट पीता मिला था। इस बार वहीं पर घूंट लगाता मिला। पता नहीं काम कब करता था या काम करने वाले कोई और ही थे। मुझे देखकर वो हड़बड़ाया। उसने गिलास नीचे रखकर गिलास और बोतल पर अखबार डाला। क्या मुझे पहचाना? मैंने पूछा।
उसने सहमति में सिर हिलाया। सिस्टर और ब्रदर इन लॉ ने भेजा। क्या? अरे भाई, मेरे रिश्तेदार, मेरे सफर के साथी, जो रिपेयर के लिए इंडिगो यहां छोड़कर गए थे। वो वो आपके ब्र, आपकी बहन और जीजा थे? तो और मैं क्या बोला? पिछली बार तो आपने बोला नहीं था। रिश्तेदार बोला था। हाँ, वो तो बोला था। तो क्या फर्क हुआ? कोई नहीं, क्या चाहते हैं? इंडिगो में वेल्डिंग और पेंटिंग के अलावा कोई काम नहीं। ठीक है? ठीक है। सिस्टर ने कार रेंटल एजेंसी से बात कर ली है। वो कार को इसी हालत में वापस लेने को तैयार हैं। अच्छा, जो डैमेज हुआ है वो चार्ज कर लेंगे, इसलिए अब रिपेयर की जरूरत नहीं। रिपेयर की जरूरत नहीं? मैं कार लेने आया हूं। कार लेने आए हैं? ये तोता रंटत पिछली बार तो नहीं थी, लगता है घूंट का असर है। घूंट? नशा बोलता। न नहीं। चाबी कहाँ है? चाबी? कार की, ताकि मैं यहां से लेके जाऊं। लेकिन तुम्हारी लेकिन का जवाब भी देता हूं। ये लो हजार रुपए। मैंने नोट उसकी गोद में डाले। किया तो तुमने कुछ है नहीं, समझो का, कार को गैराज में खड़ी रखने की उजरत। उसने सिर झुकाकर नोटों पर निगाह डाली। तो चाबी? वो मेम साहब और साहब कहाँ हैं? कौन? मेरे जीजा और जीजी? जी हाँ, वो कहाँ है? वो दोनों सिंधुली में हैं, काफी अरसा वहीं रुकेंगे। रेंटल एजेंसी को इंडिगो लौटाने का काम उन्होंने मुझे सौंपा है। उसके चेहरे पर अनिश्चय के भाव आए। उसके अनिश्चय ने मुझे चिंतित किया और दबाव की जरूरत थी। एक कार मैं यहां छोड़ के भी तो जाऊंगा। क्या? वोक्सवैगन हिमालय क्वीन के कंपाउंड में खड़ी है, ये लो चाबी। मैंने चाबी भी उसकी गोद में डाली। उसने चाबी का उसके साथ जुड़े पीतल के आइडेंटिटी टैग का मुआयना किया। क्या वो भी रेंटल कार है? उसने पूछा। हाँ, एजेंसी वाले खुद कलेक्ट कराएंगे। उनकी पेमेंट? समझो हो चुकी, उनके पास बहुत एडवांस जमा है। काठमांडू जाकर हिसाब करूंगा तो कुछ पैसा मुझे ही वापस मिलेगा। हम्म, ठीक है। क्या ठीक है?
इंडिगो की चाबी इग्निशन में है। मेरे जान में जान आई। मैंने जाकर इंडिगो में सवार हुआ। मैंने उसका इग्निशन ऑन किया और उसे रिवर्स में चलाता सड़क पर लाया। आगे बढ़ने से पहले मैंने गैराज के भीतर निगाह दौड़ाई तो देखा कि गिलास वापस उसके हाथ में आ चुका था। मैंने हाथ हिलाकर टाटा बाय बाय किया और कार को आगे बढ़ाया। मैं वापस हिमालय क्वीन के कंपाउंड में पहुंचा। पार्किंग का रुख करने से पहले मैं लॉबी में और आगे रिसेप्शन पर पहुंचा। पार्किंग में एक वोक्सवैगन खड़ी है जो कि सेल्फ ड्रिवन टैक्सी है। मैं रिसेप्शनिस्ट से संबोधित हुआ। रेंटल एजेंसी का कोई आदमी कार कलेक्ट करने आएगा, उसको बोलना चाबी पिछली सड़क जो मोटर रिपेयर शॉप है उसके मालिक के पास है। ओके? यस सर, रिसेप्शनिस्ट अदब से बोला। क्या इस वक्त बार खुला होगा? नो सर, ग्यारह बजे बंद हो जाता है। Okay, thank you. मैं बाहर जाकर इंडिगो में बैठा और उसे चलाता वहां पहुंचा जहां मैंने वोक्सवैगन पार्क की थी। वोक्सवैगन के बाजू में उससे समानांतर मैंने इंडिगो को खड़ा किया। मैं वोक्सवैगन पर पहुंचा। मैंने उसके भीतर झांका। निकोल की शक्ल से, पोशाक से, पोजीशन से, हर बात से लग रहा था कि पीछे उसने आजाद होने की हर चंद कोशिश की थी, लेकिन कामयाब नहीं हो सकी थी। बाज नहीं आई ना, मैं बोला। गलती की मैंने, खोपड़ी बजा के जाना चाहिए था ताकि बेहोश पड़ी होती, या डिक्की में बंद करके जाना चाहिए था। उसने मुंह से घों घों की आवाज निकाली। मैंने आवाज की ओर ध्यान नहीं दिया। मैंने सीट बेल्ट हटाई, उसके पांव खोल के और उसे उठाकर कंधे पर लाद लिया। मैंने उसे ले जाकर इंडिगो की पैसेंजर सीट पर डाला और उसकी सीट बेल्ट से पूर्ववत उसको वहां बांधकर बिठाया। मैं खुद भी कार में सवार हो गया तो मैंने कार को पार्किंग से निकाला और मेन रोड पर लाकर उसे धूली खेल की तरफ दौड़ाया। काठमांडू पहुंचने तक मैं बोला, हमें सड़क पर कई जगह चेकिंग के लिए पुलिस वाले मिल सकते हैं। उन्हें देखकर तुम्हें होशियारी आ सकती है और तुम चिल्ला चिल्ला कर आसमान सिर पर उठाने लग सकती हो। उसने जोर जोर से इंकार में सिर हिलाया। मैंने कार को एक बाजू खड़ा किया और उसके मुंह में ठूसा रुमाल बाहर निकाला। तत्काल वो यूं हांफने लगी जैसे तभी उसे ठीक से सांस आई हो। बाकी भी खोलो, फिर वो बोली, क्या कहने।
Please, I will behave. No. कहीं पुलिस वाले मिले तो मुझे यूं बंधा देखकर भी तो सोचेंगे जो मेरे मुंह में रुमाल ठुसा देखकर सोचते। मैंने उस बात पर विचार किया। मैंने सीट बेल्ट खोल दी। Thank you, वो बोली, लेकिन पांव नहीं खोले और उसकी कमर में अपनी पतलून की बेल्ट डालकर उसे सीट के पीछे कस दिया। You son of a bitch. No, I can not be your son. You are not bitchy enough to be my mother. उसका मुंह फिर खुला। अब कोई वाही तबाही बकी तो मजबूरन मुझे तुम्हारी खोपड़ी ठक ठकानी पड़ेगी, डिक्की में बंद करना पड़ेगा। उसने असहाय भाव से गर्दन हिलाई और अपना शरीर सीट पर ढीला छोड़ दिया। मैं वापस कार में सवार हुआ। मैंने कार को फिर सड़क पर दौड़ाया। हम कहाँ जा रहे हैं? वो बोली। कुछ याद नहीं रख सकती। काठमांडू जा रहे हैं। काठमांडू प्रॉपर? हाँ, पाटन। वहां क्या है? वहां मिस्टर लोबो से कांटेक्ट होने की उम्मीद है। तो तुम क्या मिस्टर लोबो के पास जाना चाहते हो? हाँ। गलती कर रहे हो। उससे बेहतर डील करने के लिए जरूरी है कि उसमें और तुम्हारे में फासला हो। क्रिश के साथ उसके पास ही पहुंच जाओगे तो खता खाओगे। मैं खामोश रहा। अब क्रिश तो है ना तुम्हारे पास? हाँ, अगर पीछे पाब्लो के पास था तो मेरे पास भी है। गुड। और डील की तुम फिक्र नहीं करो, मुझे मालूम है क्या करना है, कैसे करना है, किसके साथ करना है। अब हम अमीर हो जाएंगे ना? हम? हाँ, मैं और तुम। अब पाब्लो की जगह मैं फिट हूं क्या? पाब्लो वक्ती सहूलियत था, मेरी चॉइस, मेरी पसंद तुम हो। और सेवियो? वो भी वक्ती सहूलियत था। वो दिन क्या दूर होगा जब मेरा भी दर्जा वक्ती सहूलियत का होगा। ऐसा कभी नहीं होगा। वो बड़े चित्ताकर्षक भाव से मुस्कुराई। उसने मेरी तरफ झुककर मेरे गले में बाहें पिरोने की कोशिश की, लेकिन कमर से बंधी बेल्ट की वजह से ऐसा नहीं हो सका। वो मेरी तरफ पर्याप्त नहीं झुक सकी। विकल्प के तौर पर उसने अपना दायां हाथ मेरी जांघ पर सरकाया। बाज आ जाओ, मैं सख्ती से बोला, एक्सीडेंट हो जाएगा। उसने मुंह बिसूरा, फिर अपना हाथ वापस खींचा। I love you. वो फिर आंखों से, जुबान से मत टपकाने लगी। मोहब्बत के लिए कुछ खास दिल मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर सांस पर गाया नहीं जाता।
मैं शायरी नहीं समझती, मैं उर्दू नहीं समझती, जो समझती हूं वो मैंने बोला। I swear Sudhir, I love you from the core of my heart. मैं खामोश रहा। तुमने, उसने फिर मेरी जांघ पर हाथ सरकाया। सुना मैंने क्या कहा? हाँ सुना। कुछ समझा? हाँ। तो जवाब क्यों नहीं देते? जिद करती हो तो देता हूं। सुनो, जैसे सृष्टि में ऐसे फूल होते हैं जिनमें खुशबू नहीं होती, वैसे ही ऐसी औरतें भी होती हैं जिनमें प्यार का जज्बा नहीं होता। वो सेक्स तो कर सकती है पर प्यार नहीं कर सकती। ये तुम मुझे कह रहे हो? दिल में प्यार नहीं, जज्बात नहीं, तो समझो गले में माल नहीं। जज्बात बिना दिल जैसे चिल्लर बिना गुल्लक। मुझे कह रहे हो? कहना तो नहीं चाहता था, तुम्हारी जिद थी जवाब सुनने की, इसलिए कहा। उसने हौले से अपना हाथ वापस खींचा। एक लंबा अरसा मुकम्मल खामोशी से कटा। पीछे फिर वो बोली, पाब्लो बेचारा किस हाल में होगा? किससे पूछ रही हो? मैं बोला, पीछे जो हाल तुमने उसका किया उसी हाल में तो होगा। मैंने उसको सिर्फ डराने की कोशिश की थी, कामयाब कोशिश की थी, बढ़िया डराया था, दम ही निकाल दिया था। अच्छा हुआ साथ उसे साथ नहीं लाई। क्या मस्करी मार रही हो? नहीं, मैं तो। आगे एक पेट्रोल पंप आ रहा है, पेट्रोल डलवाना जरूरी है। तो तो का जवाब तुम दो। मैं मैं कुछ नहीं करूंगी। करना, पसलियों में हर वक्त गन की नाल होगी। गवाह के सामने मुझे शूट करने की तुम्हारी मजाल होगी क्या? होगी, क्योंकि फिर गवाह भी तुम्हारी ही राह का राही होगा। मैं कुछ नहीं करूंगी, I swear. उसने वाकई कुछ नहीं किया। कार में पेट्रोल भरे जाने के दौरान पूरी तरह से अमन शांति बनाए रखी। कार फिर सड़क पर दौड़ने लगी। हम निर्विघ्न धूली खेल से गुजर गए। उस दौरान निकोल ऊँघती सोती जागती रही। धूली खेल पीछे रह गया तो वो एकाएक बोली, सुनो। बोलो, मैं भावहीन स्वर में बोला, मैंने फैसला कर लिया है। किस बाबत? क्रिश की बाबत। क्या मतलब? राजी हैं हम उसी में जिसमें तेरी रजा है। वाह, अभी तो कह रही थी शायरी नहीं समझती, उर्दू नहीं समझती, अभी खुद शेर कह रही हो। मुझे नहीं पता ये शेर है, मैंने तो मुहावरा जान के कहा।
क्या कहने के लिए कहा, साफ बोलो। तुम्हारे क्रिश के साथ मिस्टर लोबो के पास जाने से मुझे कोई ऐतराज नहीं। तुम्हें कोई ऐतराज नहीं? हाँ, तुम जो डील करोगे, जैसे करोगे, मुझे मंजूर होगा। तुम्हें मंजूर होगा? अब कौन सा पैंतरा आजमा रही थी वो पैंतरेबाज औरत। मैं समझती हूँ क्रिश के साथ तुम्हारा मिस्टर लोबो के पास जाना बहुत बोल्ड कदम होगा, लेकिन क्या हर्ज, तुम बोल्ड आदमी बोल्ड कदम उठा सकते हो। हाँ, आगे? आगे ये कि मिस्टर लोबो या तुम जो भी मुझे देना चाहोगे मुझे कबूल होगा। Oh, very supporting of you. I will go by your superior judgement. Okay? Okay. अब तुम्हारे मेरे में कोई रार नहीं, तकरार नहीं, ठीक है ना? ठीक है। We are friends now. Okay, if you say so. Yes, I do say so. Okay. तो फिर मुझे बांध के रखने का क्या मतलब? क्या मतलब? अरे भाई, खोलो मुझे। मैं खामोश रहा। अब तो मैं राजी से तुम्हारे साथ मिस्टर लोबो के पास चल रही हूं, बल्कि यूं समझो कि तुम्हारे पीछे चल रही हूं। मैं सोचने लगा, आखिर तो खोलोगे ही, ऐसे थोड़े ही मुझे कहीं ले जा सकोगे। अच्छी बात है, मैं कार को गियर से निकालकर ब्रेक लगाता बोला, लेकिन कोई चालाकी करने की, कोई पैंतरेबाजी आजमाने की, कोई होशियारी दिखाने की कोशिश की तो इस बार तुम्हारा अंजाम तुम्हारी कल्पना से कहीं बुरा होगा। तुम्हारी वार्निंग मेरे सिर माथे, मुझे तुम्हारी हर बात कबूल है डार्लिंग, क्योंकि मुझे तुम्हारे पर भरोसा है, इसलिए मुझे मालूम है तुम मुझे फेयर डील दोगे। मैंने कार रोकी और उसे बंधन मुक्त किया। उसने थैंक यू बोला और थैंक यू को अमली जामा पहनाने के लिए मेरे गले लगने की कोशिश की। मैंने इग्निशन फिर ऑन किया। जल्दी क्या है, वो फुसफुसाई। क्या मतलब? खुद समझो। क्या समझूं? उसने मेरा गियर स्टिक पर पड़ता हाथ थाम लिया और उसे खींचकर अपने वक्ष के साथ भींचा। आंखों से मद के प्याले छलकाते उसने मेरी तरफ देखा। मैंने अपना हाथ जबरन वापस खींच लिया। पहला काम पहले, मैं शुष्क स्वर में बोला, मेरा ईश्वर जानता है कैसे मैं खुद को जगा रख पा रहा हूँ। मुझे पाटन पहुंच लेने दो, वो काम कर लेने दो जो जरूरी है, फिर जैसे मर्जी हिंट ड्रॉप करना। भुनभुनाती सी वो परले दरवाजे के साथ पीठ लगाकर बैठ गई और परे देखने लगी। हम पाटन पहुंचे। मैंने होटल टोपाज पैलेस के सामने ले जाकर कार खड़ी की। उस वक्त रात के दो बजे थे और सर्वत्र सन्नाटा था। यहाँ क्या है? निकोल संदिग्ध भाव से बोली। मिस्टर लोबो से मुलाकात होने का मौका है, मैं बोला। कैसे? सामने आएगा। फिर भी मैं यहां रजिस्टर्ड हूं मिस्टर लोबो के हुक्म पर, ताकि वो जब चाहे मुझसे कांटेक्ट कर सके। खुद मैं उससे कांटेक्ट नहीं कर सकता। मेरे पास ऐसा कर पाने का कोई तरीका नहीं, कोई जरिया नहीं। इसलिए यहां अपने कमरे में मौजूद रहकर मिस्टर लोबो से कांटेक्ट होने का इंतजार करना, उसकी कॉल आने का इंतजार करना मेरी मजबूरी है। इसके अलावा और कोई चारा नहीं। और मैं? तुम मेरे साथ चलोगी। क्या तुम्हारे कमरे में? और कहां? रात की इस घड़ी कोई ऐतराज नहीं करेगा क्या? पत्नी के पति के कमरे में जाने से कोई क्यों करेगा भला? पत्नी अभी इंडिया से आई, फ्लाइट लेट थी इसलिए यहां लेट पहुंची। ओ, लेकिन एक बात याद रखना, कोई बेजा हरकत की, कोई भी बेजा हरकत की तो इस बार जिंदा नहीं छोड़ूंगा। याद रखना मेरी बात, दोहरानी ना पड़े। तुम क्या गब्बर सिंह हो? देखना, कोई बात याद नहीं रख सकते क्या? पीछे सफर के दौरान मैं क्या बोली? अब हम फ्रेंड हैं। दोस्ती में दोस्त दोस्त पर विश्वास करता है, उसे धमकियां नहीं देता, वार्निंग्स नहीं जारी करता। कितने अफसोस की बात है कि मैंने तुम पर मुकम्मल भरोसा जाहिर किया, तुम्हें मुझ पर जरा भरोसा नहीं। मैंने खामोशी से सूटकेस काबू में किया और कार से बाहर निकला। उसने भी पैसेंजर साइड से बाहर कदम रखा। हम रिसेप्शन पर पहुंचे। रिसेप्शन पर वही क्लर्क मौजूद था जो परसों मेरे मत्थे लगा था। माय वाइफ, मैं बोला, अभी इंडिया से आई। Welcome ma'am. Nicole ने बड़ी अदा से मुस्कुराकर वेलकम कबूल किया। चाबी दो। क्लर्क ने मुझे मेरे कमरे की चाबी सौंपी। क्या मेरे लिए कोई मैसेज? मैसेज कोई नहीं सर, खाली मिस्टर लोबो ने दो तीन बार फोन करके आपकी बाबत पूछा था। आखिरी कॉल अभी कोई आधा घंटा पहले आई थी, लेकिन उन्होंने मैसेज कोई नहीं छोड़ा था।
मिस्टर लोबो ने? जी हाँ, उसने वॉल क्लॉक पर निगाह डाली। वैसे तो टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है, लेकिन आप कहें तो मैं उन्हें कॉल लगाऊँ। तुम कॉल लगाओ, मैं तीखे स्वर में बोला। यस सर, क्लर्क हड़बड़ा गया। आप कहें तो। क्या तुम्हें मालूम है मिस्टर लोबो कहाँ उपलब्ध है? उन्हें कहाँ कॉल लगाई जा सकती है? Yes sir, of course sir, mister Lobo आपसे पहले से इस होटल में है। मैं भुचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। कैसे उस घड़ी बगल में छोरा, शहर में ढिंडोरा वाली कहावत चरितार्थ हो रही थी। उन्होंने ही तो आपकी यहाँ रिजर्वेशन करवाई थी। आपके एक मंजिल ही तो ऊपर है वो, यहाँ इस होटल में, स्वीट नंबर 904 में। आप कहें तो मैं उन्हें कॉल लगाऊं? नहीं, मैं बोला, जरूरत नहीं। मिस्टर लोबो रात को बहुत कम ही सोते हैं, पता करेंगे जाकर, जाग रहे होंगे तो मिल लेंगे। Okay, you know better sir. Yes, I know better, thank you. Welcome sir. एक बात और। Yes sir. परसों मैंने तुम्हें कोई और धंधा तलाश करने की राय दी थी। मैं शर्मिंदा हूं, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूं। आपका बड़प्पन है सर, वरना मैंने तो नया धंधा तलाशना शुरू कर ही दिया था। कोई जरूरत नहीं, अपने मौजूदा धंधे में तुम एन फिट हो। बाकी बात रही छोटी मोटी कोताही की, तो वो किसी से भी हो सकती है। Yes sir, God bless you. हम जाकर लिफ्ट में सवार हुए। मैंने नौवीं मंजिल का बटन दबाया। निकोल शीशे में अपना मुंह निहारने लगी। मेरा हैंडबैग, एकाएक वो बोली, शायद कार में रह गया। नहीं, मैं बोला, जब तुम वोक्सवैगन में सवार हुई थी तो हैंडबैग तुम्हारे साथ नहीं था, जाके पीछे जरूर पीछे रह गया। अब मैं मेकअप कैसे ठीक करूं? अरे वक्त तो देखो, ये टाइम मेकअप की फिक्र करने का है क्या? मैं औरत हूं। अच्छा हुआ बता दिया, वरना मुझे कहां पता लगना था। पैसा भी पीछे छूट गया, पाब्लो की तो चांदी हो गई। कैसे? वो कब्जा लेगा। फरेबी बातें कर रही थी, समझती थी मुझे नहीं मालूम था। उसने धराशायी पाब्लो को पूरी निर्दयता से पॉइंट ब्लैंक शूट किया था।
नहीं कब्जा लेगा, मैं बोला। क्यों भला? अब वो ऐसी मोह माया से मुक्त है। क्या मतलब? तभी लिफ्ट नौवीं मंजिल पर पहुंचकर रुकी। उसका दरवाजा खुला। अभी रुको, मैं बोला, मुझे बाहर देखने दो। निकोल की भवें उठी। रिसेप्शन क्लर्क ने हमारी आमद की खबर पहले ही ऊपर पहुंचा दी हो सकती है। वो मेरे से कुड़ा हुआ है। बावजूद मेरी पुछ पुछ के वो अभी भी मेरे खिलाफ हो सकता है। ओ, मैंने सावधानी से गर्दन निकालकर बाहर झांका। गलियारा खाली था, उसमें मुकम्मल सन्नाटा था। मैंने लिफ्ट से बाहर कदम रखा। मेरे इशारे पर निकोल भी बाहर निकली। दबे पांव कारपेट पीछे गलियारे में चलते हम स्वीट नंबर 904 के दरवाजे पर पहुंचे। कुछ क्षण मैंने कान खड़े करके आहट लेने की कोशिश की, फिर सूटकेस नीचे रखा और बेल्ट में खुसी गन निकालकर हाथ में ले ली। मैं दरवाजे से परे हटा। फिर मैंने पूरी शक्ति से अपने दाएं पांव की भरपूर ठोकर दरवाजे पर जमाई। दरवाजा ऐसे वेग से खुला जैसे उसमें बारूद लगाया गया हो। मेरी निगाह भीतर फिरी। मिस्टर लोबो विशाल कमरे के मध्य में अपनी व्हील चेयर पर बैठा हुआ था। उसका ट्रेडमार्क कंबल तब भी उसके कमर से लेकर पैरों तक ढके था। परे खिड़की के करीब राय माझी खड़ा था और उस घड़ी तिपाई पर पड़े फोन पर उसका रिसीवर वापस रख रहा था। वह कमरा स्वीट के ड्राइंग रूम की तरह सुसज्जित था। दोनों ने अपलक यूं भड़ाक से खुले दरवाजे की तरफ देखा। हिलना नहीं, चौखट में कदम डालते मैंने वार्निंग जारी की। हिलना नहीं, बेहिचक शूट कर दूंगा। मिस्टर कोहली, मिस्टर लोबो यूं शांति से बोला जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वेलकम, प्लीज कम इन, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। क्योंकि वितृष्णापूर्ण भाव से बोला, रिसेप्शन क्लर्क ने फोन पर खबर की। क्योंकि मेरा दिल गवाही दे रहा था मिस्टर कोहली कि भले ही देर से हो, आज तुमसे मुलाकात होगी। कमाल है। सूटकेस राय माझी को दे दो और भीतर आ जाओ। राय माझी मेरे करीब पहुंचा। तब उसे गलियारे में खड़ी निकोल दिखाई दी। उसके नेत्र फैले। मैंने उसे सूटकेस थमा दिया। उधर मेज पर रख, मैं बोला। मशीन की तरह उसने आदेश का पालन किया। मैंने निकोल को इशारा किया। आगे पीछे चलते हम कमरे के भीतर पहुंचे। मैंने मिस्टर लोबो पर गन तानी। कंबल के ऊपर गोद में रखे अपने दोनों हाथ उसने मुझे दिखाए और मुस्कुराता हुआ बोला, मैं निहत्ता हूं।
पायल कहाँ है? क्रिश कहाँ है? मैं पूछता हूँ। क्यों पूछते हो? जरूरत कहाँ है कुछ पूछने की? हमारे बीच एक डील हुई है, उस पर कायम रहो। बोलो, क्रिश कहाँ है? कोई डील नहीं। मौजूदा हालात में मुझे कोई डील, कोई बार्गेन, कोई ट्रेड मंजूर नहीं। मिस्टर लोबो, अभी इसी वक्त पायल को यहाँ हाजिर करो। उसने उत्तर नहीं दिया। उसने खामोशी से तीन चार गहरी सांस ली, फिर यूं जाहिर किया जैसे तभी पहली बार उसने निकोल को देखा हो। मिसेस डिसिल्वा, वो बोला, वेलकम. थैंक यू, निकोल यूं बोली जैसे बारात में आई हो। इधर आके विराजिए, उसने करीब पड़ी एक कुर्सी की तरफ इशारा किया। निकोल ने फिर थैंक यू बोला और मुअज्जिज मेहमान की तरह जाकर कुर्सी पर बैठ गई। मिस्टर लोबो फिर मेरी तरफ आकर्षित हुआ। मेरी तरफ गन तानना बेकार है, वो सहज स्वर में बोला। धमकियों में आने की मेरी उम्र नहीं है। जिसको अपनी अगली सांस का भरोसा ना हो उसे गन नहीं धमका सकती। और मेरी सांस की डोर से तुम्हारी लड़की की सांस की डोर से जुड़ी है। मेरी सांस की डोर टूटी तो समझो लड़की की सांस की डोर टूटी। वो कहाँ है? मैंने पूछा। जहां है ठीक है, सकुशल है फिलहाल। डील से मुकरोगे, करार से फिरेंगे तो उसे कुछ भी हो सकता है। लेकिन क्यों तुम कुछ होने देते हो? क्रिश लाओ, लड़की ले जाओ। क्रिश नहीं तो लड़की नहीं। It is as simple as that mister Kohli. मैं परे टेबल पर पड़े सूटकेस की तरफ बढ़ा। ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, निकोल तीखे स्वर में बोली, पहले पैसा मांगो, पहले पैसा काबू में करो। मैंने उसकी बात की तरफ ध्यान नहीं दिया। टेबल पर पहुंचकर मैंने सूटकेस खोला और भीतर से एक लकड़ी का डिब्बा बरामद किया। मैंने उस डिब्बे का ढक्कन उठाया और भीतर से क्रिश निकालकर हाथ में लिया। फिर मिस्टर लोबो की तरफ घूमकर मैंने अपना क्रिश वाला हाथ ऊंचा किया। मिस्टर लोबो के शरीर में झुरझुरी दौड़ गई। उसकी उम्र दराज आंखों में उम्मीद की चमक आई। इधर लाओ, कांपती आवाज में वो फुसफुसाता सा बोला। मैं उसके करीब पहुंचा। बड़ी एहतियात के साथ मैंने क्रिश उसकी गोद में रख दिया। बड़ी व्यग्रता से उसका कंकाल जैसा हाथ क्रिश पर पड़ा। उसकी उंगलियां यूं उस पर फिरने लगी जैसे कोई मां अपने नवजात शिशु का दुलार से स्पर्श कर रही हो। कई बार उसने मोटे शीशों वाला दूरबीन जैसा अपना निगाह का चश्मा कान पर आगे पीछे एडजस्ट किया।
रायमाझी, फिर वो अपने क्षीण स्वर के विपरीत ऐसे तीखे स्वर में बोला कि हैरानी से उसका मुंह मैं देखने लगा। मैग्नीफाइंग ग्लास। राय माझी ने मेरी तरफ देखा, फिर मेरे हाथ में थमी गन की तरफ देखा। मैंने गन को जेब में रख लिया। राय माझी ने कहीं से एक तश्तरी जितने व्यास वाला आतशी शीशा बरामद किया और उसे ले जाकर अपने एम्प्लॉयर को थमाया। मिस्टर लोबो ने अपना चश्मा आंखों से माथे पर सरकाया और आतशी शीशे की मदद से क्रिश का बारीक मुआयना शुरू किया। फ्रेंच विंडोज खोलो, मिस्टर लोबो ने आदेश दिया। राय माझी ने आगे बढ़कर बैल्कनी के सामने भारी पर्दे सरकाए और विशाल बैल्कनी में खुलने वाले दरवाजे खोले। बैल्कनी के सिरे पर लोहे की रेलिंग थी और ढलती रात का अंधेरा था। पता नहीं उसने वो दरवाजे क्यों खुलवाए थे जिनके खुलते ही भीतर ठंडी हवा के झोंके प्रवेश करने लगे थे। रात की उस घड़ी ठंडी हवा खाने का उसका इरादा तो नहीं हो सकता था। बहरहाल अपने इंस्पेक्शन की दिशा में कोई तो एडवांटेज बालकनी के दरवाजे खुलने की उसके जहन में थी। एकाएक उसके मुंह से एक निराशा और आक्रोश से भरी सिसकारी निकली। जाली है, वो बोला, नकली है, डुप्लीकेट है। मिस्टर कोहली, मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। ये झूठ बोल रहे हैं, निकोल तीखे स्वर में बोली। ये असली है। असली को नकली बताने के पीछे इनकी कोई साजिश है। पाब्लो ने खुद मुझे बोला था ये क्रिश जेन्युइन था। उसने झूठ बोला होगा, मैं बोला। नहीं, झूठ ये बोल रहे हैं। ये इरादतन असली क्रिश को नकली। Shut up women, mister Lobo बोला। उसके स्वर में आक्रोश का सर्वदा अभाव था। निकोल ने होंठ भींचे। And look at me, rather look at Krish. मैंने भी उसकी तरफ तवज्जो दी। मिस्टर लोबो ने क्रिश की उंगलियों में पिरोई हुई बांसुरी खींच ली और उसे तिनके की तरह तोड़कर सामने कमरे के कारपेट बिछे फर्श पर फेंक दिया। निकोल के मुंह से सिसकारी निकली। क्या अब भी किसी और सबूत की जरूरत है? मिस्टर लोबो बोला कि ये क्रिश नकली है। कोई कुछ नहीं बोला। मिस्टर कोहली, वो मेरे से मुखातिब हुआ, अब तुम क्या कहते हो?
मैं वही कहता हूं जो आप सुनना चाहते हैं, मैं निर्णायक भाव से बोला। गन निकालकर मैंने फिर अपने हाथ में ले ली। कोई अपनी जगह से ना हिले, कोई बेजा हरकत ना करे, कोई मुझे हूल ना दे। मैं असली कृष पेश करता हूं। सब खामोश रहे। मैं फोन के पास पहुंचा। बाजरिया ऑपरेटर मैंने भीम बहादुर को कॉल लगाई। काफी देर घंटी बजते रहने के बाद मुझे उसका जवाब मिला। सुधीर कोहली बोलता हूं, मैं बोला, पहचाना? हाँ शाप, भीम बहादुर की आवाज मेरे कान में पड़ी। भाई ने जो काम करना था वो कर लिया क्या? हाँ शाप। पार्सल अब किधर है? मेरे पास है। उसे लेकर पाटन में होटल टोपास पैलेस के रूम नंबर 904 में आ सकते हो क्या? हाँ शाप। अभी फौरन। हाँ शाप। गुड। अपनी टैक्सी का मीटर चला के आना, मैं डबल भाड़ा भरूंगा। बस समझो पहुंच गया शाप। मैंने रिसीवर वापस रख दिया और घूमकर अपने सामने निगाह दौड़ाई। असली कृष को लेकर मैंने इतनी बड़ी घोषणा की थी, लेकिन उसका कोई सनसनीखेज असर मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। राय माझी बालकनी के फ्रेंच डोर की चौखट के साथ लगा खड़ा जम्हाइयां ले रहा था। मिस्टर लोबो की शक्ल से यूं लग रहा था जैसे बैठा बैठा सो गया हो। सिर्फ निकोल कदरन उत्तेजित दिखाई दे रही थी और बार बार बेचैनी से पहलू बदल रही थी। दृढ़ कदमों से चलता मैं मिस्टर लोबो के करीब पहुंचा। राय माझी पर निगाह रखते हुए मैंने गन की नाल मिस्टर लोबो की कनपटी से सटा दी। मिस्टर लोबो पर कोई प्रत्यक्ष प्रतिक्रिया नहीं दिखाई दी और उसका कंबल ऊंचा करके उसकी गोद में झांका। गन उसकी गोद में भी नहीं थी। हो गई तसल्ली, वो सहज भाव से बोला। हाँ हो गई, मैं बोला। मिस्टर लोबो, आपको अपनी जिंदगी से कोई मोह नहीं, क्योंकि आप 102 साल के हो, लेकिन राय माझी की तो समझो अभी बाली उमरिया है। उसे अपनी जिंदगी मुझे पूरा यकीन है कि खूब प्यारी होगी। क्या कहना चाहते हो? एक मिनट में पायल यहां हो, वरना मैं राय माझी को शूट कर दूंगा। राय माझी को? जी हां, और इसका खून आपके सिर होगा।
नाहक ही खून बहाओगे, राय माझी मेरे से बाहर नहीं जा सकता, ये खुशी खुशी जान दे देगा। मैंने राय माझी की तरफ देखा, उसका सिर बेहिचक सहमति में हिला। मुझे अपनी बेबसी पर रोना आने लगा। मैंने पहले ही बोला था कि आज रात तुम्हारे से मुलाकात होने का मुझे पूरा विश्वास था, इसलिए मैंने लड़की को ऐसी जगह छुपाया है जिसके साथ जन्म तुम्हें भनक नहीं लग सकती। लग सकती है तो तभी लग सकती है जबकि असली क्रिश मेरे कब्जे में हो। पाब्लो वाली गन मुझे दो, निकोल कुर्सी से उठती हुई बोली। मैं इससे चुटकियों में कुबलवा के दिखाती हूं कि लड़की कहाँ है। बैठ जा, मैंने कहा। मेरा कहना मानो, मैं तुम्हारी मदद करने की कोशिश कर रही हूं। नहीं चाहिए मदद, बैठ, दोबारा ना कहना पड़े। और वो कुर्सी पर बैठ गई। मैं मिस्टर लोबो के व्हील चेयर से परे हटा और राय माझी से संबोधित हुआ, अपना कोट उतार। उसने उतारा, लपेट के मेरी तरफ उछाल। उसने वो भी किया। मैंने कोट को लपक लिया और उसकी जेबें टटोली। कहीं से कोई हथियार बरामद नहीं हुआ। पतलून? क्या? पतलून उतार के इधर फेंक। माथा फिरा है क्या? मैडम का तो लिहाज करो। पहले मैं अपना लिहाज कर लूं, फिर ऐसी नाइसिटीज के बारे में सोचूंगा। उतार। जैसे तैसे उसने वो काम भी किया। कोई हथियार पतलून में भी नहीं था। मैंने दोनों चीजें उसकी तरफ वापस उछाल दी। जो उसने पहन ली तो मैं बोला, वहां से हट और उधर कोने में जाकर खड़ा हो। क्यों, यहां क्या है? वो भुन भुनाया। तो उठ जाएगा। भारी कदमों से चलता वो कोने में जाकर खड़ा हुआ। मैंने फिर मिस्टर लोबो की तरफ तवज्जो दी। तो मैं बोला, आप मरने से नहीं डरते क्या? मैंने कई बार बोला, वो शांति से बोला। मैंने कई बार सुना, लेकिन मरने मरने में फर्क होता है। क्या कहना चाहते हो? वो मौत आसान होती है जिसमें प्राण निकले तो खबर तक ना हो, लेकिन आसान मौत तो बहुत खुश नसीबों को हासिल होती है। क्या आप हैं बहुत खुश नसीब? उसके चेहरे पर उलझन के भाव आए। क्या कहना चाहते हो? उसने फिर दोहराया। बाय एक्ट बताता हूं ना, डेमोन्स्ट्रेशन देता हूं ना। मैंने करीब जाकर रिवॉल्वर के नाल से उसकी नाक पर दस्तक दी। उसके मुंह से दर्दनाक चीख निकली। तत्काल नक्सीर की तरह उसके नथुनों से खून बह निकला। मार के आगे भूत भागते हैं, मैं क्रूर स्वर में बोला।
अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। है ना टाइम मेरे पास वेस्ट करने के लिए? राय माझी तुम्हारी बोटी बोटी अलग कर देगा। अभी तो नहीं कर देगा, अभी तो वो अपनी चांप मछली के लिए फिक्रमंद है। ठीक है, जो जी में आए करो, नतीजा सिफर निकलेगा। इस बार मैं उसकी खोपड़ी खड़काने की तैयारी कर रहा था, जबकि दरवाजे पर दस्तक पड़ी। निकोल ने कुर्सी से उठने का उपक्रम किया। खबरदार, मैं घुड़कता सा बोला, मैं तो दरवाजा खोलने जरूरत नहीं, वापिस बैठ। वो बैठ गई। तीनों पर निगाह रखता मैं दरवाजे पर पहुंचा। सावधानी से मैंने दरवाजा खोला और बाहर झांका। चौखट पर भीम बहादुर खड़ा था। ले आए क्या? मैंने पूछा। उसने भीतर का नजारा देखा, मेरे हाथ में गन देखी, मेरी आंखों में मौत नाचती देखी तो घबराकर एक कदम पीछे हट गया। तुम अपराधी है शाप, वो भयभीत भाव से बोला। गैंगस्टर है। पार्सल, पार्सल कहाँ है? उसने पीठ पीछे से अपना एक हाथ सामने किया जिसमें कि पार्सल था। नीचे लॉबी में जा, पार्सल काबू में करता मैं बोला और वहां से इंस्पेक्टर तारानाथ विसुराल को फोन लगा। वो लाइन पर आई तो बोलना, सुधीर कोहली का पैगाम है कि वो बुलेट की रफ्तार से यहां पहुंचे। शाप, तुम क्रिमिनल। अगर मैं क्रिमिनल होता तो खुद यहां पुलिस को बुलाता क्या? ओह, अब जा। शाप, फोन करना जरूरी नहीं। क्या मतलब? मैं जब अपने टैक्सी स्टैंड से चला था तो तभी मेरे को मालूम पड़ गया था कि कुछ लोग मेरे पीछे लगे थे। थोड़ी देर बाद ये भी मालूम पड़ गया था कि वो पुलिस वाले थे। मैं इंस्पेक्टर तारानाथ विशुराल को पहचानता हूँ। मेरे ख्याल से मैंने उनमें इंस्पेक्टर विशुराल की भी झलक देखी थी। इस वास्ते उसको इसको इधर ही कहीं होना चाहिए। बढ़िया, जाके ढूंढ, मिल जाए तो बोलना अकेला यहां आए। अकेला? हाँ, बाद में चाहे फौज बुला ले, लेकिन अभी अकेला यहां आए। समझ गया? हाँ शाप, अब जा। शाप, मैं अपराधी की सहायता नहीं कर सकता। अपराधी नहीं है ना? अरे नहीं हूं मेरे बाप, कसम पशुपति नाथ की, नहीं हूं, अब जा। अपने पीछे दरवाजा पूर्ववत बंद करता वो चला गया। पार्सल के साथ मैं वापस लौटा।
आंखों में आशा की नई चमक लिए मिस्टर लोबो मेरे हाथ में थमे पार्सल को देख रहा था। उसके चेहरे के भावों से नहीं लगता था कि अब उसे नाक पर लगी चोट की याद भी थी। मैं टेबल के करीब पहुंचा। वहां पहले मैंने पार्सल की वो पैकिंग उधेड़ी जो शैलजा श्रेष्ठ ने प्लाई का बॉक्स इस्तेमाल करके मेरे बॉक्स की मेरे सामने की थी। फिर मैंने अपने वाला बॉक्स भी खोला और खुले बॉक्स को अपने सामने ऊंचा किया। मिस्टर लोबो के मुंह से तीखी सिसकारी निकली। मुझे देखने दो, मिस्टर लोबो याचनापूर्ण स्वर में बोला, प्लीज। मैं खुला बक्सा लेकर उसके करीब पहुंचा। देखो, मैं बोला, लेकिन हाथ नहीं लगाना। कांपते हाथों से उसने बॉक्स को थामा और उसके भीतर झांका। प्रत्याशा से पहले ही चमकती उसकी आंखें बिजली के बल्बों की तरह चमकने लगी। उसने कंबल की परतों में आतशी शीशा तलाश करना शुरू किया। नहीं मिला तो नीचे फर्श पर झांका, जहां की एक पहिए के करीब वो गिरा पड़ा था। उसने उसे उठा लिया और उसकी सहायता से कृष का बारीक लंबा मुआयना किया। यही है, आखिरकार यूरेका की तरह उसके मुंह से निकला, यही है क्रिश, द रियल थिंग। मैं आगे बढ़कर बॉक्स उसके हाथ से ले लिया। अब तो जवाब दो कि पायल कहाँ है, मैंने पूछा। अगर अब भी हुज्जत की तो समझ लेना तुम्हें जेन्युइन क्रिश के अभी आखिरी दर्शन किए हैं। निकोल भी उत्तेजित थी और उत्तेजना के आधिक्य में मुंह से अजीब अजीब आवाजें निकाल रही थी। उसके चेहरे पर एक रंग आता था, एक रंग जाता था। जो रंग आखिरकार चेहरे पर टिका था वो भभूत सा सफेद था। राय माझी एकाएक स्प्रिंग लगे खिलौने की तरह तन गया था और लगता था कि अभी स्प्रिंग रिलीज हुआ, अभी उसने जुस्त लगाई। लौटा दो, मिस्टर लोबो ने फरियाद की, मुझे दे दो प्लीज। फ्री सर्विस जितनी होनी थी हो चुकी मिस्टर लोबो, मैं सख्ती से बोला। अब ये तुम्हें तभी मिल सकता है जब मुझे पायल मिलेगी। खबरदार, कुर्सी से उठने को तत्पर निकोल चिल्लाई, खबरदार, ऐसा नहीं करना। यही मौका है हार्ड बार्गेन का। एक करोड़ रुपया तो इसने कमिट किया हुआ है। दो की मांग करो, चार, चार की मांग करो, बल्कि पांच की मांग करो। जो कि तुम कहते हो ये तुम्हें पहले ही ऑफर कर चुका है। इस वक्त जो मांग करोगे पूरी होगी। सिर्फ लड़की की एवज में क्रिश इसे सौंप देने की मूर्खता हरगिज नहीं करना। कसम है तुम्हें, आखिर तुम्हारा मुझसे भी कोई वादा है।
मैंने उसके प्रलाप की तरफ ध्यान नहीं दिया। मैंने बॉक्स में से क्रिश निकालकर हाथ में लिया और खाली बॉक्स को टेबल पर डाल दिया। अब पायल, मैं निर्णायक भाव से बोला, पायल नहीं तो क्रिश नहीं, फैसला एक मिनट में। मिस्टर लोबो ने व्यग्र भाव से सहमति में सिर हिलाया और राय माझी को इशारा किया। राय माझी सहमति में सिर हिलाता स्वीट के दो बेडरूम्स में से एक में दाखिल हो गया। जब वो वापस लौटा तो पायल उसके साथ थी। चिराग तले अंधेरा। जरूर इसी वजह से जब मिस्टर लोबो ने मेरी उससे फोन पर बात कराई थी तो उसने कहा था कि उसे मालूम था वो कहाँ थी, लेकिन बताने कौन देता। निश्चय ही मिस्टर लोबो उस खेल का बहुत मजा हुआ खिलाड़ी था। पायल यूं आंखें मलती वहां पहुंची थी कि जैसे सोते से जागी हो। मुझे देखते ही उसके नेत्र फैले। वो दौड़कर मेरे करीब आई, मुझसे लिपट गई और सुबक सुबक कर रोने लगी। किसी ने तेरे साथ बुरा सुलूक तो नहीं किया? मैं सख्त लहजे में बोला। नहीं। तो फिर क्यों रोती है? अब मैं आ गया ना। लेकिन बोलते थे अगर मैं कॉपरेट नहीं करूंगी, भाग निकलने की कोशिश करूंगी या कोई और कैसा भी पंगा करूंगी तो ये लोग मुझे मार डालेंगे। अब कोई तेरा बाल भी बांका नहीं कर सकेगा। अगर कोशिश भी करेगा तो जहन्नुम की राह का राही होगा। अब चुप हो जा। उसने अपने रुदन पर काबू किया। नीचे पार्किंग में एक मैरून कलर की इंडिगो खड़ी है, जाके उसमें बैठ और वहां मेरा इंतजार कर। मैं तुम्हारे पास रहना चाहती हूं। मेरे पास ही रहेगी, मेरी हिफाजत में। जो हुआ हरगिज दोबारा नहीं होगा। अब कहना मान, जा। आखिरी क्षण तक खिचखिचाती लौट आने को तत्पर वो वहां से चली गई। पीछे मैंने क्रिश को मेज पर रख दिया। मैं अपने करार पर कायम हूं, मैं बोला। क्रिश तुम्हारे हवाले है, तब तक तो बराबर है जब तक कि कानून के लंबे हाथ तुम्हारी गर्दन तक ना पहुंच जाएं। बद्दुआ मत दो, मिस्टर लोबो बोला। बद्दुआ नहीं दी, हकीकत बयान की। उसने प्रतिवाद में कुछ कहने को मुंह खोला, फिर खामोश हो गया। फिर उसने व्हील चेयर को उस टेबल की तरफ बढ़ाया जिस पर क्रिश रखा था।
निकोल के मुंह से एक डरावनी घरघराहट निकली। स्प्रिंग लगे खिलौने की तरह उछलकर वो अपनी कुर्सी में से निकली और मेज के करीब पहुंची। चील जैसा झपट्टा मारकर उसने मेज पर से क्रिश उठा लिया और दरवाजे की तरफ लपकी। मैं छलांग मारकर बीच में आया और दीवार की तरह उसके रास्ते में खड़ा हो गया। वो ठिठकी, केवल एक क्षण को, फिर उसने रास्ता बदला और बालकनी की तरफ लपकी। अप्रत्याशित, अनपेक्षित फुर्ती दिखाते हुए मिस्टर लोबो ने झुककर व्हीलचेयर के एक पायदान के नीचे हाथ डाला तो तुरंत उसके हाथ में एक साइलेंसर लगी गन प्रकट हुई। उसने गन को निकोल की तरफ ताना। वो बोला तो उसकी हमेशा मिमियाती आवाज गर्जन में तब्दील हो गई, स्टॉप और I will shoot. Nicole तब तक बालकनी में पहुंच चुकी थी। उसने अपना क्रिश वाला हाथ बालकनी की रेलिंग के पार फैलाया और चिल्लाई, you stop monkey face. Mister Lobo गड़बड़ाया। अगर कोई भी अपनी जगह से हिला, निकोल फिर चिल्लाई, अगर किसी ने भी मेरी तरफ बढ़ने की कोशिश की तो मैं इसे नीचे फेंक दूंगी। इसका कुछ नहीं बिगड़ेगा, मिस्टर लोबो आश्वासनहीन स्वर में बोला। कुछ नहीं बचेगा। मैं भी इसकी हिस्ट्री से वाकिफ हूं। इसमें जिन धातुओं का सम्मिश्रण है वो ब्रिटल होती है, भुरभुरी होती है, और वो इसमें बहुत कम मात्रा में, वो भी महीन बुरादे की सूरत में इस्तेमाल हुई है। ज्यादातर इसमें चूना, उड़द की दाल, कौड़ियां और खड़ियां हैं। छोटे मोटे फासले से गिरने पर, जैसे कि मेरे हाथ से निकली, निकलकर बालकनी के फर्श पर गिरे, इसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। लेकिन होटल की नौ मंजिल की ऊंचाई से नीचे सड़क पर गिरने से इसका कुछ नहीं बचेगा। और फिर खामोशी छा गई। चलाओ गोली और फिर देखो क्या होता है। मिस्टर लोबो के चेहरे पर अनिश्चय के भाव आए। तभी मेरे पीछे कमरे का दरवाजा धीरे से खुला। मैंने घूम कर देखा तो इंस्पेक्टर विसुराल को एक अन्य पुलिसिए के साथ खामोशी से भीतर दाखिल होते पाया। वो अकेला नहीं आया था। शायद नेपाल पुलिस की परिभाषा में एक मातत के साथ आना अकेला आना ही होता था। जल्दी से मैंने हाथ में थमी गन जेब में हस्तांतरित की। इंस्पेक्टर विसुराल दो कदम आगे बढ़ा। दूसरे पुलिसिए ने उसके पीछे दरवाजा बंद किया। इंस्पेक्टर का तजुर्बेकार निगाह पैन होती सारे कमरे में घूमी। चुटकियों में वो तमाम माजरा भांप गया। तब उसने अपना सबसे पहला आदेश मिस्टर लोबो के लिए जारी किया।
नो फायर वर्क्स मिस्टर लोबो, वो अपने व्यवसाय सुलभ अधिकारपूर्ण स्वर में बोला, गन को फर्श पर डाल दीजिए। मिस्टर लोबो की सूरत से मुझे नहीं लगा कि उसका ऐसा कुछ करने का इरादा था। कोई अपनी जगह से ना हिले, वो बोला, मिस्टर इंस्पेक्टर, आपके और आपके जोड़ीदार के समेत, वरना मैं इस औरत को शूट कर दूंगा। निकोल जोर से कांपी। उसका पहले से फक रंग और फक हो गया। सुधीर, उसने फरियाद की, कुछ करो, ये हमें अभी अपनी खुशी से करोड़ों रुपया देगा। रकम थामो और निकल चलो। अकेला? मैं बोला। नॉनसेंस, मेरे साथ। मेरा तुम्हारे से कोई वास्ता नहीं। तुम मेरे साथ ऐसे पेश नहीं आ सकते। आ तो रहा हूं my dear, इस सांसद से निकलने के लिए तुमने जो करना है खुद करना है। अब तुम्हें ऐसी कोई मदद हासिल नहीं होने वाली जिसे फॉर ग्रांटेड लेने की तुम्हें आदत है। ये तुम बोल रहे हो, तुम जिसकी खातिर मैंने पाब्लो को शूट किया। क्या मेरी खातिर? तो और किसकी खातिर? वो तुम्हें मार डालने पर आमादा था। गलत ख्याल है तुम्हारा, वो लड़का ऐसा नहीं था। वो होमिसाइडल मैनियक था। उसका ये इमेज भी तुमने खड़ा किया था, हर किसी को उसकी बाबत गलत राय कायम करने को मजबूर करने के लिए, हर किसी को गुमराह करने के लिए। जो लड़का हर वक्त गन पास रखता हो, डेकोरेशन पीस के तौर पर सिल्वर बुलेट्स वाली गन उसकी सजावट थी, उसका फैशन था, उसका जेवर था। वो फितरन एग्जीबिशनिस्ट था, इसलिए वैसे तमाशबीनी के काम करता था। वो ना होमिसाइडल था ना मैनियक था, कुछ था तो एक फैशनेबल, जिंदा दिल, शरीफ लड़का था। उसकी गलत छवि अपने फायदे के लिए तुमने बनाई थी ताकि लोग उससे खौफ खौफ खाएं और उसकी वजह से तुम्हारे करीब ना फटके। शरीफ लड़का, वो खोखली हंसी हंसी, सेवियों का कातिल, शरीफ लड़का। अपने हस्बैंड को तुमने मारा था। तुमने सेवियों को चोरी से उसके विस्की के जाम में मिलाकर जहर दिया था। झूठ। I am a detective, remember? पता नहीं क्या बला हो तुम, लेकिन इस बाबत कुछ डिटेक्ट करने का तुम्हारे पास कोई जरिया नहीं था। बिल्कुल ठीक, लेकिन कातिल की पोल आखिर तो खुल के रहनी होती है, इसलिए एक जरिया खुद ही निकल आया था। कौन सा जरिया? पाब्लो, पाब्लो सिक्वेरा। मरने से पहले उसने मुझे सब कुछ बताया था। वो तुम्हारे घिनौने किरदार का पर्दाफाश करके मरा था।
वो मर रहा था, वो मेरे बारे में कुछ भी बक सकता था, लेकिन तुम भूल रहे हो, उसने दो कत्ल और भी किए थे, तभी उसके हाथ क्रिश लगा था। वो कत्ल भी तुमने किए थे, मिकी चान और टेरी वोंग नाम के सिंगापुर से आए दो चीनियों को तुम्ही ने मारा था। पाब्लो को तुमने इस काम के लिए उकसाया बराबर होगा, लेकिन वो शरीफ, नेक लड़का खून से अपने हाथ रंगने को तैयार नहीं हुआ होगा। तब जो काम तुम उससे नहीं करा सकी, वो तुमने खुद किया था। तो फिर क्रिश उसके कब्जे में क्यों था? तुम्हारे ही कब्जे में था, क्योंकि वो तुम्हारे कब्जे में था। वो तो बेचारा मजदूर था, तुम्हारे नास नखरे उठाने वाला और क्रिश समेत सामान ढोने वाला। कहो तो मैं गलत कह रहा हूं? वो खामोश रही। बेचैनी से उसने अपने होंठों पर जुबान फेरी और जोर से थूक निकली। पाब्लो की गैंगस्टर वाली छवि नामुमकिन थी। बनेश्वर में मेरी जब उससे पहली मुलाकात हुई थी, तब मैंने जलता सिगरेट लाइटर उसकी गोद में डाल दिया था, तो वो हिंसक नहीं हुआ था, बच्चों की तरह उछला कूदा था। रम डूडल के डांस फ्लोर पर जब मैंने उसकी टांग पर अपने जूते की ठोकर जमाई थी, तब भी वो एक टांग पर फुदकता, लगभग रोता हुआ बाउंसर से पनाह के लिए फरियाद कर रहा था। पनौटी के बार का मंजर याद करो, जहां वो तुम्हें गोली चलाने के लिए उकसा रहा था, जबकि खुद उसके पास गन थी। वो खुद ऐसा कर सकता था। ऐसा शख्स गैंगस्टर क्यों हुआ? दुर्दांत हत्यारा क्यों कर हुआ? उसके गले की घंटी जोर से उछली। तुम्हारी ट्रेजेडी ये है मैदाम डेथ, कि तुम्हें नहीं मालूम था कि जो क्रिश मैंने चीनियों को सौंपा था वो नकली था, जबकि पाब्लो को ये बात शुरू से मालूम थी। मिस्टर लोबो ने नकली क्रिश के साथ जो काम करने के लिए उसे हितौरा भेजा था, उसे वो अंजाम नहीं दे सका था। वो अपने पास मौजूद नकली क्रिश को सेवियो डिसिल्वा के पास मौजूद असली क्रिश से नहीं बदल सका था। हितौरा से लौटकर उसने अपनी नाकामी को लपेटकर लिफाफेबाजी के साथ पेश किया था, क्योंकि तब तक उसे ये सिचुएशन मालूम पड़ चुकी थी कि मिस्टर लोबो असली क्रिश के एवज में उसका सौदा मेरे साथ करने को तैयार था। उसने मिस्टर लोबो के मुंह से निकला, नशे में राय माची को ये क्यों कहा कि असल में उसने मुझे असली क्रिश सौंपा था?
इसको गुमराह करने के लिए मैंने मजबूत उंगली निकोल की तरफ उठाई ताकि ये समझती कि बाजरिया यूएस ट्यूली सुधीर कोहली असली क्रिश चीनियों के कब्जे में पहुंच गया था और इसकी पहुंच से बाहर निकल गया था, क्योंकि उन चीनियों के पीछे क्रिश के पीछे सिंगापुर जाकर उसे वापस हासिल करना उसके बस की बात नहीं होता। लेकिन इसे मालूम पड़ा कि वो चीनी अभी काठमांडू में ही थे। तब इसने पहले पाब्लो को उनके कत्ल के लिए उकसाया, फिर उसके सिल्वर बुलेट्स वाली गन हथियाकर खुद उन्हें कत्ल किया और क्रिश नकली लेकिन उसकी निगाह में असली अपने कब्जे में कर लिया। तब इसने पाब्लो को मिस्टर लोबो को डिच करके अपने साथ भाग चलने के लिए तैयार किया। कैसे? इंस्पेक्टर ने पूछा। ये औरत है, खूबसूरत है, कैसे किया होगा? ठीक है, मौजूदा हालात में उसको भी लग रहा होगा कि मिस्टर लोबो से दूर निकल जाने में ही उसका कल्याण था। आखिर वो मिस्टर लोबो से दो बार झूठ बोल चुका था और वो जानता था कि काठमांडू में मिस्टर लोबो की पहुंच में बने रहने से उसका अंजाम बुरा हो सकता था। मैडम को मिस्टर लोबो बोला, देर सवेर मालूम होके रहना था कि जो क्रिश उसके हाथ लगा था वो नकली था। जाहिर था उसका उसके असली होने का भरम तभी तक बना रह सकता था जब तक कि उसके सौदेबाजी की तुम्हारे से या किसी से भी, मसलन सिंगापुर वाले ओरिजिनल ऑनर एंटोनियो बोंग से नौबत नहीं आती। तब क्या होता? होना क्या था, तब बड़ी हद यही होता कि वो रोमानी रिश्ता टूट जाता जो फर्जी था, जिसकी बुनियाद इस औरत की मतलब परस्ती थी, लालच था। राइट। अब इसे निर्विवाद रूप से मालूम है कि जो क्रिश इसके कब्जे में था उसकी कोई कीमत नहीं। इत्तेफाक देखो कि असली क्रिश पर अब ये सच में काबिज है। लेकिन रहेगी नहीं, मिस्टर लोबो पूरे विश्वास के साथ बोला। मिसेस डिसिल्वा, इधर आ जाओ और क्रिश को मेज पर रख दो। उसने मजबूती से इंकार में सिर हिलाया। वरना तुम्हारा अंजाम बुरा होगा। वो रोने लगी। अब क्या फायदा, मैं धीरे से बोला।
सबसे ज्यादा तुम्ही ने मुझे ना उम्मीद किया, रोते रोते वो गुस्से से बोली। मैं पहले ही कबूल कर चुकी हूं कि मुझे अपने हस्बैंड से कभी मोहब्बत नहीं हो सकी। अब ये भी कबूल करती हूं कि पाब्लो से मेरी मतलब की सहूलियत की दोस्ती थी, मोहब्बत का जिसमें कोई रोल नहीं था। लेकिन तुम्हारे लिए मेरे भीतर जो जज्बात उमड़े थे वो सच्चे थे। तुमसे पहली बार मिलते ही तुम मुझे भाग गए थे। समझो कि लव एट फर्स्ट साइट के थंडरबोल्ट ने मुझे स्ट्राइक किया था। ये जुबान मेरी सुनी हुई है, ये फैंसी जज्बात मेरे भुगते हुए हैं। दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। क्या मतलब? तुम्हारे जैसी एक औरत से मैं कभी मैरिड था। अब तो नहीं होना? नहीं, अब विधुर हूं। सुधीर, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। उंगलियां परखते रहने का मुझे कोई शौक नहीं। तुम पागल हो, मेरा कहना मानो, मेरी फरियाद कबूल करो, मुझे मेरी मौजूदा दुश्वारी से निजात दिलाओ, फिर देखना मेरे साथ तुम्हें जिंदगी का एक नया ही तजुर्बा होगा। नो। हम दौलतमंद होंगे। नो। दुनिया हमारे कदमों में होगी। नो। मैं तुम्हें परमानंद के सातवें आसमान पर पहुंचा दूंगी। नो। मैं तुम्हारे पांव धो धो के पीऊंगी। नो। मैं नो नो नेवर। पहले से राख हुआ उसका चेहरा अब एकाएक क्रोध से तमतमाने लगा। एक हफ्ते में चार लोगों को तुमने परलोक की राह लगाया। मैं पांचवा नहीं बनना चाहता। मैं मौत को गले नहीं लगा सकता। तुम्हें मेरे बारे में भारी गलतफहमी है सुधीर। मैं अपनी गलतफहमी पर कायम रहना चाहता हूं। तुम तुम अहमक हो, अक्ल के अंधे हो, जो वक्त की नजाकत नहीं पहचानते, मौके का फायदा उठाना नहीं जानते। मैं तो ऐसा ही भला हूं। तो क्या ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? ये मेरा इकलौता फैसला है। मेरे में ना सही, तुम्हें मेरे हाथ में थमे कृष में भी क्या कोई दिलचस्पी नहीं? नहीं, ये असली है। हाँ है, मुझसे बेहतर इस हकीकत से कौन वाकिफ है। आगे उसने जो किया वो सबके लिए अप्रत्याशित था। कृष के गिर्द लपटी अपनी उंगलियां उसने खोल दी। सबसे तीखी सिसकारी मिस्टर लोबो के इस मुंह से निकली। ढलती रात के अंधेरे में कृष नौ मंजिल से नीचे गिरने लगा। क्रोध और बेबसी से पगलाई मिस्टर लोबो ने अपने हाथ में थमी गन का घोड़ा खींचना शुरू कर दिया।
गन से निकली हर गोली निकोल के जिस्म से कहीं ना कहीं टकराई। स्लो मोशन में वो बैल्कनी के फर्श पर ढेर हुई। अब वो शांत थी, ऐसी शांत जैसी अपनी जिंदगी में शायद कभी नहीं हुई थी। अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हे तक उसने अपनी एक जिद निभाई थी, जो चीज उसकी नहीं वो किसी की नहीं। तब तक इंस्पेक्टर ने आगे बढ़कर मिस्टर लोबो के हाथ से उसकी धुआं उगलती गन छीन ली थी और उसके मातहत पुलिसिए ने राय माझी पर अपनी गन तान दी थी। मैंने जेब से पाब्लो वाली गन निकाली और उसे इंस्पेक्टर को दिखाते हुए मेज पर रख दिया। पाब्लो सिक्वेरा की मलकियत, मैं इंस्पेक्टर से संबोधित हुआ। ये वो गन है जिससे इस औरत ने दोनों चीनियों को शूट किया था और मेरे सामने पाब्लो को शूट किया था। सिल्वर बुलेट्स अभी भी मौजूद हैं। उसका सिर सहमति में हिला। मैंने तुम्हें फिर एकाएक वो बोला, एक घंटे बाद फोन करने को बोला था। वाह, आप ना बोला याद है, मेरा बोला भूल गए। तुमने क्या बोला था? क्या सच में ही भूल गए? वरना ये सवाल नहीं कर रहे होते। मैंने बोला था कुछ घंटों में मैं असली मुजरिम को तुम्हारे सामने हाजिर कर दूंगा। बोलो, मैंने किया या नहीं? हम्म, तो फिर फोन करने की जरूरत रह गई, कोई कसर रह गई क्या? हम्म, अभी जा रहा हूं। कहां? काठमांडू। कल हेडक्वार्टर में हाजिर होऊंगा। अगर अगर की कोई गुंजाइश नहीं, आखिर मैंने अपना पासपोर्ट वापस हासिल करना है। उसके चेहरे पर अनिश्चय के भाव आए। तुम्हारा केस हल हो चुका है। Courtesy Sudhir Kohli, the only one, हल हो चुका है। अब मुझे यहां रोके रखने से तुम्हें कुछ हासिल नहीं होने वाला। और लड़की? वो सेफ है, मेरे पास है। ओह, मैं बाहर को बढ़ चला। उसने मुझे रोकने की कोशिश नहीं की। पायल मेहरून इंडिगो में पैसेंजर सीट पर बैठी मेरा इंतजार कर रही थी। मुझे लौटा पाकर उसके चेहरे पर राहत और इत्मीनान के भाव आई। कार चलाना जानती हो ना? मैंने पूछा। हाँ, वो उत्साह से बोली, लेकिन चलाने कोई नहीं देता। क्योंकि नाबालिग हो। डम डम, नाबालिग को कोई ड्राइविंग लाइसेंस देता है क्या? ड्राइविंग लाइसेंस भी है क्या? बराबर है, उस पर डेट ऑफ बर्थ होती है न, तेईस साल पहले की लिखी दिखाई दे तो बोलना।
कुछ दिन और साथ बना रहा तो तू खुद को पचास साल पहले पैदा हुई साबित करके ही मानेगी। ड्राइविंग सीट पर बैठ, कार चला और खुद को साबुत वन पीस काठमांडू होटल पहुंचाकर दिखा। अपना नहीं बोले, मैं तो पैसेंजर सीट पर ढेर होके मरने लगा हूं। किसी के देनदार बन के मरो तो नर्क का भागी बनना पड़ता है, मालूम है? मैं किसका देनदार हूं? लो, भूल भी गए, जबकि अभी तीन दिन पहले की बात है। कौन सी बात? इसीलिए बोला था प्रोनोट लिख के दो कि तुम मेरे जफ्फी पफ्फी के कर्जाई हो। ओह, कोई बात नहीं भूलती ना तू। भूलने से कहीं वसूली होती है क्या? क्रेडिट साला पहले ही इतना लंबा चल गया, जो वसूली बड़ी हद अगले दिन इतवार को ही हो जानी चाहिए थी, वो साला बुधवार का सवेरा होने को है, आज फिर भी पेंडिंग है। तू कुछ भूल रही है क्या? शनिवार रात के बाद से मैंने तेरी आज ही सूरत देखी है। हाँ, ये बात तो है। तो फिर? तो फिर तू बोल अब क्या कहता है? अभी तो मैं मरने लगा हूं। होटल पहुंचकर जिंदा पाओ तो करिश्मा समझना और किसी तरह कमरे में पहुंचा देना। आगे? आगे जान है तो जहान है, जहान है तो कॉल करार है। ठीक है? हाँ ठीक है, अब मरो। हुए दोस्त तुम जिसके, दुश्मन उसका आसमां क्यों हो? क्या बोला? कुछ नहीं। मैं कार में सवार हुआ। उसने कार पार्किंग से निकालकर आगे बढ़ाई। मेरी आंखें मुंदने ही लगी थी कि एकाएक पायल बोली, देखो। सप्रयास मैंने आंखें खोली और कार के बोनट से आगे सड़क पर निगाह दौड़ाई, जिधर की वो इशारा कर रही थी। आगे सड़क पर होटल की नौवीं मंजिल से नीचे गिरकर खील खिंचे हुए कृष के टुकड़े फैले हुए थे, जिन्हें होटल का एक सफाई कर्मचारी हैंड हेल्ड वाइपर से समेट रहा था। कृष, मीरा का माधव, सोलहवीं सदी की दुर्लभ राजस्थानी कलाकृति, भारत की सांस्कृतिक धरोहर, नेपाल की सड़क का कचरा, निकोल डिसिल्वा का चकनाचूर हुआ आर्थिक भविष्य, मिस्टर लोबो का टूटा सपना, एंटोनियो वोंग का प्राउड पोजेशन, सेवियो डिसिल्वा की बदनीयती का केंद्र बिंदु, चार हत्याओं की वजह, सब खत्म। बैल्कनी में से कूड़ा फेंक दिया। पायल कह रही थी, यहां भी दिल्ली वाला ही हाल है। हाँ, मेरी आंखें वापस मुंद गई।
दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए थैंक यू. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी ही बहुत सारी दिलचस्प कहानियाँ आप मेरे चैनल पर सुन सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें।